सब को सब कुछ विरासत में नहीं मिलता कई रात लड़ना पड़ता है किताबों के साथ चलिए गए स्टार्ट करेंगे आज के इस वैल्यूएबल सेशन का पहला कोश्चन देखेगा पहला कोश्चन क्या करा है करा यदी x2-2p xy-y square is equal to 0 तथा x square minus 2 q xy minus y square is equal to 0 एक दूसरे के कोड आर्धाक है जैखो ये दोनों एक दूसरे के कोड आर्धाक है यानि कि अंगल n पायसेक्टर के अगर मालेजे इसे हममने equation 1 और इसे माले equation 2 है ना तो equation 1 क्या करा है अगर equation 1 का एंगल बाई सेक्टर निकाला जा रहा है तो लाइन टू को प्रजेंट कर रहा है उसका एक्वेशन टू को प्रजेंट कर रहा है और अगर एक्वेशन टू का एंगल बाई सेक्टर निकाला जा रहा है तो वो एंगल वन को प्रदर्शित कर रहा है यानि कि सेम एक्वेशन को को पदर्शित कर रहा है तो हमें क्या करना है सबसे पहले जो पहली वाली equation दी गई है उसका angle by sector निकाल लो उससे पहले हम आपको बता दें कि ax square plus 2 hxy plus by square is equal to zero के angle by sector का जो equation होता है के angle by sector angle by sector मतलब कोड़ आरधक का जो equation होता है x square minus y square divided by a minus b is equal to xy by h यह होता है angle by sector किसका angle by sector का equation होता है ax square plus 2 hxy plus by square is equal to zero का तो हमें क्या करें हम line 1 का जो angle by sector निकाल दें तो देखें compare कर लिजेगा a is equal to यहाँ पर 1 है और h is equal to यहाँ पर minus का p है और b is equal to minus का 1 है चलिएगा शमी करण 1 के कोड़ आरधक का समी करण निकालते हैं कोड़ आरधक का समी करण समी करण एक निकालिएगा भाई क्या होता है x square minus y square है न x square minus का y square x square minus का y square और a minus b a का value 1 है minus minus 1 है b का value is equal to x y by h होता है h का value कितना है minus का p है अब देखेगा यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा x square minus का y square और बटा में कितना हो जाएगा 2 2 से इसका multiply कर दो है न यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 2 x y बटा में यह minus उपर दे देते हैं p को यहां रख लेते हैं ठीक है हमने क्या किया इस 2 को इसके साथ multiply कर दिया है और नीचे वाले जो p का minus ता उपर दे दिया ठीक है रख लो पहले x y रख लो ठीक है इसे रख लें 2 x y minus का p y square is equal to 0 अब देखिए यह लाइन आ गई हमारी मालों इसको equation 3 वान लेते हैं एक दूसरे के कोड़ आर्दा का मतलब क्या हुआ अगर हम इसका angle by sector निकालते है तो यह line आ जाती है अगर line 2 का मतलब equation 2 का निकालेंगे तो equation 1 आ जाती है यह वो यह कह रहा है यानिकि same equation को present करेंगे तो देखिएगा अगर equation 2 और equation 3 रेप्रेजेंट करेंगे same को हैना कि same equation को present करेंगे तो क्या होगा इनके coefficient का ratio क्या होगा equal होगा x square का coefficient equation 2 में देखो यहां पर कह सकते हैं क्या कह सकते हैं equation 2 and equation 3 है ना equation 2 and equation 3 are represents same line है ना represents same line यह दोनों किसको दिखा रहे हैं same equation line नहीं है equation है pair of state line है same equation दोनों same equation दिखा रहे हैं चलो x square का यहाँ पना to efficient देसको question one में one और यहाँ पे कितना भाई equation three में equation two में कितना 1 और equation three में well 2 एक्स का देखो equation two में कितना है minus 24 और equation three में दिया गया है minus 까 24 is equal to पहले में देखो वहाँ पर माइनस का वन दिया गया और यहाँ पर माइनस का पी दिया गया है कोई दिक्कत नहीं अब आराम से हम लोग क्या करेंगे टैकल करेंगे देखेगा यहाँ पर कितना दिया गया था यहाँ पर माइनस का टू एक्स था तो प्लस का ही तो रहेगा यह प्लस का तो इसमें कितना कौन सा करबर हो गए हमारा वो तूप क्यूँ था यह प्लस का टूआ जाए ठीक है यहां से हम यह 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 था हम ने इधर ही टान्सफर सब्ण किया है अब देखेगा हमें क्या करना है यानि कि इन दोनों रेसियो को ले लू यानि कि यह थर्ड और फ PQ minus का PQ is equal to 1, PQ को धर ले जाओ, 1 plus PQ is equal to 0, 1 plus PQ is equal to 0, या PQ plus 1 is equal to 0, कौन सा option सही हो जाएगा, C option यहाँ पर correct हो जाएगा, चलिएगा, question number 2 देखेंगे, क्यारा किसी तरभुज के series, कोई तरभुज है हमारे पास, triangle को बना लेंगे, आराम से पहले triangle बना लेते हैं, देखेंगे, यह हम triangle बना लेंगे, क्यारा कि किसी तरभुज के series, मा लेते हैं तरभुज A है, B, sorry, point B, A, B C, A के जो coordinate दिये गये हैं, वो दिये गये हैं, 0,3, B के जो coordinate दिये गये हैं, माइनस का 3,0 दिया गया है, और C के जो coordinate दिये गये हैं, 3,0 दिये गया है, और हमसे कहे क्या रहा है, इसके लंब केंदर के निर्दे सांख निकालने हैं, इसके आर्थो सेंटर के निर्दे सांख कबता हैं यानी की अर्थू सेंटरों निकालना देकिए का हम क्या करेंगे इसके बना देते इसके निषी सब भा बना दीजैंक यह हो गया थिक है बहू, का यहां प的 हो जहां पर इनके लंब के लंबbles काठते हैं जहां पर इन सभी के लंब्ब यानि कि सीर से लंब क्या होते हैं काटते हैं उसे ही तो हम बोलते हैं परपेंडी कुलर उसे हम बोलते हैं आर्थो सेंटर जहां पे सभी काटेंगे हैं यह माल ले यहीं पे जा रही है ठीक है रबलो गया चलो हां यह बन गई ठीक है यह जहां पर दोनों एक दुसरे को काटत यह bd हो गया अच्छा सब कुछ हो गया अभ हमें पता है कि अगर हम linebd का समीकर निकाल लें तो जो इन में लंब केंद्र होगी धार्थ्टो सेंटर होगा है या तो इस ऊप्शन होगता है यानि कि इन 4 P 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 चाहिए एक question निकालने के लिए एक प्रवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व M1 is equal to कितना हो जाएगा Y2 minus Y1 Y2 कितना है 0 minus 3 0 minus 3 X2 minus X1 3 minus 0 कितना आ जाएगा भई यह minus का 1 आ जाएगा अच्छा AC की प्रवड़ता minus की 1 आ गई तो BT की प्रवड़ता क्या हो जाएगी BT की प्रवड़ता BT की प्रवड़ता जो हो जाएगी M2 is equal to हो जाएगी minus का 1 by M1 minus का 1 by minus का 1 कितनी आ जाएगी 1 आ जाएगी BD की प्रवड़ता कितनी आ गई 1 अब देखेगा हमें ऐसी रेखा का समीकर निकालना है जो minus 3,0 से होके जा रही है और प्रवड़ता उसकी कितनी है 1 तो BD का समीकर निकालने के लिए हम क्या करेंगे हम BD का समीकर निकाल रहे हैं है न एक क्वेस्चन आप BD अब निकालो एक क्वेस्चन आप BD तो क्या हो जाएगा भाई यह हो जाएगा Y minus Y1 Y minus का Y1,Y minus का Y1 कहां पे है Y minus Y1,Y1 की वेलू कितनी है 0 है न is equal to M कितना है M2 कितना आया हुआ, एक इसी रखा की प्रवड़ता आई है X minus X1 प्लस 3 हो जाएगा यह है है न, equation बनके आ गई हमारे पास Y is equal to X plus 3 अच्छा Y is equal to X plus 3 आ गई हमें पहला point को क्या करना गुजार के देख लेते हैं इस line BD का समी कराण आ गया है जो भी आर्थो सेंटर होगा इसे satisfied करेगा पहला रखिएगा बिटा सोरी हां सर लिखेगा पहला X की जगह पर 0 रखेंगे वाई की जगह पर minus 2 रखेंगे है न तो देखो यहां पर यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा minus 2 बराबर में 0 प्लस 3 है ना दोनों बराबर नहीं आ रहे है तो पहला option satisfied नहीं करेगा पहला नहीं satisfied करेगा दूसरा ट्राइक करों ग साथिसफाइट नहीं करेगा तीसरा ट्राइक कर लीजे ऐसment की जगह पर य की जगह पर 3 रखना है रख दीजिए 3 is equal to 0 plus 3 यानि कि 3 is equal to 3 देखो सेकेंड वाल थर्ड वाल option satisfied कर रहा है यानि कि कौन सा option सही हो जाएगा शी option correct हो जाएगा आप लास्ट वाल डी देखिएगा रखके वो satisfied नहीं करेगा चलिएगा यहां पर तीसरा question देखेंगे के रहा है पर बिंदू से डाले गए लंब के पाद के निर्दे सांग यानि कि यहां पर हमें निकालना foot up perpendicular है ना इस point से इस line पे डाले गए हैं देखेंगा अब आपको हम बता दे कि अगर हमारे पास line है ना x1 y1 बिंदू कौन सा x1 y1 से ax plus by plus c is equal to 0 पर डाले गए लंब के पाद के निर्दे सांग अगर x, y हो क्या बताया x1 y1 से ax plus by plus c is equal to 0 एकॉंसेट इसे देखेगा x1 y1 से ax plus by plus c is equal to 0 पर डाले गए लंब के पाद के निर्दे सांग अगर x, y हैं तो होता क्या है x minus x1 divided by a is equal to y minus का y1 divided by b is equal to क्या हो जाएगा minus ax1 plus by1 plus c उपर यह हो जाएगा divided by a square plus b square यह होता है ठीक है minus का उपर यह minus है यहां पर minus ax1 plus by1 plus c divided by a square plus b square अब रख दीजिए यहां पर सारी values पता है यह है a की value यह है b की value और यह है c की value यह है x1 का value और यह है y1 का value चलेगा रखिएगा निकालते हैं x minus x1 x minus 2 बटा a की value 4 है y minus y1 y minus का y1 यह 3 है बटा में यह 5 आ जाएगा is equal to minus a 4 x1 की value कितनी है 2 ठीक है minus b b कितना minus का 5 है y1 y1 का value कितना है 3 और plus का c कितना है 8 divided by a square plus b square 4 का square plus 5 का square 4 का square 16 5 का square 25 16 और 25 कितने हो जाएगे 41 है न यह कितना हो जाएगा फिर x minus 2 by 4 is equal to y minus 3 by minus 5 is equal to देखो यहां पर 4 दूनी 8 minus के 15 plus के 8 8 16 minus 15 एक बचा उपर जैने कि यह हो जाएगा minus का 1 बटा 41 माइनस का 1 बटा 41 आ गया यह अब देखेगा आपको यह रेशियो फर्स्ट है यह रेशियो शेकंड है और यह रेशियो थर्ड है आपको फर्स्ट और थर्ड रेशियो लेके चलना है इन दोनों को इक्वल करिएगा एक्स की जो वैलू आ जाएगी है न वो आप करिएगा 78 बटा 41 हो जाएगी वाई इस गोल टू कितना आ जाएगा आप सेकेंड और थर्ड रेशियो से वाई की वैलू निकालिएगा वाई की वैलू आ जाएगी एकशो अठाइश बटा 41 यानि कि कौन सा अप्षन सही हो जाएगा शी ओप्षन सॉरी डी ओप्षन क्या हो जाएगा करेट हो जाएगा आगे देखेंगे प्षचन नंबर फोर इरह उस वृष्च के कि इस पर श्रेखा की लंबाई अब देखिएगा जो मृष्च का समीकरार होता ह्यादा जो इस टैंजेंट कीनलेंथ होती है और वो क्या होता है या तीम य स्वंधन कैसे निकालते हैं मॉट भॉज इस वन तो अब यह x square का coefficient क्या होना चाहिए, 1 ही होना चाहिए यहां पर और 2 नहीं होना चाहिए, मतलब कि coefficient दोनों के सेम है ना, वृत्य का समी करने यह तो confirm हो गया, ठीक हो धिया भी है, 2 common ले लेंगे, 2 common ले लेंगे, means x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 के form में इसे convert कर देना है, तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा x square और यहां भी 2 common, y square minus का इधर आ जाएगा यह एक बटा 2, है ना, minus का 1 आएगा, एक बटा 2 से भाग हो जाएगा उसमें, है ना, अब इस परस रेखा की लंबाई निकालना है, है ना, लंबाई निकालना है, किसकी, इस परस रेखा की, इस परस रेखा की length निकालना है, वो क्या हो जाएगी, t बराबर root s1 होती है, है ना, यह root हो गया, s1, s1 का मतलब क्या है, इस point पे x1, y1 रहे ले, x1, y1, यानि क्या बन जाएगी, x1 square plus y1 square minus का 1 बटा 2, है ना, x1 का value कितना है, देखो, x1, y1 points दिये गए है, यह 4 है, यह 4 हो जाएगा, 2 का square 4 हो हो जाएगा, minus का 1 बटा 2, इसे हल कर लेंगे, यह आजाएगा, root में, 9 और 4, 13, है ना, यह हो जाएगा, 13 minus का 1 बटे 2, 13, 26 minus 1, 25 बटे 2, 25 का कितना हो जाएगा, यह 5 आजाएगा, बटा 2 में कितना हो जाएगा, root 2, 5 बटा 2, कौन साफ़न सही हो जाएगा, she option क्या हो जाएग करेक्ट हो जाएगा, चलिएगा, question number 5 देखेगा, question number 5 भी एक बहतरीन question है, हमसे कह रहा है कि यह वृत्त दिया गया है, और एक यह वृत्त दिया गया है, हम एक काम यह करेंगे, हम यहाँ पे एक काम यह करेंगे कि पहले इसका केंद्र निकाल दो, जो जो इसका C1 मान के चल होता है, x square plus y square plus 2g x plus 2fy plus c is equal to 0 होता है, तो इसका केंद्र कितना आ जाएगा, 2g is equal to आ जाएगा minus का 10, तो g is equal to कितना जाएगा minus का 5, और center क्या होते है, minus g, minus f, तो यह कितना हो जाएगा 5, और y वाला तो 0 है, तो 0 हो जाएगा, केंद्र यह मिल गया है हमको, अच्छा इसकी radius radius निकाल देते है, radius इसकी हम r2 लेके चल रहे है, r2 कितना हो जाएगा, under root, under root कितना g square plus f square minus c, g square की value 5, यानि कि 25 हो गया, कितना हो गया, यह हो गया, 25, f square 0 है, ठीक, 0 का square 0 ही रहेगा, और यह हो जाएगा, minus का 16, दोनों घट जाएगे, root का 9, यानि कि यह 3 आ जाएगा, अच् प्रश्न क्या करा है, कि एक दूसरे की वास्तविक तथा भिन्न भिन, एक condition है, वास्तविक दूसरी क्या condition है, भिन्न भिन्न बिन्दों पर काटेंगे, अच्छा, जब वो क्या करेंगे, वास्तविक बिन्दों पर काटेंगे, तब क्या होगा, तब क्या होगा, तरिज्ज लेस्दाइन होगा जब भिन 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 पर काट रहे हैं तो क्या होगा के बीच की दूरी कम होती है तरिज्जाओं के योग से चलिएगा आर वन की वैलू कितनी दी गई है है दोनों के बीच की दूरी निकालना देखो 0,0 और 5,0 की दूरी की दूरी निकालेंगे है ना दो बिन्धों के बीच की दूरी का फार्मूला लगाएंगे root x2 minus x1 का holy square plus y2 minus y1 का holy square यानिकि 0 minus 5 का holy square plus 0 minus 0 का holy square तो root हो जाएगा 0 minus 5 यानिकि 5 25 हो जाएगा यानिकि यहां से आ जाएगा केंदरों की बीच की दूरी कितनी आ जाएगी भाई 5 आ जाएगी निकाल लीजेगा सो टसी बात है r1 हमारी r है plus r2 कितनी आई हुई r2 आई हुई 3 हम क्या करेंगे पहले इन दोनों inequalities को solve करेंगे देखेगा यह कितना जाएगा r minus 3 less than 5 कितना हो जाएगा r less than 8 हो जाएगा इधर plus का 8 आ जाएगा है ना और इधर क्या हो जाएगा 5 5 less than r plus 3 कितना हो जाएगा इधर subtract कर दीजिए 5 हो जाएगा minus का 3 less than r है ना यह कितना हो जाएगा 2 less than r यानि कि जो हमारा r है वो क्या है r क्या है अब इन दोनों को combined रूप से लिख दीजिए है ना क्या करना है इन दोनों को हमें combined रूप से लिख देना है मिला के लिख देना है चलिएगा लिखते हैं इन दोनों को मिला के यहाँ पे तो यह कितना हो जाएगा मिला के लिखेंगे तो हो जाएगा यह 2 है ना जो हमारा r है वो क्या है r क्या है r क्या है 2 से बड़ा है है ना और उसके बाद छोटा किस्से है आठ छोटा किस्से है आठ से इन दोनों को हमने मिला के लिख दिया ठीक है तो कौन सो ओप्षन सही हो जाएगा भाई पहला ओप्षन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा चलेगा चलेगे कोश्चन नबर 6 की तरफ करा परवले की नियता है ना एक परवले दिया गया है y square जो भी हमारे पास पैरवला दिया गया है y square is equal to यह हो जाएगा k x minus का 8 है ना यहाँ पे काम करो आप k ले लो common k लेंगे common तो आजाएगा a x minus 8 by 8 by k अच्छा ना भी लंब जो हो जाएगा इसका ना भी लंब क्या होता है ना नियता मतलब की जो directrix हो जाएगи वह कितनी हो जाएगा वो हो जाएगी X minus A is equal to 0 X minus A is equal to 0 अच्छा यहाँ पर नियता इन्होंने अल्रेटी दे रखी हमें वो कितनी दे रखी है? X minus 1 is equal to 0 अगर इन दोनों को देखो, same line है यह भी नियता का समीखरण है, यह भी नियता का समीखरण है और इसी परवले की तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर अगर इन दोनों को compare करें तो क्या आजाएगा? A is equal to 1 आजाएगा और A is equal to 1 नहीं यहाँ उठा कर रख दीजिए 1 is equal to 2 आजाएगा K by 4 यहाँ से निकल क्या आजाएगा? K is equal to 4 कौन सा option से ही हो जाएगा? option is correct answer for this question ठीक है? चलिएगा फिर यहाँ पर कह रहा है कि परवले Y square is equal to 4X की सभी जीवाओं के मदबिन्दूओं का पथ यदि जीवाओं सीर से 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 सिंची गई हो, अब देखेगा है यहाँ परवले दिया गया है, एक तो simple trick है 4X जो नविलंब दिया गया है, नविलंब कितना हो जाएगा है 4A बराबर 4 दिया गया है नविलंब 4 हो जाएगा तो नविलंब को आधा कर दो क्या करो नविलंब को आधा कर दो कितना आजाएगा? 2 तो जब भी इनसे जीवाओं के मद बिंदो की बात की जाएगी तो आपको उसी जगह पर नाभी लंब की जगह पर हाफ करके रख देना है तो x square is equal to 2x हो जाएगा वहाँ 4x था हमने नाभी लंब 4 ए बराबर 4 आया था नाभी लंब को हमने आधा कर दिया चार का अधा 2 हो गया तो यह equation हो जाएगी y square is equal to 2x डारेक्ट कर सकते हैं लेकिन अगर आपको इसका solution ही देखना है ना कि सर ने solution ही बता दीजिए solution देखते हैं कैसे करेंगे इसे इसे हल कैसे करेंगे कैसे निकल के आएगा इसका बिंदुपत कैसे निकल के आएगा इसका लोकस चलेगा यह हमारे पास access है और यह access हो गया अच्छा और यह हो गया हमारा graph y square is equal to 4x का graph हो गया ठीक है y square is equal to 4x है ना का यह परवले हो गया हमारे पास जब मालनो ठीक है परवले हो गया यहाँ पर क्या होगा 0,0 होगा यहाँ से एक जीवा खीच देते हैं जीवा हमने खीच दी यह point है माल लीजे point है O ठीक है यहाँ पर point है P ले लो चलो A ले लो और यह point है B अच्छा B परवले हो गया हम point ले रहे है x1, y1 x1, y1 एक point ले रहे है और इनके क्या करा है यह जीवा है A भी क्या है एक जीवा है और जीवा का एक मद्द बिंदू ले रहे है midpoint ले रहे हम h, k और यह है हमार अपरवले का समीकराण y square is equal to 4x y square is equal to 4x y square is equal to 4x x1, y1 इस्थित है तो यह कितना हो जाएगा यहाँ से हो जाएगा y1 square is equal to 4x1 y1 square is equal to 4x1 अब देखेगा A B का मद्द बिंदू क्या है h, k है की नहीं तो निकालते हैं भाई A B का मद्द बिंदू हो जाएगा यानि कि h is equal to कितना हो जाएगा 0 plus x1 x1 y1 की value निकालनी by 2 यानि कि यहाँ से निकल के आजाएगा x1 is equal to 2h ऐसे ही k is equal to निकल के आजाएगा 0 plus y1 बटा 2 है ना यानि कि y1 is equal to हो जाएगा 2k x1 और y1 की यह value यहाँ पे रख दीजिए x1 और y1 की यह value यहाँ पे रख देते हैं तो y1 कितना है यह हो जाएगा 2k 2k का हो जाएगा square is equal to 4 into x1 का value कितना है 2h है ना यह कितना हो जाएगा 4k square is equal to 8h 4 से काट दो 4 दुनी 8 है ना k square is equal to 2h कितना आ गया अब k देखो क्या होता है y होता है y square is equal to और यह क्या होता 2x होता यह आ गई हमारे बिंदुपत आ गया किसका इस जिवा के मध्ध बिंदु का बिंदुपत आ गया क्या हो जाएगा y square is equal to 2x कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पे option B क्या हो जाएगा correct हो जाएगा चलेगा इसके बाद आगे चलेंगे देखेगा next question question number हम देखेंगे 8 question number 8 कह रहा है कि x square यह यह दिया गया हमें दिर्ग बिंदु को पदर्शित करेगा क्या हो है न तो देखेगा x square बटा में आ जाएगा 2 minus r plus y square divided by r minus 6 is equal to इसे minus का 1 कर दो अब दिर्ग बिंदु में minus नहीं होता है इस minus को इस side adjust करना पड़ेगा देखेगा यहाँ पर आ जाएगा तो यह r minus 2 हो जाएगा plus और यहाँ पर adjust करेंगे तो 6 minus r हो जाएगा is equal to 1 अब दिर्ग बिंद अपने standard form में आ चुका है अब देखें मैं पता है कि जो दिर्ग बिंद की question होती है standard form होती ही वो क्या होती है x square by y square plus y square by b square is equal to 1 और यहाँ पर जो a square हो क्या होता है greater than 0 होता है और b square होता वो भी क्या होता greater than 0 होता है तो यहाँ पर कितना हो जाएगा r minus 2 भी क्या होगा greater than 0 होगा है ना करते हैं यहाँ पर r minus का 2 जो है वो क्या होगा greater than 0 होगा यानि की r greater than 2 होगा या हम कह सकते हैं 2 जो होगा वो less than होगा किसे r से अगली condition देख लेते हैं b यानि की 6 minus r क्या होगा greater than equal to 0 होगा greater than equal to 0 होगा it means 6 greater than equal to r यह हम कह सकते हैं r less than 6 अब इन दोनों को combine रूप से लिख दीजिए क्या है 2 जो है वो क्या है less than है r से और r less than है किससे 6 से कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पे option c क्या हो जाएगा correct हो जाएगा ठीक है चलेगा आगे चलेंगे देखें इसको हम प्रूब भी कर सकते हैं किरा है कि रेखा lx plus my plus n is equal to 0 और यह दिर्ख बृत्त पर अभी लंब है तो हमें इसे simply याद रखना है कि यह condition जो हो जाएगी हमारी वो क्या हो जाएगी यह condition हो जाती है क्या a square upon l square plus b square upon m square is equal to a square minus b square का whole square बटा n square तो यह condition ही याद रखिएगा है ना इसका जब questions करेंगे इस chapter को जब हम करेंगे तो वहाँ पर इसे solve भी कर लेंगे तो यहाँ पर याद रखिएगा यह condition है इसे questions भी आते हैं ना यानि कि इस रेखा इस रेखा और इस दिर्ग बृत पर अभिलम होने की condition हमें याद रहें कि इसे direct प्रश्न भी आते हैं ठीक है proving तो आई ही है direct प्रश्न भी आते हैं तो इसे आप करिएगा इसे याद कर लीजेगा a square बटे l square plus b square बटे m square is equal to होता है a square minus b square का whole square बटे n square ये condition इसे अभियाद रखिएगा यहापर option सही हो जाएगा हमारा b चलेगा question number 10 देखेंगे question number 10 करा यदि दो शांको s1 और s2 की उत्केंदरता हैं अब देखें करा कि e1 और e2 की जो उत्केंदरता हैं वो क्या है हमें नहीं पता क्या है लेकिन एक hint दे दिया गया है कि e1 square plus e1 square और e2 square को जोडने पर जो आ रहा है वो तीन आ रहा है अब देखो हमें पता है जो एक वृत्त होता है वृत्त की जो उत्केंदरता होती centricity होती है यानि कि ps बराबर epm होता है यानि कि ps बटे pm का ratio जो होता है आती परवले में क्या होता greater than one होती है अब बताओ अगर less than one रखोगे मालो तो क्या 3 आएगा क्या 0 में तो आएगा नहीं यानि कि option तो बिल्कुल नहीं हो सकते दोनो अगर दोनो e1 और e2 दोनो ले ली जाए 1 1 तो 2 आएगा मैं यहापे तो 3 आ रहा है और less than one यानि कि sorry क्या होगा e की value होगा less than one है तब तो बिल्कुल नहीं आएगा 3 तो आएगा ही नहीं अगर एक सो छोटा रखेंगे तो यानि कि हमें जब भी e1 की value क्या ली जाए वो ली जाए greater than one और इसी तरह से e2 की value भी ली जाए greater than one तो दोनों को square करने पे तीन आने की संभावना है है ना तब ही आ सकता है यानि कि क्या होगा जो eccentricity है वो किसकी दी गई है वो दी गई है hyperbola यानि अति परवले की eccentricity यानि खुद के अंदरताओं की बात हो रही है जिनको जोडने पे square को जोडने पे कितना आ सकता है तिन आ सकता है तो यहां पे कौन साफ उतके दरता कौन सी होगी यानि कि जो हमारा संको होगा कोनिक होगा उसका नाम क्या होगा अति परवले यानि कि hyperbola हो जाएगा चलिएगा next question से देखेंगे question number 11 किरा अति परवले के किस बिंदू पर इस पर से रेखा दी गई है रेखा के शमांतर होगी माल लेते हैं किस बिंदू पर होगी x square तो इस पर से रेखा पहले हम क्या करते हैं इसकी इस पर से रेखा निकाल लेते हैं किसकी x square अति परवले दिया गया है x square minus y square is equal to 3 हमें क्या करना है इस अतिपरवले की इसपर्स रेखा निकालो पहले x1 y1 पे हैना तो कितनी हो जाएगी x y1 minus का y y1 is equal to 3 इस अतिपरवले की रेखा हो गई अच्छा वो ये कहना चाहरा है कि के किस बिंदू पर इसपर्स रेखा किरा कि इस पर रेखा जो है दी गई रेखा इस रेखा की समानतर है यानि कि ये जो रेखा है आपकी वो समानतर है किसके 2x plus y plus 8 is equal to 0 के समानतर है अब आपको पता है अगर ये दोनो रेखा हैं समानतर है तो समानतर रेखाओं की प्रवड़ताएं क्या होती है, equal होती है M1 is equal to क्या होता है M2 हो जाएगा, अब देखिए इसकी पहले वाली line की निकाल लो M1, minus X का गुडांक minus X का गुडांक कितना हो जाएगा X1, बटे Y का गुडांक कितना है, Y1 is equal to इसमें आज ओपर वड़ता इसकी कैसे निकालेंगे minus X का गुडांक, 2 बटा Y का गुडांक Y का गुडांक कितना है, 1 है, है न X minus X1 हो जाएगा तो minus X का गुडांक, बटे Y का गुडांक होता है minus X का गुडांक कि यह आ गया, और यह minus का Y1 है, minus का Y1 है, ठीक है कोई दिक्कत नहीं यहां से कितना आ जाएगा x1 is equal to आ जाएगा minus का 2y1 x1 is equal to minus का 2y1 आ गया अब बताओ अब यह परवले पे जो point है हमारा x1 y1 वो भी तो परवले पे भी होगा तभी तो इसपर्स करेगा तभी तो इसपर्स रेखा आप वहां निकाल रहे हो है ना उस बिंदू पर x1 y1 पर ठीक है तो हम क्या करेंगे x1 y1 को यहां से गुजार देंगे तो कितना हो जाएगा x1 square minus का y1 square is equal to 3 अब x1 की जगा पर रख दो आप कितना minus का 2y1 तो यह हो जाएगा minus का 2y1 का square minus का y1 square is equal to कितना 3 है ना यह कितना हो जाएगा भाई 4y1 square है ना 4 में एक गटा दोगे बाद में आप 3 बचेगा 3y1 square is equal to 3 3 से 3 काट दीजिए y1 is equal to आजाएगा plus minus 1 अच्छा plus minus 1 आजाएगा तो यहाँ पर रखोगे आप value तो कितना हो जाएगा जब plus 1 रखोगे तो minus का 2 मिलेगी और जब minus का 1 रखोगे तो plus का 2 मिलेगी है ना यानि कि x1 आ गया हमारा minus 2 plus 2 है ना अब ले लो point point क्या होते हैं x1 y1 पहले वाले minus की 2 जब value लेंगे तो यह पहले वाली value लो 1 minus का 2,1 है ना थिर क्या हो जाएगा और एक क्या हो जाएगा 2 plus का लोगे तो वो minus का लेना होगा यानि कि इस परवले को जो भी points होंगे परवले को satisfied करेंगे आप रखके देख लीजिएगा जो point परवले को satisfied करेंगे दोनों points वही क्या होगा correct answer होगा तो option B जो होगा इस परवले अती परवले को x2 minus y2 equal to 3 को satisfied करेगा तो यही यानि कि option B direct भी हम कर सकते थे लेकिनी method मैंने आपको ब बोले कि यानि कि square की radius होगी वो क्या होगी greater than 0 होगी तभी तो दिखाएगा भाई यह square गोला को पतरशित करेगा अगर इसकी radius क्या हो greater than 0 हो 0 से जादा हो अब देखेगा ए आप इसमें सब में common ले लिजिए हैं ए common लेंगे तो कितना आ जाएगा किया जाएगा x square plus y square plus z square plus 2u by a x plus 2v by a y plus 2w by a z plus d by a equal to 0 अच्छा अब radius क्या होती है हमारी यानि कि इसकी जो radius होगी वो क्या होगी greater than equal to 0 होगी है ना greater than 0 होगी तो कितना हो जाएगी root u square capital u square कहां से निकल के आएगा भाई u by a हो जाएगा है ना तो यह हो जाएगा u square बटा में a square plus इसी तरह से v कितना आ जाएगा v square बटा में a square plus इसी तरह से w आ जाएगा कितना जाएगा w square बटा a square minus d होता है तो यह minus का d by a हो जाएगा minus का d by a less than कितना हो जाएगा 0 क्योंकि यह present कर रहा है कि इसको एक इस square को दिखा रहा है तो इसकी तरिज्जा क्या होगी 0 से हमेशा क्या होगी बड़ी होगी हमें क्या करना दोनों तरफ वर्क कर देना है और यहाँ two square minus का a d है ना यहाँ पर equal वाला नहीं चल पाएगा ना equal नहीं चल पाएगा जिरो की equal नहीं होना चाहिए कौन से हो जाएगा option हो जाएगा हमारा बी option क्या हो जाएगा करेट हो जाएगा ठीक है चलेगा इसके बाद चलेंगे हम लोग क्वेस्टिन नम्र तेरा की तरफ कंगे जाए और एक point यह बन रहा है दूसरा point क्या है 3,-1-1,-1 इन तिनों दोनों points हो कर गुजरे और तिनों अच्छों से हो कर जाए थो हमने सीधा सा पता होना चाहिए की तिनों अच्छों है ना यानि कि x य हल य ऑर आचों से जाने वाले है ना किसका संकु यानि कि कोन की equation संकु का शमिकरण ठीक है वो क्या होता है वो होता है f y z plus g z x plus h x y is equal to 0 तीनों x से होकर जाने वाले कोन की equation होती है f y z plus g z x plus h x y है ना यह होती है ध्यान रखेंगे इससे आगे चलते हैं अब देखो क्या है यह गुजरेगी कहां से 1,2,3 से पास होगी भाई बिल्कुल पास होगी क्योंकि जा रही हो खुद ही बता रहा है है ना तो देखो यह कितन रहा है यह कितना हो जाएगा प्लस g z का वैलू कितना है 3 है x का वैलू कितना है 1 है और y का वैलू कितना है यहां पर minus का 2 है equal to हो जाएगा 0 यह हो जाएगा minus का 6f plus का 3g minus का 2h is equal to 0 और modify करना चाहें तो इस equation को modify करके लिख सकते हैं कितना 6F minus का 3G minus कॉमा ले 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 plus 2H is equal to 0 equation हो गई हमारी 2 अब देखेगा यही line यानि कि जो समी के राद 1 है वो कहां से पास हो रहा है 3 minus 3 comma minus 1 comma 1 से तो वहां से भी गुजार दीजिए तो कितना हो जाएगा F Y Z Y Z Y Z की value Y है और यह Z है plus G Z X Z और X Z कितना है 1 है और X कितना है 3 है plus H X Y यानि कि यह 3 है और यह minus का 1 है minus का 1 है is equal to 0 calculate करेंगे minus का F plus का 3G और minus का 3H equal to 0 है ना यह हो जाएगा इसके बाद आप देखिएगा minus यहां भी common ले लो तो minus common लेंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा F और यह minus का 3G और plus का 3H is equal to 0 है ना is equal to 0 यह शमी के रण हमारा 3 हो गया अब शमी के रण 2 और 3 को हमें हल करना है है ना शमी के रण 2 और 3 को हल करके हमें क्या निकालना F का value निकालना है जब हम F का value निकाल लेंगे देखिएगा निकालते हैं इसमें F का value देखो F का value जो निकल क्या है कैसे निकलेगा भाई यह F रख लिया है ना वज गुड़न भी दी लगाएंगे minus का G और यह क्या है H है ना यह बटा किया यह बटा किया यह बटा किया अब देखेगा हमें जब F वाले के पास जाना तो इनको 18 और प्लस के 3 हो जाएंगे है न तो f निकल के कितना आ जाएगा f is equal to आ जाएगा minus का 3 और minus का g जो आ जाएगा यानि कि g is equal to आ जाएगा minus का कितना 16 और h कितना आ जाएगा minus का 15 अगर हम हटा दें minus को सभी तरब से तो कितना आ जाएगा F का value 3 आ जाएगा और G का value 16 आ जाएगा और H का value कितना आ जाएगा माइनस का 15 तो F G H की value रग दो F की value 3 है तो 3Y Z प्लस G की value कितना है 16 Z X माइनस को अमने काड़ दिया है ठीक हटा दिया है और ये 15 X Y is equal to 0 ये हो जाएगी हमारी equation का श्रमी के राण से कौन सा युग्म समान सांकों को निरूपित करेगा कौन सा युग्म समान सांकों को निरूपित कर रहा है ये हमको बताना है करेंगे क्या यहाँ पर जब भी हमें दो पेर दिये गए हैं पेर को चिक करना होगा कि ये दोनों क्या है सेम कोनिक represent कर रहे हैं या नहीं तो हम क्या करेंगे r की जगा पे minus r रख देंगे put r is equal to minus r and theta is equal to pi minus theta ठीक है रखा जाए इसमें रख लिया जाए ए वाले part में रखा जाए ए वाला part कितना दिया गया है l चाहे तो यहां कर लीजिए यह जाए कि l beta minus का r plus अच्छा बराबर में आ जाएगा बराबर में है one plus e cos theta की जगब क्या रखना है cos pi minus theta cos pi minus theta अब calculate करेंगे अगर दूसरा वाला आ जाएगा तो same konic नहीं होगा तो आगे बढ़ जाएगे है ना तो देखेंगे यहां से l beta minus का r is equal to 1 minus e cos theta cos x minus theta minus cos theta बन जाएगा इस minus के धर multiply कर दिया जाए l by r equal to minus 1 plus e cos theta minus 1 plus e cos theta तो कौन सा option से हो जाएगा 14 में देखेगा यह वाला तो खेर नहीं है same konic नहीं है ना यह not same not same konic यह not same नहीं है भाई इसको देखते हैं same दी गई है और यह आ भी गया है देखें यहाँ पे l by r equal to 1 plus e cos theta l by r equal to minus 1 plus e cos theta देखें इसी को रखने पे तो आया था r की जगा पे minus r और theta जाब पाई minus theta का रखा जाएगा दूसरी वाली मिल जाएगी मतलब कि यह same konic को represent कर रही है same konic को represent कर रही है आगे वाले को चेक कर लिया जाए तो है theta है theta की जगा पे pi minus theta रखा जाए अच्छा l by minus का r equal to कितना हो जाएगा यह 1 plus e cos theta हो जाएगा तो कि cos 1 minus theta क्या हो गया minus का cos theta हो जाएगा है ना तो यह cos theta हो गया चलिए इस minus के ज़र multiply कर दिया जाए तो यह आजाएगा l बटा r बराबर minus का 1 minus का e cos theta minus का 1 minus का e cos theta और बिल्कुल same देखे यह भी represent कर रहा है यह भी same represent कर रहा है है ना तो हम से कहरा कि कौन से same represent कर रहे है तो भाई b भी same represent कर रहा है और c भी represent कर रहा है यानि कि कौन कौन से option सही हो जाएगे बी और सी दोनों सही हो जाएंगे बी और सी बोथ दोनों सही हो जाएंगे ना ऑप्शन बी भी सही होगा और ऑप्शन सी भी सही होगा दोनों बी और सी दोनों सेम को निक को रेप्रेजेंट कर रहे हैं से इक प्लेन है उस प्लेन में गोला है यह कोई जगा प्रस करेगा तो ऐसा पॉइंट उठाके चलिएगा जो गूले कोब गोले को वाले इसके equation है हमारी equation दी के 2x माइनस का 2y plus z plus 12 is equal to 0 को भी spurs कर रहा है दोनों एक दूसरे को spurs कर रहे हैं है तो हमें क्या करना x square plus y square plus z square minus का 2x दिया गया है minus का 4y plus का 2z minus 3 is equal to 0 अब देखो दोनों एक दूसरे को spurs कर रहे हैं तो यह कि spurs बिंदू इंका मिला होगा जो भी हमारे पास spurs बिंदू होगा यहां पर जो to क्या करेगा इसकी equation को सैटिस्फाइट करेगा और इसकी question को भी सैटिस्फाइट करेगा तो देख लीजेगा यहां पर करके पहले बाले इसमें देख लेते हैं पहले बारा चेक करते हैं तो कितना हो जाएगा भाई ये दो गुड़े एक हो जाएगा दो आएगा और माइनस का चार माइनस का दो प्लस का आठ हो जाएगा और ये माइनस का दो रखेंगे माइनस का दो आठ दो दस ये तो नहीं हो पाएगा है प्लस का बार की जगप रखना है चार तो यह माइनस का आठ आ जाएगा जट की जगप रखना माइनस का दो माइनस का दो आ जाएगा प्लस का बारा देखो आठ दो दस दो बारा माइनस के बारा और प्लस के बारा माइनस के बारा हो यहुआ जाएगे एगे बारा हो जाएंगे कॉल टू-0 ओपुर्फ इसे साइरे went कर रहा है आप क्या करिए करेगा कोई दिख्कत नहीं तो जो दुझेत करें को चेक कर लें देखो यहां पर इसकोpptकर जाएगा भाई 16 हो जाएगा और यह उतना हो जाएगा चार फिर कितना दिएगा माइनस का 2x माइनस का 2x तो माइनस की 1 value रखोगी तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा और यह हो जाएगा यह दोनों कैंसील हो गए प्लस का 4 माइनस का 4 कैंसील हो गए देखो एक और दो 3 होंगे 3 माइनस 3 यानि कि यह दोनों मिला के भी कैंसील हो गए आ गया 0 की नहीं यानि कि यह वाला पॉइंट दोनों को इस पर से करेगा और यह स्टाइसफाइट कर रहा है तो बी ऑप्सिन क्या हो जाएगा करेक्ट एंसर हो जाएगा ठीक है चलेगा इसके बाद चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नमर 16 की तरफ तो क्वेश्चन नमर 16 में इमसे कहरा है कि यह इतना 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 दिया गया है और वैलू दी गई है हमें क्या करना हो जाएगा उस्पिटल रूल अपलाई करने के लिए मिल जाएगा चलेगा ये कितना हो जाएगा, limit extends to A A आप क्या करो, limit apply करके देख लो, तो तो देखो ये कितना हो जाएगा भाई ये हो जाएगा G Aघा हो जाएगा F A minus और ये कितना हो जाएगा G A और ये भी हो जाएगा F A A minus A है नदेखो दोनों से, same same बन गए यह भी यह नहीं कि 0 बटा 0 फॉर्म बन रही है कि नहीं भाई यह आ गई 0 बटा 0 फॉर्म अगर यह 0 बटा 0 फॉर्म है तो इसमें L-Hospital Rule हम अप्लाई करेंगे तो लगा दो डाइरेक्ट लगा दो है ना L-Hospital Rule लगा दो भाई गई कितना हो जाएगा यह यह हो जाएगा लिमिट X टेंस्टू A देखो F A तो बहर हो जाएगा इसका हो जाएगा G-X और यह F A coefficient यह नहीं Constant टर्म चुपचा बहर हो जाएगा और G A Constant है और यह क्या हो जाएगा F-X हो जाएगा divided by इसका क्या हो जाए कि 1 हो जाएगा अच्छा अब हमें क्या करना है limit apply कर देना है limit यानिक X की जगह पर A रख देना है तो G-A और ये F-A minus G-A और F-A हैना G-A का जो value दिया गया है वो कितना दिया गया है 2 दिया गया है 2 in 2 F-A का value कितना दिया गया है वो भी 2 दिया गया है minus G-A G-A का value यहाँ पर दिया गया है minus का 1 minus का 1 और F-A का value कितना दिया गया है 1 दिया गया है ये कितना हो जाएगा 4 plus 1 कितना जाएगा 5 है ना कितना जाएगा 5 कौन सा option से हो जाएगा C option यहां पर correct हो जाएगा ठीक है चलिएगा आगे चलते हैं question no.17 ना बहतरीन question है चोटा सा question है अपने इंटर की किताब का ही है ना y is equal to देखो ऐसे में क्या करना होता एक terms छोड़के देखो इसमें infinite terms है अनंत term है तो हम एक पत छोड़के इसको भी देखो वही आत्माकी बन र root x plus y दोनों तरफ आप square कर लीजिए कितना जाएगा y square is equal to x plus y निकालना क्या है हमें ddx of y निकालना है तो क्या करेंगे हम क्या करेंगे इसको differentiate कर देंगे differentiate करेंगे तो y square का तो 2y हो जाएगा और फिर y पिर से हो जाएगा यह कितना हो जाएगा डdx of y चाहो तो आप इसे एक अच्छा काम यह कर सकते हो कि ddx of y को y-1 के नाम से भी जानते हैं तो यह y-देश हो जाएगा फिर से करेंगे x का 1 हो जाएगा प्लस इसका हो जाएगा वाई डैस है ना वाई डैस इधर ले आओ और कॉमन ले लो दोनों में 2y-1 is equal to 1 है ना वाई डैस is equal to कितना आ जाएगा भाई वाई डैस is equal to आ जाएगा 1y 2y-1 है ना और कौन सा अप्षन सही हो रहा है यहां पर option d is correct answer for this question question नमबर 17 में कौन सा अप्षन सही हो जाएगा और अब देखो fx दिया गया है मैं हमसे कह रहा है कि अगर इसको तीन बार हम डिफ्रेंसियेट करें कितनी बार डिफ्रेंसियेट करना है तीन बार है ना करते है fx ले लो पहले fx निकालो fx is equal to fx is equal to देखो यहां पर यह हो जाएगा x cube न इसे खोल दो यह चूटेगा यह चूटेगा माइनस की पी क्यूब है माइनस का पी क्यूब आ जाएगा मैनस का पी क्यूब बचेगा x cube होगा यह चूट जाएगा यह चूट जाएगा प्लस अच्छा बाकी आगे क्या हमारे पास प्लस कॉस एकस है ना फिर कितना हो जाएगा यह छुट जाएगा यह छुट जाएगा 6 P सक्वेर प्लस P 6P square plus P कोई बात में बिलकुल परहसान नहीं होना है अब हमें निकालना क्या है पहले तो हम एक बार differentiate करेंगे तो F dash X आ जाएगा F dash X इसका कितना आ जाएगा minus का P cube हमारे पास पहले से है और ये X cube X cube का क्या हो जाएगा 3X square तो 3 को यहां रख लो और ये X cube 2 हो जाएगा minus ये कितना दिया गया 6P cube तो को sin X का क्या हो जाएगा भाई cos X हो जाएगा और ये cos X का कितना हो जाएगा minus का sin X हो जाएगा और ये 6P square plus का P हो जाएगा फिर से एक बार इसे आप differentiate करिए F dash X is equal to कितना हो जाएगा minus का 6 3 दूनी 6P cube X और ये कितना हो जाएगा minus minus plus हो जाएगा 6P cube cos X का differentiation क्या होगा sin X minus का sin X होता है और ये कितना हो जाएगा minus का cos X का कितना हो जाएगा sin X का cos X हो जाएगा ये 6P square plus P अब एक बार और differentiate कर दो कामले को हमने हल करने के करीब पहुंच चुके हैं ये तो हो जाएगा minus का 6P cube और sin X से क्या हो जाएगा cos X हो जाएगा यनि कि ये हो जाएगा हमारे पास सापलस का ही रहेगा 6P cube cos X cos X से क्या हो जाएगा sin X हो जाएगा sin X 6P square plus P अब क्या करना है हमसे कह रहा है कि हमें निकालना F triple dash X कब निकालना X is equal to 0 पे किस पे निकालना भाई X is equal to 0 पे रग दो 0 minus 6P cube plus 6P cube हो जाएगा अब देखो cos X की value क्या होगी cos 0 की value कितने होगी 1 हो जाएगी और इसकी क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी plus 0 हो जाएगी दोनों को क्या करोगी काट क्वीट देंगे खतम 0 आ गया यानि कि F triple dash X यानि कि जो हमारे पास ये क्या है D cube D X3 की जो value इसकी function की differentiation है तीन बार differentiation करने पे ये पद जो है वो X is equal to 0 पे P से सुतंत्र पद आ रहा है कौन सा option हो जाएगा D option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा यहाँ पे option कौन सा correct हो जाएगा भाई ये option D क्या हो जाएगा correct हो जाएगा चलिएगा question number 19 देखेगा question number 19 कह रहा है ये वक्र का अभिलंब देखेगा ये हो गई हमारे पास axis और ये हो गया कोई वक्र है हमारे पास और ये है Mr. इनके अभिलंब X अच्च के समानतर है तो यहाँ पर काम करते हैं इसकी स्पर्स रेखा कहीं चलेते हैं देखो ये स्पर्स रेखा है B और इस इसपर्स रेखा का समी के रड़ हो जाएगा इसपर्स रेखा का समी के रड़ जो हो जाएगा X is equal to A X is equal to A चुकि यह क्या है समानतर रेखा है किसके समानतर है YH के समानतर YH के समानतर X वराबर हो जाएगा अच्छा, आप इसकी perpendicular line के निकाल दे अभी लंुब का निकल जाएगा इसकी perpendicular line का क्या हो जाएगा भाई हम क्या करते x minus a is equal to 0 है है ना हम क्या करते है coefficient को change करते थे x और y के coefficient को change कर देते तो देखो यहाँ पर y है y तो है नहीं यहाँ पर तो कोई दिख्कत ही नहीं तो यहाँ पर एक नया को अफिशेंट आप मालो है ना जहां पर हमारे पास ए दिया गया वहाँ एक नया को अफिशेंट आप मालो लेमडा इस गोल टू जीरो ज्यानि कि इस नॉर्मल की जीरो आ जायेगा कौन सौफिश सही हो जायेगा है यहाँ पर सिए उप्शन किया हो जाएगा करेक्ट ओजाएगा क्वस्चिर बीज देख sellers उर्मसाद कि प्लस 9 हो गया, यह ढाल हो गई, अब यानि कि अब हमारे पास Z आ गया, एक फंसन आ गया, जिसमें हमें क्या करना है, महत्तम निकालना है, यानि कि इस DDX of Y का महत्तम निकालना है, हम महत्तम निकालने के लिए क्या करते हैं, पहले तो क्या करते हैं, भाई यह Z बराबर है, हम क निकालेंगे इसको d dx of z निकालेंगे वो निकालो कितना आ जाएगा minus का 6x plus का 6 अच्छा और एक बार निकाल लो d square dx square ये निकल किया जाएगा कितना जाएगा minus का 6 यानि कि कहने का मतलब x की value कि अब क्या करेंगे इसके minima or maximum के लिए हम लोग क्या करते हैं ये पहले वाले को 0 करते हैं ना first derivative को क्या करते हैं 0 करते हैं तो कितना आ जाएगा minus का 6x plus का 6 is equal to 0 x is equal to 1 आ जाएगा कितना जाएगा x is equal to 1 पे देखो d square d square z dx2 की value कितनी minus का 6 है negative है negative है यानि कि x बराबर 1 पे जब भी negative होगा तो क्या होगा महत्तम होगा तो x बराबर 1 पे हमें इसका किसका इस महत्तम मान इसका निकालना है किसका महत्तम मान निकलना है हैot किसका ढाल का ढाल कितनी है यह होती सफ़ इस निकाल दो ढाल का महत्तम मान है थाल का महत्तम मान एट X is equal to one कितना हो जाएगा माइनस काँ 3 हो जाएगा प्लस stereotype और जो जाएगा प्लास का कामान जो है 0 से बड़ा है कामान X is equal to E पर महत्तम है अब बताईएगा देखेगा यहां पर तो हमसे करा है कि यह relation निकालने हैं देखते हैं E πाई और पाई की पाउर E E की पाउर पाई और पाई की पाउर E में relation बताना कि दोनों equal है greater than है less than है less than equal to है क्या है यह बताना है अच्छा एक बात हमको यहां पर पता है कि X is equal to E पर महत्तम है पर क्या है महत्तम है देखते हैं अगर यह X is equal to E पर महत्तम है तो यहां पर देखे हम अगर X की जगह पर E रख दें तो इसका महत्तम मान मिलेगा हमको F E is equal to कितना हो जाएगा E की power में 1 by E अच्छा जो E का मान होता है जो E की value होती है वो क्या होती है 2 से 3 के बीच में होती है 2 से 3 के बीच में होती है 2.7.1.8 कुछ ऐसे होती है 2.7.1.8 2.8 मालेज़े 2 इनकते कितना मतलब कि 2 से बड़ी होती है 2 से क्या होती है 2 से बड़ी होती है 3 से छोटी होती है अब जब भी हम यहाँ पर रखेंगे मालो 2 ही रख लेते हैं तो 2 की power में कितना हो जाएगा उपर 1 बटा 2 1 बटे 2 जो मान हमको मिलेगा किसका E की power 1 बटे E का वो क्या होगा इसका मतलब यह है कि 1 by E की power 1 by E जो होगी वो क्या होगी greater than 1 होगी क्या होगी एक से बड़ी होगी E की power 1 by E का मान जो होगा एक से क्या होगा बड़ा होगा अच्छा अब एक काम करते हैं दोनों तरफ हमें बनाना क्या है हमें बनाना है यहाँ पे E यह वनापानी हटाया जाए कैसे हटेगा अगर हम दोनों 5 क्या करें whole E कर दे दोनों side क्या करें whole E कर दे तो अब देखें कितना हो जाएगा यह हो जाएगा E की power में 1 1 by E into E कर टेगा E की power में 1 is greater than 1 की power E सब कुछ सेम हो सकता है अगर हम थोड़ा सा एक बार देख ले देखें यहाँ पे E की power में 1 है और यहाँ भी 1 है अगर देखें यहाँ पे E की power में Pi है यहाँ पे Pi की power में E है यहाँ E की power में 1 है 1 की power में E है अगर हम सिर्फ अंतर इतना आ रहा है अगर हम one को change कर लें क्या one जहां रखा वहाँ पाई रख में तब भी greater than ही होगा change कर दीजे, one को change करिए change one by pi जहां पर one है वहाँ पाई रख दिया जाए तब भी greater than ही होगा तो कितना हो जाएगा यह e की power pi is greater than pi की power e कौन सा option से ही हो जाएगा 21 में a वाला option जो है वो correct हो जाएगा e का मान कई बात पूछा जाता है याद रखेंगे है ना e का मान क्या होता है 2 से 3 के बीच में होता है 2 और 3 के बीच में होता है 2 दिसम्बलों 7, 1, 8, 2, 8 ऐसे करके होता आगे ठीक है चलेगा और यह की rational number होती है क्योंकि इसका दिसम्बलों प्रसार क्या होता है अशान अनावर्ती होता है question number 22 देखेंगे 22 में क्या कह रहा है अब देखो 22 को थोड़ा सा समझना पड़ेगा थोड़ा सा समझना पड़ेगा देखेगा यह नीचे दिया गया 1 plus cos x इसकी जगह पे अगर हम half angle रखना चाहें तो यह किसके बराबर हो जाएगा अरे 2 cos square theta minus 1 तो 1 से 1 कट जाएगा तो यह x y 2 हो जाएगा बस इसके क्वल होगा यहां रख दीजिए यह हो जाएगा integration e की power x उपर कितना है 1 plus sin x का formula रख दो 2 sin x by 2 और cos x by 2 divided by 2 cos square है ना cos है आपर ठीक है cos square x y 2 अलग-अलग आप इसे बटे कर दो अलग-अलग बटे कर दो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा e की power x e की power x है यह कितना हो जाएगा 1 by 2 6 square x by 2 प्लस अब देखो इसका इससे cos कर जाएगा तो हमारे पास बचेगा क्या sin बचेगा sin x by 2 cos x by 2 2 से 2 भी कर जाएगा यहनि कि tan x y तो बचा यहाँ पर tan x by 2 dx अब अगर आप ध्यान से देखोगे है ना तो यहाँ पर एक बात पर अच्छी थोरे आराम से समझ में आ रहा है कि जब भी कभी हमारे पास fx plus और उसका derivative f-x यह दोनों आ जाएं यह दोनों आ जाएं तो सीधी सी बात यह है कि fx plus c answer होगा fx plus c answer होगा अब आप देखो यहाँ पर यह fx दिया गया है tan x by 2 fx है मारा और इसका derivative यहाँ पर दिया गया है अब देखो जब भी इसका derivative दिया गया है तो जो function होगा हमारा वही क्या हो जाएगा वही क्या हो जाएगा इसका integration हो जाएगा यहाँ पर कितना आ जाएगा integration कितना दिया गया है यह हो जाएगा e की power x है और function कितना हमारा यह आगे लिवाला tan x by 2 प्लस c e की power x tan x by 2 कौन सब्से हो जाएगा वी option करेक्ट हो जाएगा तेज देखेंगे करा यह भी integration dx बटे sin x plus 4 sin x minus 1 sin x plus 4 और sin x minus 1 तो कहरा है कि इसके बराबर होगा e और b के मान निकालने हमको है ना चलते हैं पर देखना सुरू करते हैं करते हैं इसका calculation देखे हैंगा यहıt हमें करना क्या है सबसे पहले हम इसे अंसिक भिन्मे तोड़ेंगे सबसे पहला काम क्या होगा अंसिक भिन्मे तोड़ने के लिए सबसेD intéressarner हमारा यह होगा कि हम क्या करें sin x को t मान ले है ना मतलब हमारे पास लिखा हुआ t plus 4 और लिखा हुआ t minus 1 इनको हमें अंसिक बिन में तोड़ना है तो अंसिक बिन में तोड़ने के लिए क्या करेंगे आप समझेगा यहां पर हम इसे हम लिख सकते हैं क्या भाई अगर हम इसे तोड़ेंगे यह हो जाएगा कितना 1 by हो जाएगा t plus 4 और into 1 by t minus 1 है ना इक्कोल टू आप लेंगे a बटे में लेंगे t plus 4 और प्लस b बटे में लेंगे t minus 1 ठीक है calculate करेंगे देखें यहां पर t plus 4 equal to 0 लेंगे ठीक मान minus का 4 रखेंगे यहां पर तो यह मान एक आ जाएगा minus का 1 बटे 5 है ना कितना आ जाएगा minus का 1 बटे 5 तो यह minus के 1 बटे 5 को आप ले लो बाहर ले लिए और यहां लिख दीजिए 1 by कितना हो जाएगा यह sin x plus 4 और यह dx plus 1 बटे 5 इसका भी आएगा यहां पर आप t minus 1 equal to 0 t बराबर 1 रखेंगे देखें इसमें तो रखना नहीं हमें इसमें रखना है तो 1 by 5 हो जाएगा यह 1 by 5 integration आ जाएगा 1 by sin x minus 1 और यह dx अब हमें क्या करना है एक काम छोटा सा यह करना है जहां पर sin x है उसे हम क्या करें 10 में change कर लें क्योंकि देखने हम यहां पर 10 x by 2 आ रहा है तो half angle में change कर लें इसको यह आ जाएगा minus का 1 by 5 integration देखें sin x की जग़ा पर हम रखेंगे क्या 2 tan x sin x बराबर क्या होता है 2 tan x बटे 1 plus 2 x by 2 हो जाएगा 2 tan square x by 2 है ना रख दिया जाए हाँ पर कितना हो जाएगा यह देखें 1 plus 2 नहीं वहाँ यह 2 नहीं यहाँ पर नहीं होता 1 plus 10 square x by 2 ठीक है चलिएगा अब देखें यह 1 plus 10 square x by 2 6 square x by 2 होगा और यह उपर पहुँच जाएगा उपर पहुच के यह बन जाएगा 6 square x by 2 dx और नीचे देखें यहाँ पर रखेंगे तो यह हो जाएगा 2 10 x by 2 plus 4 plus 4 10 square x by 2 10 square x by 2 plus 1 बटे 5 integration कितना हो जाएगा यह 6 square x by 2 dx divided by यह हो जाएगा 2 10 x by 2 minus का हो जाएगा minus का 1 और minus यहाँ पर रखेंगे न साथ 2 LCM लेंगे तो 1 plus 10 square x by 2 LCM आएगा और LCM के दर multiply हो जाएगा तो 1 minus का जाएगा 10 square x by 2 ठीक है यहाँ तक हो गया अब एक काम करेंगे छोटा सा यहाँ पर हम 10 x को क्या करेंगे t मान लेंगे 10 x by 2 को t मानेंगे let करेंगे माना 10 x by 2 equal to t 10 x by 2 t लेंगे तो यह कितना आजाएगा sec square x by 2 है ना sec square x by 2 dx is equal to 2 dt आएगा एक बटे दो भी तो इधार आएगा x by 2 का फिर से जब होगा है ना यह dt हो जाएगा अच्छा यहाँ से देखी नीचे अगर हम 2 common ले ले तो काम हो जाएगा भाई sec square x by 2 dx नीचे से 2 यह dt के बराबर हो जाएगा कुल मिला कि हमारे पास कोई बदलने वाला कुछ नहीं यह 1 by 5 ही रहेगा 1 by 5 रहेगा और यहाँ पर चुप चाप हम dt चिपका देंगे divided by देखें यहाँ से एक एक 2 निकल चुका है तो यह 2 10 square by 2 बचेगा 2 t square 2 t square प्लस 2 t यहाँ पर t बचा यहाँ पर सिर्फ t बचा यह 2 निकल चुका है और यह प्लस का 2 ठीक है आगे प्लस एक बटे 5 एक बटे 5 अब देखें यहाँ पर भाई 2 जाएगा नहीं यहाँ पर 2 dt होगा और 2 को निकाल लो बाहर यह 2 dt के बराबर होगा क्योंकि यहाँ 2 नहीं है हैना integration आ जाएगा कितना हो जाएगा यह अब हो जाएगा dt बटे अच्छा अगर चाहे तो हम नीचे से minus common भी ले लें minus common लेंगे तो कितना हो जाएगा अब यह देखें t square हो जाएगा plus का t square और यह minus का 2t हो जाएगा और यह plus का 1 हो जाएगा अच्छा अब क्या करिए यहाँ से नीचे से 2 common लेजिए यहां से 2 common लेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस का 1 बटे 10 यह T square के साथ 2 है जब तक 2 रहेगा तब तक हम कुछ करने ही पहेंगे इसको बाहर निकाल लिए निकाल लिए हमने बाहर तो कितना आ गया यह आ गया DT बटे T square प्लस T by 2 प्लस 1 है ना माइनस का 2 बटा 5 integration DT यह देखे T minus 1 का whole square है T minus 1 का whole square अब यह कितना आ जाएगा यह आ गया माइनस का 1 बटा 10 और यह integration DT अब देखे हमें क्या करना इसको complete square बनाना है इसको complete square बनाने को मतलब क्या हुआ कि यह तो हो गया T square प्लस इसे लिखते 2 into 2 into है ना फिर T T है तो T रहने देते 1 by 4 कल ले तभी तो होगा कटेगी 2 बचेगी लब एक बटे 4 का square जोडा जाए एक बटे 4 का square घटाया जाए इसमें क्या किया जाए एक बटे 4 का square जोडा जाए और एक बटे 4 का square घटाया जा चलिए जोड देते हैं घटा देते हैं क्यों हो जाएगा DT DT बटे T square प्लफ T by 2 प्लफ एक बटे 4 का मतलब हुआ एक बटे 16 प्लस एक और माइनस का एक बटे 16 दोलों काम करेंगे जोडेंगे भी और घटाएंगे भी घटा दिया अच्छा ये माइनस का हो गया दो बटा 5 इंटिग्रेशन अब देखें यहाँ पे ये T माइनस 1 है चुपचाप इसको अगर हम मालो Y माल ले उपर जाएगा Y की पावर माइनस 2 हो जाएगा और इसका डिफरेंसेशन जब होगा तो माइनस 2 प्लस 1 यनिकी एक पावर निगेटिव बचेगी उपर नीचे आ जाएगी वो तो कितना जाएगा यह जाएगा 1 अपान में T माइनस का 1 है ना 1 अपान में T माइनस का 1 आ गया अच्छा और 1 देखेगा और T माइनस का कितना जाएगा यह माइनस का 2 प्लस 1 होगा तो यह माइनस इसको प्लस कर देगा है ना भाई जिसे प्लस कर दिया इसने ठिक है चलिए अब देखेगा इसे यह हो जाएगा माइनस का 1 बटा 10 इंटिग्रेशन DT बटा देखे यह हो जाएगा हमारा कितना भाई एक बटे सोला न यह तो बन जाएगा हमारा T प्लस एक बटे चार है ना का होली स्कोयर और देखे वन माइनस एक बटे अंडर रूट यह कटेगा तो पंदरा बटे सोला बचेंगे और पंदरा बटे सोला को हम लिखेंगे कितना अंडर रूट पंदरा बटा चार का स्कोयर है ना प्लस कितना हो जाएगा यह दो बटे पांच है ना वन वाई यह टैन एकस वाई टू माइनस का वन हो जाएगा है ना डिवाइड में ठीक है बस इसे समझना है यहाँ पर हमारे पास एफेक्स आ चुका है एफेक्स आ चुका है एफेक्स मैच कर रहा है कई में मैच कर रहा है एफेक्स कई मैच कर रहा है इसमें और इसमें दोनों मैच कर रहा है एफेक्स दो बटे तीन चलिए अब देखें यहां पे FX मैच कर रहा है न B 10 inverse अच्छा अभी देखते हैं FX अभी यहां नहीं मैच कर रहा है 10 inverse वाला नहीं है यह वाला है यहां पे है A, A का मान मैच कर रहा है अब A का मान मैच करोगे तो 2 बटे 5 आ रहा है 2 बटे 5 यहां भी आ रहा है है ना दो जगा रहा है ठीक है देखते हैं इसे पूरा कैलकुलेट करते हैं फिर इसके बाद बाच्ची सुरू होती है चले अब भाई यहां पे माइनस का वन दिया गया है ना कितना यह तो हो गया हमारा माइनस का वन बाई टेन अब देखे एक बटे अंडर रूट पंदरा बटा चार है ना वन बाई यह हो गया अच्छा टैन इनवर्स एक्स एक्स देखों लिखा हुआ टी प्लस वन बाई फोर मैं इसे लिखना चाहता हूँ क्या फोर टी प्लस वन बाई फोर बाई ए यानि कि अंडर रूट पंदरा बटा चार ठीक है आगे वाला हमने लिख रहे है वहाँ से हम सिर्फ एक अमान हमको मिल चुका दो बटे पांच है ठीक है चलिए यह हो जाएगा भाई काट लेंगे इसको तो यह कटेगा तो यह दो बचेगा और यह कटेगा तो पांच बचेगा और यह दो उपर पहुँच जाएगा माइनस का दो बटे पांच अंडर रूट पंदरा और यह टैन इन्वर्स देखोई चार से चार कर जाएगा और जहाँ पे टी है वहाँ पे टैन एकस बाई टू रखना है और बी क्या है बी का माण यह है माइनस का दो बटे पांच अंडर रूट पंदरा है और एफ एकस का माण दिया गया है कितना फोर टैन एकस बाई टू प्लेस वन बटे अंडर रूट पंदरा है तो मुझे लग रहा कोई दिक्कत नहीं होगी समझ में आ गया होगा एकदम क्लियर ठीक है चलिएगा तो टेस में कौन सा आप्षन सही था टेस में C वाला आप्षन सही था उपर सोलूसन एक बार और आपको दिखा देते हैं है ना यह क्लियर था ठीक है चलिएगा आगे बढ़ेंगे next question देखेंगे integration integration करना हमें किसका modulus x का अब प्रस्ट में हमसे बता दिया गया कि x is less than 1 देखो less than 1 पे क्या होता है minus x होता है कब less than 0 होता है और x कब होता है जब x greater than 0 होता है तो हमें यह वाली condition में लेना है यानि कि modulus की value आजाएगी वो कितना आजाएगी minus x dx कितना हो जाएगा यह minus x square by 2 plus c कौन सब्सक्राइगा बीव option correct हो जाएगा चलेगा question 25 question 25 में greatest integer function दिया गया है greatest integer function दिया गया है हमें करना क्या है greatest integer function दिया गया है अच्छा आप देखेगा यहाँ पर आपको हम बता दे कि limit दी गई है यह x है है ना इसकी limit क्या दी गई है 0 से 1.5 x square की देख लीजी कितनी आ जाएगी भाई x square की यह तो 0 ही रहेगी अब 15 225 होता है तो यह नहीं कि 2.25 अच्छा इन दोनों के बीच में देखना है हमें कि कितने इंटीजर होंगे इनके बीच में देखो कितने इंटीजर होंगे एक तो हो जाएगा 0 के बाद इंटीजर 1 हो जाएगा 1 के बाद 2 हो जाएगा यह तो value रही x square की है ना यह किसकी value रही x square की अब हमें क्या करना है यह इसमें root ले लो भाई, x के लिए क्या हो जागा, यह 1 हो जाएगा, और यह root 2 हो जाएगा, है ना, और वो 1.5 है ही या लेडी, तो इस limit को हम तोड़ेगे, 0 से कितना दिया गया है, 1.5, और यह दिया गया है, x square, और यह दिया गया है, dx, तो limit कहा होगा, जब हमारा function कहां प चोटा वाला, चोटा कौन सा है, चोटा integer कौन सा, 0, तो यह 0 dx हो जाएगा, ठीक है, प्लस, फिर limit कहां से कहां जा रही है, 0, और सोरी, 1 से 2, 1 से root 2, 1 से root 2 में कौन है, x से 2 है ना, चोटा वाला आ जाएगा, 1 dx, प्लस, फिर कहां जा रही है, लिमिट, अंडर रूट 2 से 1.5 अंडर रूट 2 से 1.5 जा रही है, इसमें कौन सा जाएगा, इन दोनों चोटा कौन है, 2 है ना, 2, तो यह जाएगा, 2 dx, चलिएगा, यह तो 0 ही हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा, x हो जाएगा, इसका, और यह कितना हो जाएगा, भाई, यह root 2 और यह 1 है, प्लस, और को कर लो बाहर, और यह भी हो जाएगा, x और यह हो जाएगा, 1.5 और यह हो जाएगा, root 2, तो इह कितना हो जाएगा, भाई, मैंणिस अंडर्रूट देखो कौन सब्सक्राइब पूच्छे ना थिक से यह जाएगा बी उप्वन क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा को देर से बनो कि लेकिन बनो ज़रूर क्योंकि लोग वक्त के साथ थैरियत नहीं हैसियत पूछते हैं question number 26 देखें क्या कह रहा है क्या यदि f such that r to r हाना तथा g such that r tensed r यह क्या है continuous function यानि कि सतत्फलन तब integration limit minus pi y2 fx plus f minus x और gx minus g minus x इसका मान निकालना है देखें हमें सबसे पहले क्या करना है check यह करना है कि यह even function या odd function या насam Casam form faut function have our we são होता है है, माइनस X, अगर जो constant है, हमारा same same आ जाए, तो क्या हो जाएगा, सम फलन हो जाएगा, लेकिन अगर function माइनस दे दे, और उसके बाद का function same हो, तो क्या होता है, function हमारा विसम होता है, चलिएगा, यहाँ पर करते हैं, यहाँ पर x को हम रिप्लेस कर रहे हैं, हमने capital x को इससे लेट कर लिया capital x, ठीक है अपने समान लिया है, capital x बराबर, अब हम इसे निकाल रहे हैं यह निकालेंगे, तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, f minus का x x plus, यह f plus x हो जाएगा, है ना, चलिएगा, और यह कितना हो जाएगा, यह g minus का x हो जाएगा, और यह minus हो जाएगा, g plus x हो जाएगा, थोड़ा से maintain करेंगे, यह हो जाएगा, अब देखेगा, यह हो जाएगा, अब देख रहे हैं से поним हो जाएगा, अब देख रहे हम यह सेम सेम मिल गया है जो हमें उपर दिया गया था यहनि कि हमें इसे क्या लिखें कि माइनस का fx माइनस का fx आप देखो f-x जो था हमने fx की जगह पर जब माइनस x रोख प्रक्खा था तो fx तो आ गया लेकिन माइनस निकाल दिया जब भी ऐसी situation आएगी तो यह हमारा कैसा फलन होगा यह odd function होगा कैसा function होगा odd function होगा और fx एक odd function अगर होता है तो उसका जो integration होगा integration of fx capital f लिया गया है माइनस का a से a integration of fx dx वो क्या होता है 0 होता है इसका integration क्या होगा? 0 होगा क्यों होगा? क्यों क्यों होगा? क्योंकि यह एक विशम फलन है कैसा है? विशम फलन है 0 से minus pi by 2 और यह plus pi by 2 minus pi by 2 से plus pi by 2 और यह कितना capital fx है और dx तो यह odd function है यह क्या है? odd function हमने इसे पूरे गले लिए यह पूरे को लिखने क्यों रोत नहीं है कितना हो जाएगा इसकी वैलू जीरो हो जाएगी क्योंकि एफेक्स क्या है एक और फंसर फंसर हो जाएगा यहां पर डी ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा चलिएगा नेक्स देखिएंगे डी क्वश्न वान प्ल्टी शेवन में क्या करा एक टैन दिया गया है हमें एक काम चाहेंगे कि हम चाहरें हैं यह मंगर मालों गरी है और यह एन प्लस-टू है दो रखोगे तो यह आ जाएगा इनकी जब्लस एटू प्लस फोर आ जाएगा वैसे आगे वाले term भी आ जाएंगे, मतलब कि हमें an चाहिए और an प्लस 12, an प्लस 2 चाहिए, दोनों को ले लेते हैं, दोनों को जोड़ लेते हैं, an और an प्लस 2 is equal to, तो integration limit हमारी 0 से πाई बाई 4 है, 0 से πाई बाई 4 है, अगर हम यहां पे n प्लस 2 रखेंगे, तो कितना हो दोनों देखो, 10 की पावर, इसमें भी यह संवेख़, दोनों को लेते हैं 10 की पावर, एन, एक्स कोवन ले लिया, तो ऊपर वाले में कितना बचेएगा, 1 बचेगा, प्लस नीचे वाले कितना बचेगा 10 square x बचेगा यह 2 वाली जो पावर है square में चली जाएगा और यह कितना हो जाएगा यह dx हो जाएगा चलीएगा इसके बाद यह दिया गया हमें 0 से पाई बाई 4 है ना 10 x 10 x की इसे हम लिख सकते हैं 10 x की पावर में इन है ना और इससे क्या लिखेंगे यह लिख गया sec square x 1 plus 10 square x के बराबर होता है sec square x के बराबर होता है अब यहां पर हम लोग लेट कर लेंगे ना मान लेंगे मानेंगे क्या मानना है हमें 10 x is equal to t और 10 x differentiate करोगे तो sec square x dx is equal to dt हो जाएगा चलेगा अब लिमिट भी चेंज हो जाएगी देखो यहां पर लिमिट के लिए क्या करोगे लोवर लिमिट के लिए क्या करोगे भाई x value 0 रखोगे तो 10 0 की value 0 होती तो यह t हो जाएगी है ना अपर लिमिट के लिए क्या करोगे अपर लिमिट के लिए क्या करोगे अपर लिमिट के लिए क्या करेंगे भाई 5y4 रखेंगे 10 5y4 की value कितनी होती 1 होती है ना तो t us लो और हो जाएगा अब यह बन जाएगा टी की पावर में कितना एंब्लसथुप ब somos और इंट्रीरेशव लेमिन जीरो से रख दिया हमने अब क्या करो limit apply कर दीजे limit apply करेंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा देखो 1 की power आ जाएगा n प्लस 1 तो 1 ही रहेगा 1 by n प्लस 1 माइनस का 0 यह यह आ गया 1 by n प्लस 1 अब हमें क्या करना है इस प्रस्ट को tackle करना है आगे करना देखो यहाँ पे यह आ चुका है हमारे पास क्या आया यह आ गया a n प्लस a n प्लस 2 की value a n प्लस 2 की value आ गई अब आप यह न प्लस2 और न बराबर 2 रख दीजे जब भी आप यहाँ पे a n यह नि की जग़ा पे 2 a 2 प्लस a 4 हो जायएगा और यह कितना हो जाएगा भाई एक बटा तीन आ जाएगा है ना इसी तरह क्या करना है हमें तीन रख दो यहाँ पे अब देखो अगला वाला क्या है तीन रख दो तो यह हो जाएगा A3 प्लस A5 is equal to 3 रखो कि तो एक बटा 4 आ जाएगा अब आगे क्या है 4 रख नवा रख रहा है इनकी जगह पे आप 4 रख दो A4 प्लस A6 is equal to आ जाएगा एक बटे 5 प्लस एक सोरी 4 रखना ना तो 4 प्लस एक कितना हो जाएगा एक बटे 5 अब देखो तीनों टम्स आ चुके हैं सब पूच रहा है कि एक बटे 3 रख बटे बटे 5 शमांतर में होने का प्रिश्णी नहीं उठता क्योंकि यह बटे गटा थे नहीं तो तो आपसी कि-स लग नहीं रही है एच्पी का हम्टिक कर देते लेकिन अगर यह ना दीयब अबροब सथ तो चले का हम करके देख लेते हैं क्या है है अम देखते हैं इन कंडिशन में यहां पर रख कर लेते हैं है कितनाल इस कितना भाइं बीच वाले ट्म एग चार है बराबर टू एबीग्य और टीन गुड़े ड्रतट कूंडशक और और हुआत हो जाएगा ह ayud फिसल्टेने तरह जाएं काट देन फंद्रा करें आख माघ दिख्वह इ excitement yeah eyes यह दिखा रहा है कि यह एक हार्मोनिक प्रोग्रेशन है कौन सो अप्षन सही हो जाएगा यहां पर शी आप्षन करेक्ट हो जाएगा चलेगा आगे चलेंगे प्रश्टे, 28 प्रश्ट संक्या, 28 कहे रहा है कि लिमिट दी गई है हमें क्या दिया गया है लिमिट दी गई है लिमिट अट्राइश ट्राइट सिग्मा R is equal to 1 2 N 1 by N E की power R by N ऐसी situation में जब भी हमें कोई प्रश्ण दिया जाता है तो क्या करते हैं R by N को T माल लेते हैं कुछ भी माल लो X माल लिए फिर क्या करिए X के respect में से differentiate कर दीजे 1 by N constant होके बाहर हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा यह हो जाएगा DR इसकोल टू यह कितना हो जाएगा भाई यह DX हो जाएगा ठीक है चलेगा है आप पूट अप करते हैं आप देखो limit भी change करना होगा R is equal to 1 है ना lower limit कितनी हो जाएगी R is equal to 1 है देखेगा R is equal to 1 है जब R is equal to 1 हो जाएगा तो देखो lower limit के लिए क्या करना पड़ेगा R is equal to 1 तो कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा 1 by N is equal to X और 1 by N N कहां तक tends कर रहा है infinite तक 1 by infinite is equal to X यानि कि X is equal to कितना हो जाएगा 0 यानि कि हमारी जो limit बन गई वो कितनी बन गई 0 बन गई तो R बराबर N के लिए हो जाएगा N वाटा N is equal to X कट जाएगा यानि कितना जाएगा 1 आ जाएगा X is equal to कितना जाएगा 1 0 से 1 बन गई अच्छा समयशन जो होता है integration में convert हो जाता है 1 by N 1 by N dx जो होगा हमारा वो किसमे हो जाएगा वाटा जाएगाrent 1 by Dr किसमे वर up convert हो जाएगा DT में इसे कितना हो जाएगा DT में और e की power यह X हो जाएगा e की power x dx यह कितना हो जाएगा e की power x का integration क्या होता है e की power x होता है कितना हो जाएगा e की power one minus e की power zero e कावर one की value e m- से कितना हो जाएगा 0 यानि कि e-1 कौन सा ओप्षन से ही हो जाएगा विव ऑप्षन करेट हो जाएगा यहाँ पर चलेगे कोश्चन नमर 29 देखते हैं कोश्चन नमर 29 हमें क्या करना है x is equal to 2a दिया है अच्छा x is equal to 2 में देखते हैं यहां से एक x की value और निकल जाए x is equal to 2a रख़ दो यहां पर यह कितना हो जाएगा y² और यह कितना हो जाएगा 2a-x is equal to x¥ है ना जहां पर x वहां पर कितना रखना है 2a तो देखो 2a 2a कर जाएंगे दोनों 0 आजाएगा 0 बराबर X³ आ जाएगा निक एक्स बराबर कितना आजाएगा 0 आजयेगा मतलब कि हम area एक उन्टू क्या होता बवाई limit जो हमती है limit कहां से है हमारे पास 0 से 2A 0 से 2A और ये हो जाएगा Y DX य्मोरी जेएगी 0 से 2A यहाँ यहाँ पर यह चाल दिया गया है Y निकालना होगा तो क्या होगा? route लेना पड़ेगा है ना यहां से देख लो y कितना आ जाएगा y is equal to आ जाएगा x cube बटे में 2a-x सभी का root है ना root उपर वाले का root लेंगे तो कितना आ जाएगा x cube आ जाएगा उपर वाले का हम जब root लेंगे तो x cube आ जाएगा देखिएगा यह root ना लेना हो तो अभी ऐसा ही रहने दीजिए है ना यह 2a-x cube है यह हो जाएगा root में x cube बटा में हो जाएगा 2a-x है ना अब देखो उपर वाले नीचे से root अगर हटाना तो हमें x की जगह पे कुछ ऐसी संख्या लेनी पड़ेगी ऐसा लेना पड़ेगा ज 2a common निकल जाए हम चाहते हैं वह मिले लिया फिर यह 2a common निकलेगा तो one minus हमें sin square theta cos square theta मिल जाए तो हम यहाँ पे ले रहे है sin square theta sin square theta इसे differentiate करो यह कितना हो जाएगा भाई यह dx is equal to हो जाएगा 2a into 2 sin theta sin theta function up function होगा उसे फिर से होगा cos theta हो जाएगा और यह d theta हो जाएगा यानि हम dx की जगह पर रखेंगे क्या 4a sin theta cos theta रख लीजिए भाई यहाँ पर यह हो जाएगा limit change कर देंगे जब यह 0 रखोगे x की value यह cut जाएगा theta भी 0 आ जाएगा theta भी का जाएगे 0 जब 2a रखोगे तो कितना आ जाएगा यह 1 बराबर हो जाएगा 1 बराबर हो जाएगा sin square theta 2s 2a cancel होगा तो 1 बराबर sin square theta sin square theta बराबर 1 यानि थीटा बराबर 90 ends कहां तक बन गया भाई यह 0 से 5y2 बन गया और root लगा हुआ है x cube है ना root लगा हुआ है x cube चलो root रहने देते हैं कोई दिक्कत नहीं यह कितना हो जाएगा 2a 8a cube हो जाएगा 8a cube और यह कितना हो जाएगा x का cube होगा तो इसका जब cube होगा तो यह हो जाएगा sin 6 theta है ना 2a sin square theta यह हो गया root रूट के अंदर ही है divided by 2a 2a common ले लेंगे तो 1-sin square theta 1-sin square theta किसके बराबर हो जाएगा भाई वह cos square theta के बराबर हो जाएगा एक काम करेंगे अब एक से एक एक आट देंगे उपर वाले से दो चो को 8 हो जाएगा यह 4 हो जाएगा उपर ना 4 को ले लिए common और यह जाएगा 0 से पाइब आई टू जीरो से पाइब आई टू देखो sign की पावर कितना है सिक्स थीटा है तो बाहर निकल की कितना आगे अब यहाँ पर देखो power 3 थी दो बची यानि A square बचा A square का क्या होगा ए निकाल आएगा है ना A square के निकाल आएगा और यहां से साइन क्यूब थीटा निकल आएगा हमने अभी वैलू रखी नहीं यह ना कितना है फोर ए फोर ए साइन थीटा पॉस थीटा डी थीटा है ना अच्छा फोर ए साइन थीटा था एक यह निकल आया तो यह फोर कितना हो गया फोर ए साइन थीटा तो यह था और एक यहां से फोर यह था 4 अंदर था 4 तो बहुत दो ही निकलेगा है ना 4 को वरकमल कितना होगा बाहर के लिए दो आएगा 2 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 4A है ना इंटो में कितना हो गया 4A शाइन थीटा कॉस थीटा डी थीटा डिवाइड़ बाई रूट से हटेगा तो सिर्फ कॉस थीटा निकल गया आएगा कॉस थीटा से कॉस थीटा को कैंसिल आउट कर दिजे चार दुनी आठ ए स्कोयर को आप बाहर निकाल लीजिए चार दुनी आठ ए स्कोयर जीरो से पाई बाई टू अब देखो साइन थीटा ये किये है एक साइन थीटा ये है ये बन जाएगा शाइन की पावर फोर थीटा डी थीटा अब क्या करेंगे हमें इसे हल करना है देखे अब आपको बता दें कि लिमिट कितनी जीरो से पाई बाई टू पाई बाई टू शाइन गामा फंसन हमने पड़ा था साइन एम थीटा और कॉश एन थीटा डी थीटा ये होता था आमारे पास गामा N प्लस वन बटे दो और गामा N प्लस वन बटे दो डिवैड़ेड बाई 2 गामा N प्लस N प्लस 2 बाई 2 ये फ़र्मूला होता था अब देखें कि यहां पर साइन के पाउर फोर थीटा कॉस वालू अलट हम नहीं है और यह साइं M की जगह पर 4 रख दें और यहां पर 0 रख दें तो 0 हो जाएगा थीटा is equal to रखो भाई M की जगह पर क्या रखना हमें M की जगह पर रखना 4 प्लस एक बटा 2 और यह हो जाएगा एक बटा 2 बचेगा सिर्फ है ना एक बटा 2 बचेगा divided by यह जाएगा 2 इंटू गामा 4 प्लस 0 प्लस 2 बटा 2 है ना अब देखो यह 5 बटे 2 है 5 बटे 2 को अब आपको लिखना क्या है 5 बटे 2 को एक बात बता दें आपको जो gamma n प्लस 1 होता है वो होता है n gamma n है न, m गान नम gamma n और gamma 1 बटे 2 की value होती है root pi है न, और, एक बात और ध्यान रखेंगे gamma n जो होता है gamma n जो होता है वो equal होता है किसके n minus 1 factorial के n minus 1 factorial के equal होता देखेगा, ये कितना हो जाएगा इसे हम लिखेंगे 5 बटे 2 है 5 बटे 2 को हम क्या लिखेंगे, 3 बटे 2 प्लस 1, तो कितना जाएगा 3 बटे 2, gamma 3 बटे 2 फिर से gamma 3 बटे 2 को फिर से लिख दीजिएगा वो कितना लिखेंगे, 1 बटे 2 1 बटे 2 प्लस 1 तो कितना हो जाएगा, 1 बटे 2 एक बटे दो और गामा कितना आ जाएगा एक बटे दो है ना और एक गामा एक बटे दो पहले से है नीचे कितना हो जाएगा भाई ये टू इंटू में है ये टू किस में इंटू में है अच्छा ये टू इंटू में है तो चार दो छे हो जाएंगे छे बटे दो तीन आ जाएगा ऊपर दो गुडे दो एना ऊपर कितना आ जाएगा उपर आजाए गवाइख रुट पाई रूट पाई मिला के कितना हो जाएगा पाई है ना आफ क्या करो हो रख देखेगा यहां यह कितना दिया गया भाई यह दिया गया है 8, A square और इसकी value कितनी आ गई 3, 16, Pi, 8, 16, यह आ जाएगा 3, 2, A square, Pi, 3, 2, A square, Pi, कौन सा आफफन सही है यह है 3, Pi, A square, Pi, 2, कौन सा आफफन सही हो जाएगा भाई यहां पे view option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा area कितना आएगा तीन बटे दो square pi चले आगे चलेंगे question number 30 question number 30 में क्या कह रहा है कि x is equal to 0 और x is equal to 4 के मद घिरा चाप को x अच्छे के परिता घुमाने पर किसके परिता घुमा रहा है एक सच्छे के तो हमें निकालना है यहां पर value है ना कि value क्या होगा आयतन क्या होगा देखिएगा आयतन is equal to क्या होता है पाई limit जो होगी हमारी limit कहां से 0 से 4 दी गई है और y square dx कितना होता है y square dx होता है चलिएगा पाई को चुप चाप रहने दीजिए y square की value कितनी हो जाएगी यहां पर देखो चाप जो दिया गया है जो आर्क दिया गया है y square निकालेंगे तो 1 प्लस x square आएगा integration 0 to 4 है ना 1 प्लस में कितना x square और यह dx इंटीग्रेट कर दीजिए इंटीग्रेट करेंगे तो यह x हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा x cube y3 हो जाएगा limit apply कर दीजिए 4 बटा चार जीरो से 4 है ना कितनी हो जाएगी चार रखोगे तो यह जाएगा चार प्लस चर्चुक 1664 बटा तीन बाकी तो आगे जीरो आ जाएगा ठीक है तो अब ले लिजिए इन दोनों में लेंगे तो कितना हो जाएगा बारा चौसट और बारा कितने हो जाएगे चार पाई को तो हम भूली गए थे चलो पाई को इंटू में रखो यह पाई है ना इंटू में पाई को यहां रख लो कोई दिक्क्त नहीं तो कितना हो जाएगा यही ए वैलूम कितना आ गया च्यातर बटा तीन पाई कौन साफ़एगा बाई डी ऑप्सन यहां पे question number 31 देखेंगे question number 31 में क्या कहा रहा है d square y dx2 plus 3 d y dx का holy square is equal to x square log d square y dx2 अब आपको हम बता दी कि यहाँ पर हमसे पूछा क्या गया है ordered है ना order जो भी होता है वो हमेशा क्या होता होता है यहीं कि हम यह कह सकते हैं order यहीं की कोट ठीक ओर ऑडर यहीं की कोट कि ओडर ओल्वेज हैना ओल्वेज है डिफाइन इन डिफ्रेंशियल एक्क्वेशन हैना किसी भी डिफ्रेंशियल होता है मारे पास डीके और लेकिन अगर बात आती है किसकी डिटी डिफाइन भी हो सकती agreeing होसठी है नहीं हो सकती है डिफ्रेंश कि होता है जो सबत्सक्रेंशियलन को हम सब्सक्राइब है तो डिग्री टू हो जाएगा और टू हो जाएगा अब देखेगा यानि कि यहां पर जो हो गया हमारे पास ऑर्डर कितना हो गया कि ऑडर कितना हो गया ऑडर यहां पर टू हो जाएगा है ना कि ऑडर कितना हो गया टू हो गया बट अगर माली जे question हम से पूछ ता degree है ना कि degree क्या होती अब देखें कि degree के अगर बात करें तो यहां पर log आया हुआ है log या कोई trigonometric function आएगा किस के साथ हमारे ऑकलेज गुडांग के साथ हमारे differential coefficient के साथ अगर आएगा इस तरह से है ना देखो log के अंदर है काउंड d square y dx2 है ना तो नंबर के रोप में है यहां पे अगर sign के साथ भी आएग में sign के साथ angle में आ जाए तो यहां पर डिग्री होगी वो not defined होगी डिग्री of ild नहीं की जा सकती के i को पर explainς, नहीं Vergleich that नहीं की जा सकती लेकिन order जो होगा हमेशा ओर्डर जो होगा वो हमेशा और और कितना हो जाएगा हाइस derivative कौन सा है लाई सेकंड डरिवेटिव है तो तू हो जाएगा कितना हो जाएगा और तू हो जाएगा और y'dx dx is equal to y Plus 3 नए अब हम įे चाहरे हैं कि y वाले टम्स एक तरफ कर लिये जाए और x वाले टम्स एक तरफ कर लिये जाए 1 Part 2 is equal to x और ये क्या है इधर dx हो जाएगा अब दोनों तरफ integration ले वाले वाले अन गड़़ा ले वाले यक moc log y plus 3 is equal to 1 upon 2 को बाहर रखेंगे और यह कितना हो जाए कि 1 by x का integration कितना होता है log x होता है है ना plus जब भी log वाले terms आए थो हमें c एड़ कर लेना है ठीक है चलेगा log c एड़ करेंगे ना वैसे तो constant एड़ ही करते हैं तो constant जगह पर log वाला ही एड़ करना ठीक y plus 3 is equal to यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा log एक बटे तो है यहां power में चला जाएगा root x बन जाएगा plus log c है ना इसके बाद देखेंगे यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा log में y plus 3 is equal to यह हो जाएगा log root x c log root x into c है ना देखेंगा दोनों तरफ log अब हट जाएगा देखो दोनों तरफ log हट जाएगा तो कितना जाएगा y plus 3 is equal to root x into c अब दोनों तरफ आप work कर दीजिए जिससे की root हट जाए है ना यह हो जाएगा y plus 3 का square is equal to c square x y plus 3 देखो यही बन गया हमारा क्या y square is equal to 4ax के टाइप का और यह किसका समीकरण होता है यहाँ एक होता है पर वाले क्या होता है यहाँ पर वाले होता है यहाँ पैरा बोला होता है क्वेस्टन से हो जाएगा c option correct हो जाएगा चलेगा question number 32 देखेंगे 33 देखेंगे तो 33 जो है वो भी कुछ इसी टाइप का है हमें क्या करना है वही separate करना है एक एक तरफ वाले एक तरफ य वाले एक तरफ पांकी जो होगा देखा जाएगा चलेगा शुरुआत करते हैं यह कितना दिया गया है यह दिया गया है tan y into कितना sk e square x dx is equal to minus में आएगा और यह हो जाएगा tan x यह हो जाएगा श करना हमें के क्वाइ य वाले को एक तरफ रखना है दोत यह confirmed बेदा कर रह गे देखािव्य इधर-श्टन यह तोितना जाएगा यह यह हो जाएगा सेट स्क्वाइर डी X divided by tan Y, सूरी-tan X, वह उधर वाले को लाना है osis is equal to minus, सेट स्क्वाइर डी Y divided by tan Y हमें क्या करना, अब both side integration कर लेना है, दोनों side क्या करना है integration कर लेना है, दोनो side integration करेंगे देखो याँ पे अगर हम 10 X को T मानने ही तो से कि स्क्वार डीके साथ चला जाएगा यानी क्या आ जाएगा integration dt बटे T 1 बाइ T का integration क्या होता लोग T हैना तो यह कितना बन जाएगा यह बन जायगा लोग 10X लोग 10X is equal to minus यह कितना बन जाएगा भाई यह बन जाएगा लोग में टैन वाई टैन वाई और यह बन जाएगा मैंने क्या बताया कि जब भी लोग आएगा तो आपको लोग से करना है दोनों को एक तرف ले LO ag clock-K ओड़ कोई दिखकत नहीं कि देखर यहां पर टन एक्स हो जाए गा और माइनस में आ जाएगा इधर लोग में य हो जाएगा है ना इसुकोल टू कितना हो जाएगा लोग के हो जाएगा देखर आप तरह लौ On G M प्लस लौग M क्या होता हूफ कि यह थे लौग M M होता है हैं न क्या होता हूफ यह लौग M M होता है तो लौग M M में कितना आजा जाएगा यह आ जाएगा टैन X इंटो टैन Y is equal to log K होगा क्या इसे हटा देंगे लोग से लोग हट जाएंगे, कितना पर जाएगा यह, tan x into tan y is equal to k, है न, tan x into tan y is equal to k, देख लेते हैं, उपर कौन सा उप्षन सही है, तो यहां पर हम देख रहे हैं कि option number जो d है, वो tan x into tan y is equal to k है, यानि कि कौन सा उप्षन सही हो जाएगा, d option इस प्रश्ण में सही हो जाएगा, 34 में हमें पता करवाना है कि कह रहा है कि अगर इसका integration factor यह दिया गया, e की power integration p dx, तो p का मान क्या होगा, यह पता करवाना है, चलिएगा पहले इसे हम इस form में convert करते हैं, किस form में, d dx of y plus p y is equal to q, इस form में इसे हम convert करते हैं, जब यह इस form में convert हो जाएगा, तब आगे इसे हम बातचीत करेंगे, देखेगा, मतलब कि हमें क्या चाहिए, dy चाहिए, इधर बाकी सारा उधर भेजना है, तो देखेगा, इसे फिरहाल अभी यही रहने दीजिए, x, 1 minus x square, यह हो जाएगा, dy is equal to minus, minus में, यह कितना हो जाएगा, 2 x square y, minus का y, minus का x cube, और यह हो जाएगा, dx, अच्छा, dx को यहां ले आओ, यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, dy dx is equal to, हम चाहा रहे हैं कि इन दोनों terms में y common ले लिया जाए, है ना, minus को चुपचाप, एजटिज रहने दिया जाए, तो हमने y common लिया, तो यहां कितना बचेगा, यह बचेगा, 2 x square minus का 1 y, और इस minus का multiply, इसके साथ भी होगा, अगर question ने हमसे क्या पूछा होता, क्यूँ पूछा होता, तो क्यूँ तो यह वाला हो जाता, और यह plus में उधर जाएगा, देखो, अगर इसे हम convert करेंगे, है ना, तो कितना बन जाएगा, यह बन जाएगा, dy dx plus 2 x square minus 1, बटे में x और into 1 minus x square y, है ना, is equal to में हमारे पास है, ax cube बटे x into 1 minus x square, अब देखेंगे, compare कर लो इसकी, इसकी compare करेंगे, इस से तो देखो, y की जगा पर, y का जो गुडांक है, वही क्या है हमारा, p है, है ना, तो यह, यह पूछा है, p, और यही क्या होता हमारा, जब भी हम i f निकालते हैं, integration factor निकालते हैं, तो क्या लिखते हैं, e की power में integration, py, है ना, py, तो py, और p dx, न, y क्यों लिया जाएगा, न, dx लिया जाता है, y तो सिर्फ एक format की तरह होता है, y, है न, p निकाला जाता हो, उसका integration निकाला जाता हो, p की जगह पर क्या आ जाएगा, यह आ जाएगा, यह नि की, p is equal to कितना हो जाएगा, 2x square minus 1, बटे, x into 1 minus x square, कौन सा option सही हो जाएगा, do option यहाँ पर correct हो जाएगा, चलेगा, question number 35, बहतरीं question, यहाँ पर हमें क्या करना है, निकालना है, differential equation है, इसे क्या करना है, हल करना है, इसे function में convert करना है, देखते हैं, एक काम यह करेंगे, यहाँ पर x है न, divide कर दो, यहाँ पर d y d x, कुधर divide कर दो, तो यह d d x of y is equal to हो जाता है, y plus, यह root हो जाएगा, x square, plus का y square, बटा में x, जाना कितना हो जाएगा बटे में, x हो जाएगा, अब देखें, यहाँ पर हम किसी भी तरह से हटा नहीं सकते, कि सिर्फ में एक में separate कर लें, तो हमें क्या करना होता, y को हटाने के लिए, इस condition में देखो, यहाँ पर, पर इस power यहाँ भी नीचे भी one है, उपर भी one है, ऐसे situation में हम क्या रखते हैं, y is equal to vx रख देते हैं, y is equal to कितना रख देंगे, bx, x के difference, respect में differentiate कर दो, तो dy dx is equal to कितना हो जाएगा, यह v हो जाएगा, और इसका पहले हो जाएगा, फर्स सेकेंड से होगा, प्लस, x इंटू में आ जाएगा, और यह हो जाएगा, dv dx, यानि कि यह बन जाएगा, v plus x dv dx, है न, यानि कि इसकी जगाप है, dy dx जगाप क्या रख सकते हैं, v plus x dv dx is equal to, y की जगाप कितना रखना भाई, यह vx रखना है, plus, यहाँ भी रख देना है, root के अंदर भी, x square plus, कितना हो जाएगा, v square x square, divided by x, है न, कितना हो जाएगा, x ले लो, उपर से common तो हो जाएगा, v plus, v plus कितना आ जाएगा, x common लेंगे, तो यह root के अंदर बचएगा, 1 plus v square, बटे में x, x cancel हो जाएगा, है न, तो आप देखिएगा, यह वाला जो v है, इस वाले v से cancel हो जाएगा, अब बचा क्या हमारे पास, x dv dx, is equal to, यह root में बच जाएगा, हमारे पास, 1 plus v square, अब क्या करें इसे, करना क्या है इसे, v को एक तरफ कर लो, x को एक तरफ कर लो, तियो, dv बचे में आ जाएगा, 1 plus v square, और इधर कितना हो जाएगा, यह dx हो जाएगा, बच म कितना हो जाएगा, v हो जाएगा, अब क्या करो, बोद साइड इसे इंटीग्रेट कर दीजे, बोट साइड इंटीग्रेट कर दिये एंटीग्रेट कर दिये हमने, यह वाला कितना हो जाएगा भہई? यह हो जाएगा, long लॉग कितना वी प्लस रूट वन प्लस वी स्क्वेर और यह कितना हो जाएगा लाग वी और उसी के साथ में एड करना होगा आपको लॉग सी है ना लॉग वी नहीं यहां पर एक्स है यहां पर एक्स है है ना एक्स है तो कितना जाएगा यह लॉग एक्स हो जाएगा लॉग लोग कितना हो जाएगा यह लोग हो जाएगा भाई वी प्लस वी की वैलू रख दो वी रखेंगे तो य बाई एक्स रखेंगे कितना रखेंगे y by x plus root के अंदर भी आ जाएगा कितना आ जाएगा 1 plus y square बट x square x square LCM लोगे x square plus y square बटे में x आ जाएगा है की नहीं x आ गया is equal to log m plus log n यह हो जाएगा log into में आ जाएगे log x c log log हटा दो यह हो जाएगा y plus root में x square plus y square divided by x is equal to x c हो जाएगा log ht x square c हो जाएगा एगा ch y plus root कौन सही हो जाएगा यहाँ पर कितना रहा है यह हमारे पास एंसर आया कितना y plus root x square plus y square is equal to x square c तो कौन सा है भाई y plus root x square plus y square cX square c कौन सही हो जाएगा वी option यहाँपर correct हो जाएगा कि चले पर थाटीस सिक्स में आपको यह दिया गया गया क्या ए और B के बीच में कितने डिगरी की ऐं-गल यह में बताना प्ल 일 ए ի प्लस आफ बी इस गोल टुन तू दिया गया है इस्वांयन से माइनस हम है क्या करना यहीं पर दोनों तरफ आप स्क्वायर कर दीजिए इस्क्वायर करेंगे तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा मॉडूलस एका स्क्वायर प्लस यह हो जाएगा मॉडूलस एका स्क्वायर प्लस यह हो जाएगा मॉडूलस एका स्क्वायर माइनस में हो जाएगा 2 vector A dot vector B A square B square दोनों तरफ से cancel out हो जाएंगे यह कितना हो जाएगा minus को इधर add करेंगे 4 vector A dot vector B is equal to 0 अच्छा तो यह हो जाएगा vector A dot vector B is equal to 0 यह हो जाएगा A B cos theta is equal to 0 है ना तो यह हो जाएगा cos theta is equal to 0 cos theta is equal to 2 हो जाएगा cos 90 का मान होता है 0 theta वरावर कितना हो जाएगा 90 ends यानि कि pi by 2 हो जाएगा 36 में option C क्या हो जाएगा correct हो जाएगा 37 देखेंगे 37 में हमसे कह रहा है कि शदिस दिया गया है I minus 2J plus K का शदिस इस पर प्रछेप ग्याद कीजिए तो आपको हम बता दें यह है हमारा A और यह है B है ना तो शदिश A यानि कि यह vector A का शदिश A का शदिश B पर projection जो होता है यानि कि जो प्रछेप होता है वो होता है जिस पर होगा उसका modulus नीचे आजाएगा बाकी दोरों उपर dot रहेगा है ना A dot B या B dot है कुछ भी रख़ो dot product सब से हम होता है जिस पर projection निकालना होगा उसका modulus से भाग दे देते है देखते हैं यहाँ पर तो कितना है A dot B यानि कि हो जाएगा I minus का है 2J plus का है K dot है dot है 4I minus का 4J plus का 7K divided by इसका modulus है नीचे इसका modulus है 4I minus 4J plus 7K इसका modulus उपर क्या होगा II वाले का multiply हो जागा JJ वाले का multiply हो जागा UK वाले का multiply हो जागा तो II के गुडंक। का multiply करो 4 आ जाएगा minus के 2 और minus के 4 हैं तो plus के 8 गाट हो जाएंगे और यह जाएगा प्लस का साथ डिवाइड़ बाई नीचे कितना आ जाएगा रूट में आ जाएगा शोलह प्लस शोलह हो गया प्लस में 16 हो गया प्लस में 49 हो गया 16 और 32 32 को एक इसे दे दिज्जे 50 हो जाएगा और बचेंग उसके पास आप 385 यहीं إن-की 81 हो गया और क्य versión हो गया यह उन्नीच हो गया नौप 1544 さ रूट भट से लिए ऑपशन हो जाए के तक है जाएगा तिक चलेगा एक समतली है तो लैमड़ा कमांड कामान क्याद कीजिए से औफ контр connects कामाद निकालेंगे अशनी से देखते हैं और संत利 है इसके बाद कई बार सिकम सब्सक्राल", इसके लोग संतली है तो इनके बार हमस्तनीं कर गड equality वेलू बार की लिए फल ऑन पर पर हो जाएगा पहले वाले में यह one हो जाएगा यह two हो जाएगा सब के गुडांक ले लो अगले वाले को देखो इसका गुडांक one है इसका लेंड़ा इसका माइनस one यानि कि one हो जाएगा और यह हो जाएगा लेंड़ा थोड़ा छोटा कर लेते हैं इसे छोटा कर लेते हैं देखेगा इसे हम जब जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा ये हो जाएगा जोड़ दो C1 को C2 जोड़ो तो कितना हो जाएगा ये हो जाएगा लेमडा प्लेस 2 और ये 1 1 0 हो जाएगा ये 0 हो जाएगा और ये हो जाएग यह दिखना ने लेम्डा प्लस टू लेम्डा प्लस टू तो पहले वाले कॉलम से आप लेम्डा प्लस टू को कॉमन लेलो लेम्डा प्लस टू किसके बराबर हो जाएगा जीरो के बराबर हो जाएगा तो लेम्डा पराबर कितना आ जाएगा माइनस का दो आ जाएगा एक दिया गया एक बी दिया गया जब भी प्रश्ण में हमें एक आई सदीस देगा तो एक आई सदीस का जो मॉडूलस होता है वो होता है वन यह वन हो जाएगा फिगर बना लेते हैं प्रश्ण कह रहा है जो जिसी साप से उसी साप से फिगर बना लेते हैं के दूफिक प्रश्न यह कह रहा है कि के रहा से एक सक्षितर गट्राकरो में बना रहा है्ट्र टिस बना रहा है 120 का अच्छा यह विक्टर B है विक्टर B यह 120 का बना रहा है तो 90 हटा दो कितना बचेगा यह नब्बे बचेगा यह निकालना है यह उक्प्लस विक्टर अब्लस विक्टर B एक काम करते है इसका स्क्राइर कर देते हैं पहले पिर रूट निकाल देङ़े तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा modulus A का square plus modulus B का square plus यह हो जाएगा 2 vector A dot vector B है ना इसकी value कितनी हो जाएगी यह 1 हो जाएगी plus यह भी 1 हो जाएगी plus 2 modulus A देखो A dot B कितना हो जाएगा A B cos theta तो A B A B मतलब यह दोनों modulus की बात हो रही cos theta तो cos theta की value कितनी है 90 है दोनों की बीच में गल कितना है 90 degree का है 1 और 1 मिला के कितने हो गए 2 हो गए और देखो cos 90 की value 0 तो पूरा terms 0 हो जाएगा तो 2 प्लस 0 का मतलब क्या हुआ तो है ना अब क्या करो यह अभी गलती मत कर देना क्योंकि option दोनों बैठें वहाँ पे square लगा हुआ है तो यह a plus b modulus की value क्या होगी वर्गमू ले लो root 2 कितनी हो जाएगी root 2 तो कौन सा option से हो जाएगा बी option यहाँ पे correct हो जाएगा चलेगा गया 40 देखो 40 भी एक बहतरीन question है और इसको हम बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही जजबे के साथ ही से हल करेंगे देखेगा हम चाहते हैं कि ABC क्या है वेक्टर ही तो है तो वेक्टर A बराबर आप I रख लो और वेक्टर B बराबर आप J रख लो वेक्टर C बराब पर अगर हमारे पास आएगा आई क्रॉस जे आई क्रॉस जे देखो क्लॉक्वाइज ही चलना है एंटी क्लॉक्वाइज चलना है एंटी क्लॉक्वाइज आई जे किसके बराबर होगा के के और जे क्रॉस के आई के बराबर उसके आगे बराबर हो जाएगा और के क्रॉस आ रहा है हम इधर आना पड़ रहा हमको एंटे अगर हमें क्लॉक वाई अगर जाएंगे तो हमें माइनस के हो जाएगा यह किसके बराबर हो जाएगा आई क्रॉस यह क्रॉस आई यह क्या है जे जे होना चाहिए अगर आगया जे क्रॉस आई होता जे क्रॉस आई होता तो क्या ह का माइनस आ जाएगा तुरंट ठीक है यह बात हमें ध्यान रखनी है और यहां पर रखना शुरू कर दीजिए अब आप अब देखिए कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा एक ही जगप हम रख रहे हैं आई अच्छा आप देखो जे क्रॉस के पहले जे का गुला करेंगे के साथ जे क्रॉस के क्या हो जाएगा यह तो इसकी कोई दिक्कत नहीं फिर देखो यह यहांप यह माइनस का आ है है ना तो यह कितना हो जाएगा प्लस का के हो जाएगा क्या हो जाएगा प्लस का के देखो जे क्रॉस आई आएगा जे क्रॉस आई किसके बराबर है माइनस के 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 वहां माइनस पहले से तो प्लस का के बन जाएगा अब आजाओ के क्रोश के अकर सेम हो कोई किसी बिकरोस सेमे यह जाय तो वह 0 लेकिन डाट के उतान होता है एना आइको प्ररोच मेरे प्रेसल जीरो के को सकतों any का路 निकाल दीजिए देखो I के I से multiply होगा 1 होगा J का J के गुडांक से multiply हो जाएगा minus के 1 हो जाएगा दोनों cancel हो जाएगे कितना आजाएगा 0 आजाएगा कौन साफ़वन सही हो जाएगा A option correct हो जाएगा 0 आजाएगा अब वैसे भी कर सकते हो ABC से भी कर सकते हो कर रहा है कि यह संरेक हो तो lambda का मान ग्याद कीजिए अब देखो यह संरेक हैं तो इनके भी determinant के जो value होगी ना वो क्या होगी 0 होगी संरेक है तो बिल्कुल 0 होगी देखेगा रख लेते हैं भाई बहुत ही determinant का question देखो कहां कहां से उड़ जाता है एरिया का आ गया यह 2 हो गया यह 3 हो गया अच्छा अगले वाले में देखो आई जे के गुडांक रखो lambda 4 और 7 अगले वाले में minus का 3 minus का 2 minus के 5 अब इसे क्या करना हमें open कर देना यह संरेक हैं तो equal to 0 होगा है ना तो कितना हो जाएगा यह 1 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा यह छूड़ जाएगा minus का 20 minus का 20 plus का 14 है ना minus का 20 plus का 14 कितना हो जाएगा minus का 6 हो जाएगा minus का 2 into यह छूड़ जाएगा minus का 5 lambda minus का 5 lambda इसे लिखना पड़ेगा plus 21 minus का 5 lambda plus का कितना हो जाएगा 21 अगला वाला देखो इसे रखेंगे फ्लस का 3 ये छोड़ जाएगा ये छोड़ जाएगा माइनस 2 लेमडा फ्लस 12 माइनस का 2 लेमडा फ्लस 12 is equal to 0 ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा माइनस का 6 माइनस का 6 और माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे पांच दूनी 10 लेमडा माइनस 21 का गुड़ा पांच के साथ 21 दूनी 42 माइनस 3 दूनी 6 लेमडा और प्लस 12 तिया 36 is equal to 0 देखो यहां पर 10 लेमडा में 6 लेमडा घट जाएंगे 4 लेमडा बचेगा चार लेमडा बचेगा और यह कितना है भाई दूनी 36 में से 6 घटा दो 30 बचे 30 बचे प्लस के 30 यहां से घटा दो 12 आ जाएगा तो 12 को इधर भेज़ दो के माइनस के बारा को प्लस का बारा हो जाएगा चार एक अंदम चार चार तीएं बारा लेमडा बराबर हो गया तीन लेमडा कमान कितना हो गया तीन हो गया कौन सा अप्षन सही हो जाएगा यहां पर 41 में ए उप्सन करेक्ट हो जाएगा 42, question number 42 में क्या कहा रहा है कि f is equal to दिया गया है 2i-j-k द्वारा चलित वस्तू पर सदिस इतना दिया गया है हमें सीधा सा क्या निकालना वर्क डन निकालना है और वर्क डन डबलू बराबर होता है f into d है ना आई प्लस का टू जे माइनस का पांच के question आता है वर्क निकालने का ना आई दून ये 6 हो जाएगा आई वाले गुड़ांकों का multiply करोगे जे वालों का करोगे माइनस का 2 आ जाएगा और प्लस का पांच के आ जाएगा चैपांच 11 हो जाएंगे 11 में 2 घट जाएंगे है ना 11 में जब हम 2 घट आएंगे तो कितना बच जाएगा ये बच जाएगा चार और च्छे पांच 11 ग्यारा में दो गए नो दो ग्यारा नो यूनिट हो जाएगा है नो यूनिट कौन साफ्फन से हो जाएगा डी ओप्सन यहां पर करेक्ट हो जाएगा चले के पॉस्चन नमर देखेंगे 43 है देखे 43 में क्या कह रहा है कि बिंदू आई प्लस टू जे मैंने बताया था आपको जिसके परितह निकालना हो जिसके थ्रो निकालना हो उसे घ प्लस जे प्लस के हैंना दिया गया है हमें आर निकालना है मैंने क्या पताया आपको जो परितह होता है जिसके परितह निकालना होता है उस पॉइंट को हम सब्ट्रेक्ट कर देते हैं किस से जिस बिंदू पर बल लगा होता है देखो इस बिंदू पर लगा है लगा है तो से बाइब इस वालेज घटा, ढीजिए, घटा की चाहण तो direct रख सकते हों, देखो, यहां पे माइनस का, 2a, अब मैनस का, i, हो जाएगा, कितना हो जायगा भाई, माइनस का, 3a, फिर, माइनस का, 3y है, माइनस का, 2j हो जाएगा, कितने हो जाएगा माइनस का 5J हो जाएगा और यहां पर प्लस का K है माइनस का 3K हो जाएगा माइनस का 2K बज जाएगा है ना यानि क्या गया माइनस का 3I माइनस का 5J और माइनस का 2K अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है, बल अगूर, है ना, हमें क्या निकालना बल अगूर, यह निकी टाउ बराबर क्या होता है, और क्रोस F, और क्रोश F, R कितना दिया गया है, यह काम करेंगे, यहां पर रखो I, यहां पर रखो J, और यहां पर रखो K, R कितना दि i into, ये छुट जाएगा, ये छुट जाएगा, minus 5, plus 2, minus 5, plus 2, minus j, ये छूटेगा, minus 3, plus 2, minus 1, minus 1, plus k into, ये छुट جाएगा, minus 3, plus 5, minus 3, plus 5, मतलब यहाँ पर 2 बज गया, कितना आ गया, minus 3, गया 3 I, plus का हो गया J, plus का हो गया 2k, कौन सी ओफ़िन सही हो जाए गया, इहां पर option जो तो ही हो जाएगा, इन में से कोई नहीं, इन में से कोई option correct नहीं था, minus का 3 I, plus J, plus 2 K, चलेगा, आगे चलेगे, अभ इस प्रशन में थोड़ा सा अभी कि डाउट सा था पता नहीं क्या लिखा है इन्होंने है ना अन्था के अंद्र एल है तो ए एल प्लास भी थोड़ा सा डाउट में था इससे देखेंगे जैसी कंफर्म हो जाएगा इसे नेक्स्ट बोडियो लेक्षर में करवा देंगे कि इसमें डाउट क्या है है चलेगा को क्टि फुटी फ्याइव यहनी की पैंटालिसमें किया रहा है कि बल यूग में दिया गया है ये और ये दुरगंसा इंडों फैंडों पर लगें कारे रत हैं तो आगूढ구 amanda की व्याकि मैंत कि रहा क्किटरीशन दिया गया है हमारा f is equal to कितना 3i plus 2j minus k है ना लगा लीजिए काइप ज़रूत नहीं है लगा ले ना आराम से competition account काइप लगाता है है ना पी के इस्तिस सदिस दिये गए है करम सा दो बिंदू दिये गए है पी का दिया गया है i minus ka j plus ka k और q का दिया गया है 2i 2i minus ka 3j minus ka k हमें निकालना क्या है r है ना पर इन दो बिंदू बेकार रथ है र निकाल लो वेक्टर ų अर बराबर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा अगर आर हम निकालना चाहेंगे तो ψजाएगा M Aww पी यँ वाले को गठा दीजिए ओपी मेंनस ओंस्टीव है लगता हो जाएगा अब देखो का के और हो जाएगा तो टू के हो जाएंगे फ्लस के हैना माइनस का आई प्लस टू जे प्लस टू के हैना तो आप देखो यहां पे हमें आर मिल गया है जैसे हमें आर मिल जाएगा हमें क्या निकालना है यहां पे कार्यत आघुड का मान निकालना है यानि कि क्या निकालना है यहां भी tau निकालना है, तो क्या हो जाएगा भाई, यही वही होता है, और cross f, दोनों का cross निकाल दो, यह हो जाएगा i, यह हो जाएगा j, और यह हो जाएगा k, r कितना दिया, minus का 1 दिया गया है, और यह 2 दिया गया है, यह 3 दिया गया है, दो दिया गया, minus का 1 दिया गया है, अब एक काम करो, यह आई है, इसे छोड़ेंगे, इसे छोड़ेंगे, माइनस का 2, माइनस का 2 और माइनस का 4, कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगे, कितना हो जाएगा यह, 6 हो जाएगा, अब देखो, यहाँ पर यूनिट में निकालना होगा, यह 6 हो जाएगा, यह छूटेगा, यह चुटेगा माइनस का दो और कितना हो जाएगा माइनस का चार तो माइनस के छे हो जाएगे यह माइनस का जे इंटू हिसे छोड़ो इससे छोड़ेंगे कितना हो जाएगा 1-6 6-5 हो जाएगा न जहीं हो जह तो वाहर लगा हुआ इसके बाद plus K into यह होगा फिस्टयूद लाघ यह दो अब माइननस का में उद्रोड सुट जएगा इसके बाद प्लस के होadem हमें क्या निकालना है माइनस का 6 i प्लस का 5 j माइनस का 8k हो गया हमें प्रश्ण में क्या निकालना है क behavior कोई आसा नहीं देख रहा है कि देखो कोई अपर कोई फी इस प्लस Peach प्लस 81 इन्हें एड करिएगा एड करने के बाद यह आ जाएगा रूट के अंदर आ जाएगा 125 125 का हो जाएगा 5 रूट 5 5 रूट 5 डी आप्सन यहां पर करेक्ट हो जाएगा चले इस कह रहा था कि यदि लिमिट एंट टेंस टू इन फाइनाइट एन इकोल टू जीरो है तो स अब धी कभी आपको ऐसे दिया जाएक है क्या लिमिट एंट टेंस टू इन फाइन इक कॉल टू जीरो दिया गया है और सिग्मा एन के बारे में पूच्छा जाए तो सिग्मा एन के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते हैं कि वह डाइवर्जेंट होगी या कन्वर्जेंट a n जो है एक convergence ready है तो ये necessary condition थी कि limit n tends to infinite a n की value 0 होगी लेकिन अगर limit n tends to infinite a n की value 0 है तो sigma a n के बारे में convergent या divergent या उसे लेटरी का है पाना मुश्किल है हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है जरूरी नहीं है कि ऐसा हो है ना तो कौन सब्सक्राइब लेंगे इसमें 46 में d लेंगे हर केस के लिए होनी चाहिए हमेशा होनी चाहिए तब हम लेते हैं कि चलो या convergent है divergent है या oscillatory है तो क्या होगा अगर limit n tends to infinite a n is equal to 0 दिया तो sigma a n के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते है यो convergent हो भी सकती है divergent भी हो सकती है या नहीं भी हो सकती है है ना और अगर भाई चान सिग्मा a n हमको दे दिया जाए कि ये एक convergent है ये convergence ready है तो एक्दम necessary है कि limit n tends to infinite a n equal to 0 होगा तो यहाँ पर 46 में d सही होगा पर पर 27 में क्या करना है देखिए का पहले हमें क्या करना है से decide करने के लिए limit n tends to infinite un निकालेंगे तो पहले में यहाँ निकालते हैं यूए न बराबर कितना जाएगा देखिएगा एक तरस यह जीपी बन रही है क्या बन रही है गुलोतर ench Seg burning समा फेंटम दीजिए तो कितना हो जायाएगा 1 मायनस कितना होता है एक दो बता से कि पवर में कितना होता है कि हिसा आन होता है एक पवर एल फैसक दिजिए जुराद भें दीजिक होता है बन मेने र की पाउवर एकलाइब करेंद जाय गया किष्ट्व है का दो बट्टा यह आ गया हमें क्या करना अब निकाल देना है लेमिट एन टेंस टो इंफाइनाइट यू एंड यू-कवी अब देखेगा यह क्या हो जाएगा limit and 10 to infinite यूएन कितना जाएगा 3 into 1 minus का 2 बटे 3 की पावर in इसे हम हल करेंगे जब भी हम हल करेंगे तो एक कोई finite value आ जाएगी क्या जाएगी एक कोई finite value आ जाएगी और जब भी इसकी value limit and 10 to infinite यूएन की value एक finite number होती है तो यह स्य सिक्वेंस होता है वो कन्वर्जेंट होता है क्या होता है कन्वर्जेंट होता यानि कि अभिशारी होता है कौन सब्सक्राइगा यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा 48 देखेंगे करा धनात्मक पदो किस रेडी अगर करा ऐसा दिया गया है है तो करा limit and 10 to देखो यह बहुत ही अच्छा कोशन है अच्छा कोशन है सिधा टेस्ट ही पूछ दिया गया है न यह करा है limit and 10 to infinite यूएन बटे यूएन प्लस वन की value अगर greater than 1 आती या less than 1 आती है तो अभिशारी कि अपसारी होगी इस प्रयोग का नाम क्या है इसको कौन सा प्रयोग कहते हैं चलेगा comment section में comment करके बताईएगा कि यह कौन सा प्रयोग है इसे बोलते हम d a number test कौन सा d a number test जब भी यूएन बटे यूएन प्लस वन की value क्या हो less than 1 या greater than 1 हो तो d a number test की मदद से हम बताते है कि अपसारी है चलिएगा question number 48 देखेंगे कुछ points यहाँ पर देख लेते हैं कुछ points देख लेते हैं जो आपके लिए जरूरी है देखेगा अगर मा लिजे कि limit limit क्या n tends to infinite un का value कोई आ गया एक finite number आ गया अभी बात होई है इसकी अगर कोई एक finite number आ जाएगा तो जो sequence होगा वो क्या होगा bounded होगा क्या होगा भाई sequence क्या होगा bounded होगा bounded होगा अगर मा लिजे कि limit n tends to infinite un is equal to आ गया infinite तो sequence जो होगा हमारा वो क्या होगा bounded below होगा bounded below होगा अच्छा अगर limit n tends to infinite infinite un की value कितनी आ गई माइनस का इन्फाइनाइट आ गई तो यह हो जाएगा bounded एबब या अपर बाउंड़ कह सकते हैं इसे हम वह एक ही बात है अपर बाउंड़ेट इस कंडिशन क्या होगा अपर बाउंड़ेट होगा अगर limit n tends to infinite an is equal to आ जाए इन्फाइनाइट आर आ जाए माइनस इन्फाइनाइट तो हम कहेंगे जो सिक्वेंस है वह अनबाउंड़ेट है क्या है अनबाउंड़ेट ठीक है चलेगा आगे चलेंगे प्रीटू देखेंगे क्वेस्टन में 52 आसान क्वेस्टन है देखेंगा है आप पर करते हैं सुर्वाद अब देखेंगा आपको आपको हम बता दें कि अगर लिखा हो क्या लोग है ना लोग बी बेस a is equal to m है ना यह लोगर्थिम फॉर्म ह अगर हम इसे कोने exponential form में लिखें तो यह होता a की power m बराबर b तो इसे भी आप change कर दिजिए exponential form में घातांग रूप में तो कितना हो जाएगा a देखो a का value यह है m का value यह है और b का value यह वाला है है ना तो a की power m कितना हो जाएगा 10 की power में 2 is equal to 2 कितना हो जाएगा x square minus का 6x plus क पैंतालीस दस सो हो जाएगा 45 घटेगा 55 हो जाएगा प्लस का 55 रहेगा इधर लाएंगे तो कितना हो जाएगा x square minus का 6x और यह minus का 55 equal to 0 आप देखो गयारा और 5 है यहां पर 11 जो आएगा वो किसका आ जाएगा हमारा यह 11 माइनस का दिया गया है तो यह आ जाएगा प्लस का बन जाएगा जब हम सालू करेंगे इससे और यह माइनस का पांच दिया गया है यह 5 माइनस का बन जाएगा 11 और 5 इसके रूट हो जाएगे कौन सा है? D option यहाँ पर करेंट हो जाएगा 11 और माइनस का 5 53 देखेंगे कहरा है कि प्रते एक प्रतिबध अनुकरम में है every bounded sequence are in कहरा कि प्रते एक bounded sequence किसमें होता है तो प्रते एक bounded sequence एक convergent sub sequence होता है तो कौन सा अप्पन से हो जाएगा यहाँ पर B वाला option सही हो जाएगा कि every bounded sequence are in a convergent subsequence 53 का B option correct हो जाएगा question नमर 54 में कहरा है कि यदि ऐसे दिया गए यह N की पावर P है यह N की पावर में P है कहरा अपसारी है यानि कि divergent है यदि तो आपको बता दें comparison test यानि कि जिसे P test कहते है comparison test comparison test या इसे ही बोलते हैं हम लोग P test के नाम से जानते हैं P test है ना वो क्या होता है अगर दिया गया है UN is equal to sigma sigma 1 by N की पावर P है ना यह दिया गया है तो हमें क्या निकालना होता है हम तुरंत है निकालते हैं क्या limit limit N tends to infinite है ना UN बट्टे VN अगर इसकी value हमारे पास क्या आ जाए कोई finite quantity आ जाए है ना क्या आ जाए कोई finite quantity आ जाए ना कोई finite quantity आ जाए तो क्या होता है अगर हमारे पास P पी ग्रेटर देन वन है तो कनवर्जेंट होगा इस पर क्या होगा कनवर्जेंट होगा है ना कनवर्जेंट होगा लेकिन अगर पी क्या है लेस दैन एकोल टू वन है तो इस सिच्वेशन में क्या होगा डाइवर्जेंट होता है ना क्या होता है डाइवर्जेंट होता है इस कंडिशन में क्या होगा डाइवर्जेंट होगा तो हमसे कह रहा है कि यह डाइवर्जेंट होगा है ना यह डाइवर्जेंट है कह रहा ह है तो बताइए कि sigma union क्या होगा convergent divergent oscillatory है ना लेकिन वहाँ पर क्या था एक necessary condition यह है वहाँ पर हो भी सकती थी नहीं भी हो सकती तो उसके बारे हम कुछ कह नहीं सकती है इसलिए हम लोग उने option select किया था है ना तो convergent बताया था ना तो divergent बताया था ना यू एन 10 टू 0 यानि कि कॉल टू 0 होगा है ना कॉंस option सही होगा है ना मतलब कि limit n tends to infinite यू टेंस टू 0 या कि तरफ अग्रसर है या कह दीजेए कि limit n tends to infinite UN क्या होगा जीरो होगा अगर कब sigma UN convergent दिया गया है तो यानि कि पच्पन में कौन सो अप्पन से ही हो जाएगा ए वाला ओप्षन करेक्ट हो जाएगा चाहिए तुरंट है ना तीन बल लगे हैं किसी शमतल में और तीनो बल जो है है वो कैसे है संतुलन के स्तिती में यह लो तीनो बलों को हमनें संतुलन के स्तिती में लगा दिया यह है और यह है q और यह है आर है ना और पी और क्यू के तो यहां पर अगल बन रहा है वनफिप्टी डिग्री का और q और r के बीच में बन रहा है हमारे पास 120 डिग्री का π और नहीं दिया गया है जाएगा 270 या निर यान hazard जाएगा हमारे पास 50 पेटिगरी है ना बन जाएगा तो लामी का प्रमे ये कहता है की क्या होगा वेल है उनके बींच में बीच जो बन रहा है कोई बन और उसके सामने जो बचे ऊंटकी 2 जा है उनका अंभात बराबर होता है सबनेद आदगे सामने क deity का है 90 degree, sign 90, अनुपाते, ये कितना बन रहा भाई, shine 100 b, इसने, चुले, 1200, कितना, 1500, shine 100, 150, 150 degree, चलेगा, इसे हम ये भी कह सकते हैं, कि P, अनुपाते, q, अनुपाते, r, equal to a sign 120, sign 120, 90 plus c, 30, है ना, 90 plus 30, कितना हो यह हो जाएगा भाई कॉस 30 अनुपाते सैन 90 कमान तो 1 होता है और यहाँ पर कितना साइन 1200 साइन 1500 को आप लिख दीजिए 1803 गेशा सी माइनस 30 तो साइन 30 हो जाएगा शाइन 30 value सारी रख दीजिए कॉस 30 का value कितना होता है अंडर रूट तीन बट्टा दो अनुपाते एक अनुपाते साइन तीस का वैलू एक बट्टा दो calculate कर लीजे इसे इसे calculate करेंगे तो कितना आजाएगा दो से multiply कर दो उपर बस route three ना route 3 अनुपाते दो अनुपाते एक किराँ दो शमान बलों का प्रीडामि उनमें से किसी एक के बराबर है न पहले दो समान बल है थो पी है अगला भल भी पी है दोनों क्या है समान है अब देखो इनमें से माल लोग की यह हैं अमारे पास दोनों बल लगे हुए यह एक बल पी है यूता है यह वि Cheng के बराबर मतलब विभी q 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 2P square cos theta इस P square से ये P square काट दीजिए फिर कितना आ जाएगा ये आ जाएगा माइनस का P square is equal to 2P square cos theta P square से P square काट दीजिए ये आ जाएगा अब cos theta is equal to minus का 1 बटा 2 यानि कि ये आ जाएगा cos theta is equal to cos 120 अंस का जो मान होता वो minus का 1 बटा 2 होता तो theta बराबर कितना हो जाएगा ये हो जाएगा 120 यानि कि कितने का कोड बनेगा 120 डिगरी का कोड बनेगा है ना दोनों बलों के बीच में कितने का कोड बनेगा 120 डिगरी का कोड बनेगा चलेगा आगे चलेंगे नेक्स्ट के राज त्रबोज ABC में भुजाओं BCCA और AB के साफ एच्छ लगे बलों का परिडामी त्रबुज के परिवृत्त के केंदर से होकर गुजरता है अब देखो अगर परिवृत्त के केंदर से होकर गुजरता है तो डायरेक्ट रिजल्ट याद रखिए ग होगा अगर कहें लंब केंदर से गुजरता है कहां से गुजरता है लंब केंदर से होकर गुजरता है ना लंब केंदर से होकर गुजरता है तो यह वाला ऑप्शन सही होगा है ना परिवृत्त के केंदर से गुजरेगा तो क्या होगा पी कॉस से प्लस क्यू कॉस बी प्लस और कॉसी इकोल टू जीरो और अगर लंब केंदर से जाएगा तो P से के प्लस Q सेक B प्लस R सेक से कोल टू जीरो यहां से ओके जाएगा यह रिजल्ट डारेक्ट यहाद रखेगा तो यहाँ पर परिवर्ट के केंदर से कह रहा है तो option कौन सा correct होगा यहाँ पर option करेक्ट हो जाएगा हमारा B है ना परिवर्ट वाला चले कौस्टिन नमबर 59 कराई समान पदार्थ के बने क्रमश्या इतने और इतने त्रिज्जा के दो एक समान गोलों के एक साथ जोड़ के रख दिया गया है देखते हैं याँ पर दो गोले हैं हमारे पास एक गोला यह है जोटा गोला तीन सेंटिमेटर त्रिज्जा का एक छोटा गोला है इन दोनों को जोड़के रखा गया है है ना माल लेते हैं कि यह दोनों को जोड़के रखा गया है ठीक है दोनों को जोड़के रखते हैं ठीक है तूम से के रहा बूरे निकाए का गुरूत्य कहने देखो यह वाली पूरी कितनी है ए जी वन कितनी है च्छै रहे ने जानी त्रिज्ञ ये च्छै दी गई है और इसकी त्रिज्ञ कितनी इतीन दी गई चन strength 8 दीगई है अ पहले तुम बड़े गोले का भार निकाल दो बड़े गोले का भार तो देखो आयतन और गुड़े भार से मल्टिप्लाई कर देते हैं है ना भार हम डबलू मानके चलने हैं क्योंकि शमान पदार्थ का बना हुआ है तो कितना हो जाएगा यह चार बटे तीन पाई आर हमारे पास चॉटे और यह जाएगा डबलू इसे हम कल्कुलीट करेंगे क्यimagin पर आये यह is 288 वधन है 20288 वधन को इसी तरह चोटे पहले कल्कुलीट करेंगे तो चोटे घूल जो आख ऐगा अर्षोटे कोले का आइतन और आज जाएगा हमार आख बाहर आख 가서 ठोटे मार गोले के समान है है ना वो आ जाएगा हमारे पास आएगा 36 कितना जाएगा 36 पाई डबलू अब देखेगा एजी सबसे पहले हम एजी निकालते हैं एजी यह से यहां तक की डिस्टेंस निकालना है में एजी है ना गुरुत्यों केंडर से जहां तक भी इस पर्स कर रहा है वह गुड़े कितना हो जाएगा एजी वन यानि की बड़े वाले बृत्ति की तरिज्जा बड़े वाले गोले की तरिज्ज अच्छे है माइनस कर देंगे कितना छोटे गोले का भार कितना दिया गया 36 पाई डबलू इंटू इसकी रेडियस कितनी है इसकी रेडियस है तीन ड divided by एे जी निकाल रहे हैं बड़े को लेका बहर प्लस चोटे बोलेका बहर तो बड़ा गोला कितना है 288PiW plus 36 च्छेश पाई डबलू, कैल्कुलेट करेंगे, है ना, इसे क्या करेंगे, कैल्कुलेट करेंगे, एक काम करेंगे, उपर से हम लोग कॉमन ले लेंगे, कितना, छेश पाई डबलू कॉमन ले लो, उपर से छेश पाई डबलू कॉमन करेंगे, तो यह कितना जाएगा, यहां चे निकल जाएगा चत्ते के बचेगा कितना अठारा डिवाइड़ भाई नीचे से भी सेम आप कॉमन ले लो च्छे पाई डबलू कॉमन तो 288 से निकल के जाएगा च्छे पाई डबलू तो यहां बचेगा च्छे है ना 486 तो यह दोनों कट जाएंगे 288 में आप अठारा घटा दीजेगा बचेगा 270 कितना बचेगा 270 और नीचे कितना हो जाएगा 54 है ना कितना हो जाएगा 54 काट दीजेगा इससे 27 दुनीच हो जाएगा और यह दस यह नीचे दो दो पंचे दस एजी कितना आ जाएगी भाई एजी आ जाएगी 5 अच्छा एजी आ गई 5 एजी कि लेके केंदर से ढूरा केंदर की दूरी नीकाल नहीं है तो जी वान जी कह दो या जी जी वन कह दो तो कितना हो जाएगी टोटल ए जी वन में से ए जी घटा 2 है ना ए जी वन में माइनस कर दीजिlaus है आप है ना ए जी ए जी ए जी वन कितनी है छे ये कितनी आ गई है पांच कितनी आ गई एक है ना कितनी आ गई एक यानि कि जी जी वन यानि कितना हो जाएगा एक सेंटिमीटर हो जाएगी एक सेंटिमीटर यहां पर हो जाएगा चलेगा आगे चलेंगे अब देखें मैं आपको स्ब्सक्राइब कोई भी सब्सक्राइब कि económica 61 61 कह रहा है कि दो जगहें दी गई है ठीक है ठीक है अच्छा कह रहा है दो बिंदू A और B को करम सा 5 मीटर और 20 मीटर के उचाई से छोड़ा गया है ठीक है दो बिंदू है हमारे पास एक को 5 मीटर के उचाई से छोड़ा गया एक को 5 मीटर के उचाई से छोड़ा गया 5 मीट और एक को माल लेते हैं कि 20 मीटर उचाई से छोड़ा गया ठीक है तो कहरा कि इतना समय लगेगा देखे जब भी रहा होगा तो प्रारंभिक बेग जो रहा होगा इस कंडिशन में इस टाइम पर क्या रहा होगा जीरो रहा होगा अच्छा इसको माल लेते हैं यहां पर कि पहल हम एच बराबर क्या होता भाई एच बराबर होता है एच बराबर होता है यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वेर यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वेर अब ये जीरो हो जाएगा है ना यू वाला पार जीरो तो ये जीरो हो जाएगा तो कितना बचेगा सिर्फ हाफ जी टी स्क स्क्वाइर है ना अब देखो पहले वाले के लिए लेंगे तो पांच मीटर की हाइट कवर कर रहा है तो पांच बराबर कितना हो जाएगा हाफ जी टी वन स्क्वेर है ना टी वन स्क्वेर और दूसरे वाले के लिए कितना हो जाएगा 20 मीटर की कर रहा है तो 20 बराबर कितना हो जाएगा हाफ जी टी टू स्क्वेर है ना हाफ जी टी टू स्क्वेर अब देखिए दो दो भाग दोनों को देदो भाग तो यह कितना हो से उपर की ओर जा रही है वेक्ती भारी महसूस करेगा कितना वास्त्विक भार का F प्लस G गुना या वास्त्विक भार का F माइनस G गुना या वास्त्विक भार का F जी गुना या वास्त्विक भार का F बटा G गुना देखते हैं देखें आदमी द्वारा जो अनुभव किया गया अत्रिक्त भार होगा, है ना, किसके द्वारा, आदमी द्वारा, अनुभव किया गया अत्रिक्त भार, द्वारा अनुभव किया गया अत्रिक्त भार, वो कितना हो जाएगा, ये होता है, r-mz बराबर हो जाएगा, mf, mf हो जाएगा, r-mz बराबर कितना हो जाएगा, mf हो जाएगा, और आदमी का वास्तविक भार कितना होगा, आदमी का वास्तविक भार, बराबर हो जाएगा, आदमी का कितना हो जाएगा, mz हो जाएगा, अच्छा, आप देखो क् तो भाग देजीजीए, कितना गुणा होगा, पता चल जाएगा, ये कितना मफ है, और ये कितना Mg है, दोनों här केंसिल आउट का कोड़ बनाते हुए खेंग तो गती से प्रशक है और जीण हे दिए U कितना दिया गया? ये दिया गया, 39 under root 2, shine theta, shine 45 है ना, shine 45, अपांच G की value कितनी है? 9.8 है ना, चलेगा, ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा, अथानवे है ना, और ये root 2, multiply करेंगे, एक बटा root 2 है ना, और ये आ जाएगा 9.8 है ना, दसमल हो खटा दो, 10 उपर आ जाएग कितना आ जाएगा भाई, 10 second, 10 second हो जाएगा, कौन सा option से यह जाएगा, 2 option यहापे correct हो जाएगा, 64 देखिएगा, करा एक कण विराम से चलता है, विराम से चलता है तो समझ जाओ तुरंत, कि बात हो रही है, u is equal to 0, अगर एक कण विराम से चलता है, तो u कमान क्या होगा, विराम से चलता है, तो u कमान 0 हो गया, है न, m second में, गतिज उर्जा में विर्धी, ठीक है, m second में, m second में, गतिज उर्जा में विर्धी, देखिए क्या बात कर रहा है, गतिज उर्जा में विर्धी की बात कर रहा है, न, उर्जा में विर्धी, तो यह जो विर्धी होगी, ये वृद्धी होती है, इक्वल होगी किये गए कारे के बराबर होगी, है ना, गती जूरजा की बात नहीं कर रहा है, गती जूरजा में जो वृद्धी होगी, वो कितनी होगी किये गए कारे के बराबर होगी, है ना, किये गए कारे के इक्वल हो जाएगी, तो किया गया कार कितना होगा, कार ये बराबर क्या होता, F into D, और F बराबर क्या होता है, F बराबर होता M into G, हम देखो, M यहाँ पर time के लिए यूज हुआ है, इसलिए हम capital M यूज करेंगे, यह हो जाएगा, M into G, यह हो गया, F हो गया हमारा, और D, D क्या होगी, distance, कितनी M वे सेकंड में, SM, M वे सेकंड में चली गई, दूरी, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, M G, है न, M G into, इसके लिए M वे सेकंड में चली गई, दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है, U plus A by 2 into, into 2 M minus 1, है न, यह होता है, यह होता है, M में सेकंड में चली गई, दूरी का फॉर्मूला, है न, देखो यह कितना हो जाएगा, M G, U तो 0 हो जाएगा, यह हो जाएगा, A by 2 into, 2 M minus 1, है न, अब इसी में सेम, जब हम से वो क्या कह रहा है, M plus 1 में, है न, M plus 1 में, शेकंड में, गतिज, उर्जा में, वृद्धी, बराबर वो कितनी हो जाएगा, दिर्बिवान वही रहेगा, यह भी वही रहेगा, और यह भी वही रहेगा, बस M की जगा पे हमें क्या रखना है, M plus 1, तो जब भी आप इसे माल लेते हैं कि यह हमारा KM है, और यह है KM plus 1, है न, KM plus 1, अब हमें निकालना है, दोनों में अनुपात, क्या निकालना है, हमें निकालना है, दोनों में अनुपात, तो KM अनुपाते आप निकाल दो, KM plus 1, दोनों में अनुपात निकालोगे, तो देखो, जब भी दोनों में आप अनुपात निकालोगे तो क्या होगा, यहाँ से अनुपात इधर कादे हैं यहाँ इसा तो M G तो M G कट जाएगा यूबाई टू से यूज़ा जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, यह बचेगा 2 M माइनस वन और यहाँ पर बचेगा 2M प्लस वन है ना 2M प्लस वन यह होती है हमारी SM क्या होती है M second में चली गई दूरी U प्लस A बाइटू है ना 2M माइनस वन हो गई हम ST पढ़ते थे थे ना U प्लस A बाइटू 2T माइनस वन तो वो हो गई, बस किया गया कारे हो जाएगा, F into D होता है, यहाँ पर देखो यह होता F, और यह होता into D, तो D तो अपने पास है, SM, F क्या हो जाएगा, भाई, वो M into G के बराबर हो जाएगा, द्रबमान गुड़े थोरड के बराबर हो जाएगा, वो फोर्स हो जाएगा हमार तो हमने capital M ले लिया, चूंकि इस मालम यहाँ पर time के लिए use हुआ था, मुझे लग रहा है, आपको समझ में आ गया होगा, है ना, चलेगा, next, 65 देखेंगे, 65 में कह रहा है, यदि A और B 21 अदिश हो तो, है ना, इनके बीच का code क्या होगा, देखेगा, अगर यह 18 अदिश हैं, तो यहाँ पर जो modulus A होगा, और modulus B होगा, दोनों क्या होगे, 1 होगे, देखेगा, अब यहाँ पर इसे करना है हमें, तो हमें क्या करना होता है, modulus दिया गया है, A minus B, A minus B by 2, है ना, A minus B by 2 का square कर दीजिए आप, इसका square कर दीजिए, बाद में root ले लेंगे, है ना, तो च यहाँ से देखो, एक बट्टे 2 बाहर निकालने क्या, है ना, चाहो तो यहीं निकाल लो, एक बट्टे 4 यहीं बाहर निकाल लो, एक बट्टे 4 हमने निकाल लिया बाहर, तो अंदर क्या बचा, vector A minus vector B का whole square, अब कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, modulus vector A का square, plus modulus vector B का square, minus 2 vector A dot vector B cos theta, है ना, अच्छा, एक बट्टे 4 को भी रहने दिजिए, कोई दिक्कत नहीं, देखिएगा, यह एक बट्टे 4 हो गया, और अंदर रखेंगे 1, इसका 1 आएगा, 1 plus 1, 2 हो जाएगे, 2 ले लिजिए common, तो 2 लेंगे common, तो 1 minus, यहाँ पे कितना आ जाएगा, अब देखो root में आ गया, इधर आ गया, एक बट्टे 2, और इसका 1 तोड़ दीजिए, यह आ जाएगा, 2 fine square theta by 2, है ना, 2 sin square theta by 2, 2 से 2 काट दीजिए, कितना आ जाएगा, root के बाहर निकल के आएगा, sin theta by 2, कौन साफ़फन से हो जाएगा, a option correct हो जाएगा, है ना, चलेगा यहाँ पे, 66 देखिएगा, क्यारा, a और b एक काम को 12 दिनों में करते हैं, ना, a और b कितने दिनों में कर रहे हैं, a प्लस b मिला के कितने दिनों कर रहे हैं, 12 दिन में, और b प्लस c कितने दिनों में कर रहे हैं, 15 दिनों में, c प्लस a कितने दिनों में कर रहे हैं, यह कर रहे हैं, 20 दिनो की मिला के unit निकाल लेना है तो यह कितनी unit बन जाएंगी भाई LC हम लेंगे 60 unit बन जाएंगी कितनी बन जाएंगी यह शाट unit बन जाएंगी तो अब इनकी efficiency छमता निकाल दो 12 दिन में करते हैं 12-65 इनकी हो गई यानि कि अगर तीनों एक साथ करें ना देखो टू इन्टू ए प्लस बी प्लस सी सी प्लस है तो दो कॉमन ले ले लेते हैं तो कितना बन जाएंगा ए प्लस बी प्लस सी इस गोल टू एड करो पांच चार नौ तीन बारा टोटल efficiency कितनी टोटल समता कितनी आ रही 12 दो से काड़ दो 6 आ गई है ना यानि कि ए प्लस बी प्लस सी की efficiency कितनी आ गई 6 प्रशनी कहरा ए अकेला मतलब कि बी प्लस सी वाली efficiency को हटा दें यहां से तो बैस ए अकेला आ जाएगा ए अकेला ए अकेला ए अकेला ने कि ए अकेले की जो efficiency निकालना है में कितनी हो जाएगी ए माइनस चार भी प्लस सी वाली घटा दो बैस बी और सी की efficiency कितनी है चार है दोनों की मिलाके तो चार घटा दो ए अकेले कितनी हो गई दो हो गई चमता जाएगा कितना जाएगा 30 दिन हैना सभी दे में दिये गए न तो 30 दिन आ जाएगा कहां पर option C क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा चलिएगा क्वेस्चन नंबर 67 शडशट में कहा रहा है कि पूरी यात्रा पूरी यात्रा की उसकी औसत चाल क्या होगी तो औसत चाल है कितनी है हमारे पास यह है 50 प्लस और 50 किलो मेटर यहां चल रहा है 40 किलो मेटर यहां चल रहा है 90 किलो मेटर यहां चल रहा है 50 प्लस 40 प्लस 90 बटे कुल दूरी बटे कुल समय समय कितना हो जाएगा देखो 50 किलो मेटर को चलने हम 25 किलो मेटर प्रदी घंटा की रफतार से 50 म कितना आ जायेगा, दो गंटे का यहां लग गया, प्लस, और यह कितना भाई? यह है नबे बटा पंद्रा, पंद्रा अच्छा का नबबे, छे गंटे का यहां लग जाएगा, उपर सबको एड करेंगे, एक सो असी आ जाएगा, नीके कितना हो जाएगा, छे-चार-दस हो जा हो जाएगा चलेगा आगे किकिन mettre तो पर चाह लुए हो जाएगा अब फिर अगली बार अधिक्स व्राइगा तो कि पंद्रा साल यहां लगे पंद्रा साल यहां लगे तो पंद्रा पंद्रा प्लस पंद्रा प्लस पंद्रा प्लस पंद्रा बराबर पैंतालिस साल कितना लग गया पैंतालिस साल लग गया यानि कि सी ऑप्सन यहां पर करेक्ट हो जाएगा आप यहां पर देखिएगा यह कह करना कैल्कुलेट करना हीन रही इसे करिएगा देखें कर यहां लिखेंगे यह कितना हो जाएगा ये हो जाएगा लौग चार बटे लौग तीन गुड़े उपर ये कितना हो जाएगा लौग पांच बटे लौग चार गुड़े ये कितना हो जाएगा लौग छे और ये लौग पांच गुड़े लौग साथ और ये हो जाएगा लौग छे गुड़े कितन जाएगा लौग 9 और यह जाएगा लौग 8 अब देखते हैं जो काट रहा है काट दो जो बच रहा है उसे बचा लौग 9, को आप लिख दीजिए लौग 3 की पावर 2, नीचे कितना बच लौग 3 अब आपको पता है कि लौग m की power n क्या होता है n log m n log m तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 2 log 3 बटा log 3 अब दोनों cancel हो जाएगा कितना बचा 2 कौन सा अफ़न सही हो जाएगा a option यहाँ पे correct हो जाएगा चलेगा 70 देखेगा प्रशन संक्या 70 प्रशन संक्या 70 में कह रहा है a2 x plus b2 y plus c2 is equal to 0 मैं देखो हमारे पास अगर दिया गया होता है a1 upon a2 does not equal to b1 upon b2 इस case में क्या होता है कि दोनों equations का केवल एक unique solution होता है केवल एक solution होता है केवल एक अधिती solution होता है लेकिन अगर हमारे पास दिया हो a1 upon a2 equal to b1 upon b2 does not equal to c1 upon c2 तो क्या होता है कोई नहीं है लेकिन अगर a1 upon a2 बराबर में आ जाए b1 upon b2 equal to आ जाए c1 upon c2 तो इस situation में क्या होता है अनंतह अनेखल होते हैं अनेखल यहना मेनी solution अनेखल तो यहाँ पर चेक करते हैं देखेगा यहाँ पर यह है A1 और यह है B1 और यह है हमारा C1 यह है A2 यह है B2 और यह है C2 देखो A1 अपान A2 निकालो 3 बटा 12 बराबर है ना देख लेते हैं इसी तरह से आप B1 अपान B2 निकालो निकालेंगे तो माइनस का 4 बटे में माइनस का 16 यह भी एक बटा चार आ जाएगा इसी तरह आप निकाल यह C1 अपान C2 तो यह पांच बटा 20 यह भी आ जाएगा एक बटा 4 तो यह वाली कंडीशन यहाँ पर फॉलो हो रही है कौन सी कंडीशन फॉलो हो रही है A1 अपान A2 बराबर B1 अपान B2 बराबर C1 अपान C2 यानि कि हमारे पास अनंतह अनेखल होंगे है ना 2 से जादा उभैनिस्ट हल होंगे कौन सा अपफन सही होगा D option यहाँ पे correct हो जाएगा 71 के पास चलेंगे 71 में कह रहा है कि 33 रुपाय को ABC में इस प्रकार बाटिए कि A को B से 7 रुपाय जादा B को C से 8 रुपाय जादा प्राप्त हों देखते हैं भई टोटल हमारे पास 35 रुपाय है यह है Mr. A ये है Mr. B, Mr. C है ना क्या करहा है हम माल लेते हैं कि C को मिल रहा है X तो कहरा है B को C से 8 रुपाय जादा तो यह लोग 8 रुपाय जादा फिर क्या कह रहा है, A को B से 7 रुपए ज्यादा, यानि कि B के पास कितने हैं, X प्लस 8 है तो 7 रुपए इनको और दे दो, यानि कि A वाला पार्ट कितना हो गया, X प्लस 15 और इनका कितना हो गया, X अब तीनों को अगर हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, भाई तीनों को जो 15, 8 हो जाएंगे, 23, 3X प्लस, 23 बराबर कितना हो जाएगा, 33, 3X बराबर कितना हो जाएगा, इंधर आग जाके घटा दोगे, 30 आजाएगा, X बराबर कितना आजाएगा, 10 आजाएगा, अच्छा, X 10 आजाएगा, मतलब एक अपार्ट कितना हो गया है, एक अपार्ट कितना अगलों अगर यह दिये गए हैं तो समीकृण के मूल होगे है ना देखिए कि यहां पर पहले वाले समीक्रण के मूल दिये गए तो मूलों को योगफल निकालो 1 प्लस 2 बराबर कितना हो जाएगा माइनस का B by A होता है तो माइनस का P आ जाएगा यानि कि कुल मिला के यहां से P बराबर आ गया माइनस का 3 मूलों का गुड़न फल एक गुड़े 2 बराबर आ जाएगा Q बटा A है ना वही माइनस का ओसी बाई यह होता है तो यानि कि Q आ जाएगा हमारा 2 कितना आ गया 2 अब इस equation में आ जाओ कितना हो जाएगा कि का Q का value रखो कितना हो जाएगा 2Q स्क्वेर माइनस माइनस प्लस हो जाएगे 3X हो जाएगे और प्लस का 1 is equal to 0 गुड़न खंड कर लेंगे इसके 2X स्क्वेर प्लस का कितना हो जाएगा जैसे ही factor हो जाएगा 2X प्लस का X प्लस 1 is equal to 0 अब देखेगा दोनों माइनस के आ जाएगे एक क्या जाएगा हमारे पास कर लीजेगा X माइनस बना जाएगा और ये माइनस का 1 बटा 2 आ जाएगा ठीक है बी ओप्सन यहापे 72 में बी ओप्सन करेक्ट होगा 73 देखेंगे करा किसी त्रिभुज के अंता केंदर का केंदर ग्याद करते हैं देखेंगे अंता केंदर कैसे ग्याद करते हैं त्रिभुज के अंता कोड़ों का किनी दो अंता कोड़ों का सम्दिभाजक खीश दीजे किनी दो अंता कोड़ों का सम्दिभाजक खीश दीजे जहां काटेंगे वही हमारा इन सेंटर होता है और वहां से आप इसे खीश सकते हैं अगर हम माल लेते हैं परिवृत्त में क्या करना होता है हमारे पास किनी दो भुजाओं का लंब समदी भाजा खीश दो है ना किनी दो का ये लो ये लो हमने खीश दिया जहां ये दोनों काटेंगे एक दूसरे को वह हम हम लंब केंद्र हैना इसे क्या बोलते हैं लंब केंद्र हैना क्या बोलते हैं लंब केंद्र यानि कि आर्थो सेंटर बोलते हैं और जहां पर तीनों माध्धिकाएं काटती हैं माध्धिकाएं काटती हैं उसे क्या बोलते हैं उसे हम बोलते हैं केंद्रक तो कोडों के अर् तरिभुज चलेंगे दोनों भुजाएं बराबर हैं ये इसकी माधिका परपेंडिकुलर और माधिका भी होती है तो याद रखेंगे नब्यांस का बनाएगा इसके जम्मेदारी है और इन दोनों के इक्वार्ट में भी डिवाइट करेगा इस तरिभुज में आ जाओ तरि भुज एडीबी में कितना हो जाएगा ये हो जाएगा बीडी स्कॉएर अब माईनस का धिकॉएर भी डी इनटु बीडीária क्याले बाई क्याले सकते हैं बीडी इन्टु बीडी अब एक बीडी को आफ चेंज कर दीजीए है ना बीडी को आप एक बीडी को चेंज कर दीजिए भाई बीडी किसके बराबर है सीडी के बराबर है एक बीडी को चेंज कर दीजिए बीडी इन्टू सीडी तो ए बी स्क्वेर मैंने से डी स्क्वेर बेडियों इंटो सीडी कौन साप्शन से हो जाएगा पहला ओप्सन यहां पर करेक्ट हो जाएगा चलिएगा 75 देखेंगे कि रहा किसी सम्कटबुच के अंतरगत बने वृत्त की तिरिज्जा इसके अंदर क्या कर रहा है कि वृत्त की तिरिज्जा निकालने है अगल जो मान लेते हैं कि ऐसे बना कहीं पर और यह हो जाएगा तीन हो जाए एक मिनिट इस सम्क्षट्भुच के अंतर गुद्ध की तिरिज्जा आर है तो इसका परिमाप क्या होगा मानते है एक मिनिट कई यह जाएगा यह यह समसरत्यूच का मतलब होता है कि सबीग हो vi Six होंगी इ Bereich साथ हूंगी यह बना दिया है της मालों थोड़ी ते रिखेंँ है तो हमसे कहा रहा है इसकी तिरिज्ज्जा क्या होगी मान लेते हैं यहां पर इसका मिला लेते हैं यह मिला लिया और यह मिला लिया ठीक है इस दोरान देखो इसका सम्कडूज पर अंदर का पोड होता यह वाला 120 निकल गयाता है कितना होता है 120 और यह वाला जो डाइगनल होगा इसे अर्धक करेगा तो यह निकितना हो जाएगा साटो जाएगा अब देखो दोनों त्रिभुज की इसी की क्या ह Kr gonna out डोनों वराबर होँए है यह भी साठोज जोड जाएगा जोड़ हो जाएगा कौन सी केंदरी प्रबत्तिकी माप नहीं है तो केंदरी प्रबत्तिकी माप नहीं है वह एक विछेपढ़ की माप होती है ना कैसी माप होती है विछेपढ़ की माप तो कौन सी नहीं है यहाँ पर केंदर पर बत्ति की माप यहाँ पर स्टेंडर्ड डेविएशन यानि की मानग विचलन नहीं होगा चलेगा इसके बाद देखेंगे कोश्चर नमबर 77 कोश्चर नमबर 77 7 में निकालना है आपको करा कि के प्रसार में X T power N का गुडांग निकालना है इसके प्रसार में X T power N का गुडांग अब देखेगा अगर हम इसे calculate करना चाहें न क्या लिखा हुआ है यहाँ पर इसी के आगे करते हैं देखेगा is equal to हमें काम करेंगे इसे हम convert करेंगे convert करेंगे अगर हम इसे आंसिक भिनने के रूप में तोड़ना चाहें तो इसे हम लिख सकते हैं तोड़ लीजिए गांसिक भिनने में तोड़ना आपको आता है एक बटे दो यह हो जाएगा हमारा 1 minus X और minus का आजाएगा 1 बटा 3 minus X यह बन जाएगा इसे calculate करेंगे एक बटा 2 यह हो जाएगा एक बटा 2 और यहां बन जाएगा यह 1 minus का X की पावर minus 1 और minus यह बन जाएगा 3 minus X की पावर में minus 1 चलेगा calculate करने के बाद यहां से नीचे second वाले में 3 common ले लिजी है ना हम इसे बनाना चाहते हैं 1 plus X की पावर N उसी से expand करेंगे यह कितना हो जाएगा इसे तो हम expand कर सकते हैं आराम से देखो क्या होता 1 plus NX बटे 1 factorial तो NX की जगह पर 1 1 plus कर देगा इसे एक factorial कोई दिक्कत नहीं 2 factorial यानिकि N into N minus 1 तो minus का 1 minus का 2 2 factorial उपर बन जाएगा नीचे वाला factorial कट जाएगा यानिकि यह बन जाएगा हमारा X square plus dot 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 यह आता चला जाएगा और आगे वाले में हम क्या कर रहे हैं माइनस का 3 ले रहे हैं common तो यह कितना हो जाएगा 1 minus का X by 3 की पावर में minus 1 हैना अब करेंगे इसे हम आगे calculation करेंगे हमने क्या किया 3 उपर से हमने क्या लिया 3 minus X लिखा हुआ था हमने 3 minus X से क्या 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 किया 3 common लिया तो 3 minus का common आएगा ना तो एक बटा 3 हो जाएगा यह कितना हो जाएगा माइनस है ना पावर में तो एक बटा 3 हो जाएगा अब देखेगा इसे हम यहां पत्रों से लिखत दीजे एक बटे दो को यहां multiply कर लिजे और कितना है यह एक बटा तीन है है ना एक बटा तीन है और यह देखो यह क्या बन जाएगा यहां पर भी पावर में माइनस बन है तो फेक्टोरियल वाले पार्ट कटते जाएंगे यह निकि यह बन जाएगा वन प्लफ एक्स बटा प्लस एक्स बटा तीन का स्कुएर प्लस डॉट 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 इन फाइने अप देखेगा यह कितना बन जाएगा भाई अगर हम इसमें एक्स की पावर अन का गुडांक नहीं है ना क्या लें? X की पावर N का coefficient लें है न X की पावर N का गुडांक देखो यहाँ पे X की पावर 1 का गुडांक 1 है X की पावर 2 का गुडांक 1 है X की पावर 3 का गुडांक 1 है X की पावर 1 का गुडांक कितना होगा वो भी हो जाएगा 1 ही हो जाएगा वो कितना हो जाएगा बाई 1 हो जाएगा minus 1 बटे 2 एक बटा 3 अब यहाँ पर देखिए X की पावर 1 X की पावर N का गुड़ां कितना 1 बटा 3 X की पावर 2 का कितना है 1 बटा 3 का पावर 2 जितनी पावर उतने 1 बाई 3 आ रहा common यानि कि एक सी power n का निकालेंगे तो यह हो जाएगा one की power में एन है ना one की one by three की power n हो जाएगा यह हो जाएगा एक बटा दो ले लेंगे common तो कितना बनगे यहां पर one minus देखों एक पावर इसकी एक पावर इसकी तो यह बाई 3 प्लस 1 हो जाएगा अब आप ले लो LCM LCM लेंगे तो कितना जाएगा एक बटे दो इन्टु 3 की पावर N प्लस 1 माइनस 1 डिवाइड़ भाई 3 की पावर N प्लस 1 कौन सा ओप्षन सही हो गए यहाँ पे पहला ओप्षन जो हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा है ना मिल गया यहाँ पे एक्स की पावर N का गुडान चलीगा क्वेस्टन नमबर 78 देखिए कि प्रश्ण संख्या 78 में हमसे कहा गया कि इसका माध्ध जो दिया गया है ना पहले वाले का देखिए दोई स्टेप में इस क्वेस्टन को करेंगे हम मतलब क इधर करते हैं इनका माध निकालो पदों का योग बटे पदों की संख्या करा एक प्लस तीन प्लस चार प्लस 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 साथ प्लस चार गिरो कितने हैं पद कितने हैं भाई छे हैं बट्टा छे बराबर कितना इनका माध एम आ रहा है कितना हो जाएगा चार चार आठ हो 4, अच्छा, इधर देखते हैं, इनका भी दिया गया माध्ध, क्या दिया गया है, m-1 तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 3, 2, सब को जोड़ लो, है न, सब को जोड़ लो, यहीं पर सब को जोड़ लो, कितना हो जाएगा, भाई, 3, 2, 5 2, 7, 7, 4, ग्यारह, ग्यारह, तीन, चवलदा उर तीन, शत्तरह, हना, कितना हो जायगा, भई, ये हो जायगा, शत्तरह, प्लस P, हना, कितने है, एक, दो, तीन, चार, पांच, और चार, पैण, शाद, इस इकोल टो कितना हो जायगा, कहए रहा, M-1, M-1, M का with ख्याद का जाएगा गुरा करें तो फी कितना आपी बराबर भी चार आएगा यहां पर चार आ चुका यहां पर पी बराबर चारा चुका है यहां पर इस घाल के च्छोटा पर उसके इनकी माध्धिका नीकार निकाल अच्छा माद्धिका क्या होगी पदों की संख्या गिल ले जाती जैसे आरो ही आरो ही क्रम में निकाल देते हैं साथ हैं तीन इधर से छोड़ दो तीन इधर से छोड़ दो ये हो गई माद्धिका माद्धिका कितनी दी गई है क्यू यानि कि क्यू का मान कितना आ गया भाई क Q का माना गया, 3, P का माना गया, 4, M का माना गया, 4, फिर क्या गरा, P प्लस Q, P प्लस Q, P प्लस Q का वैलू निकालना है, यानि की 4 प्लस 3 बराबर कितना हो जाएगा, 7, कौन सा उप्षन से हो जाएगा, D option यहाँ पे correct हो जाएगा, चलेगा, आगे, 79, प्रश्ण संख्या, 79 में दिया गया है, A की पावर X बराबर, B की पावर Y बराबर, C की पावर Z, आप एक काम करो, इसी के बराबर में K लेट कर लो, लेट कर लिए हमने K ले लिया, तो यहाँ पे दिखनो कितना हो जाएगा, जब हम इन दोना उन पातों को लेंगे बराबर, हैना, क्या आ जाएगा यह आजाएगा, A की पावर X is equal to K, यह हमें दे देगा, A is equal to K की पावर में 1 by X, इदर पावर के आजाएगी, पलट के आजाएगी, हैना, 1 by X, अच्छा, इसी तरह से हम B निकालेंगे, तो B कितना निकल के आजाएगा, B सेम निकल के आजाएगा, B बराबर आजाएगा, K क पावर 1 by Z, अब इसी प्रस्ण में हमें दिया है कि B स्कॉयर बराबर A, C, हैना, कितना दिया है, B स्कॉयर बराबर A, C, इसका यूज कर लो, B स्कॉयर is equal to A, C, B का वैलू रखेंगे, कितना है, K, K की पावर 1 by Y, K की पावर में 1 by Y की पावर में 2, अच्छा, A का वैलू कित A is equal to, इधर कितना हो जाएगा, K की पावर में 1 by X plus 1 by Z, हैना, क्योंकि अगर बेस सेम रहते हैं, तो दोनों powers क्या होती है, जूड जाती है, अब देखेगा, यह हो जाएगा, 2 by Y is equal to 1 by X plus 1 by Z, हैना, तो कितना हो जाएगा, इसे हम calculate करेंगे, हैना, यह कितना देदेगा, यह निगाल दो, Y बराबर आजाएगा, 2 X Z बटे X plus Z, 2 X Z बटे Z plus X, कौन सा अप्षन सही, यहाँ पे, D option correct है, हैना, चलेगा, किरा किसी बंटन का बहुलक ज्याद किया जाता है, बहुलक, यानि कि मौड कैसे ज्याद करते हैं, किसी बंटन का, तो देखें, किसी बंटन का बह आयत चित्र द्वारा, आयत चित्र बनाते हैं, है ना, आयत चित्र बनाते हैं, और उसमें जिसकी सफ्वे जादा frequency होती है, जिस चर की सफ्वे जादा frequency होती है, वही क्या होता है, वही क्या होता है, वही क्या होता हमारे पास, जिर चार दिया है, चार दिया है, और तीन आय आगे चलेंगे तो यहाँ पे पहला option correct हो जाएगा आयत्चित्र द्वारा हम निकालते है बंटल का बहुलग next question देखेंगे हम आगे question number 81 81 81 में कह रहा है कि 200 से अधिक के मद्द के आकड़े ग्यात कीजिए देखेंगे यहां पर क्या कह रहा है 200 से अधिक 200 से अधिक का मतलब क्या हुआ है यहां पर 201 201 से कहां तक ले लिया जाए 201 से ले लो 200 तक और यहां पर क्या कह रहा है 200 से अधिक यानि कि 251 से कहां तक 300 यहां पर क्या कह रहा है 300 से अधिक यानि कि 301 से 350 तक और यहां पर कितना कह रहा है 351 से आगे है ना जो भी है तो हमसे कह रहा है कि 200 200 वा 200 के मद्द के आंकडे बताईए कितना 250 से 300 दो सो पचास से 300 के बीच में कितना ओ जाएगा देखो यह कितने हो जाएंगे 300 तक के आंकडे हमें लेना है तो क्या करेंगे भाई यह इतने 28 हैं है ना 251 से 300 के मद्ध में कितने आगड़े यह दिखाया गया 38 38 में क्या करेंगे ज्यादा वाले उन्हें घटा देंगे हमें सिर्फ यही चाहिए ना 56 यह 56 यह 56 यह पर पंदा फिर जीरो होगया तो हमें 15 घटा द देने कितना जाएगा यह 3 आ जाएगा 2 आ जाएगा 23 हो जाएगे के लिए के लिए समुच्य के लिए क्लिए कौन सत्य होगा मानं की जब भी बात होगी इस कंडिशन में जो lm हो बड़ा होता है और gm बड़ा होता कि में किसे हम से जब कहेगा लेकिन जब कहेगा कि कोई कोई भी मौन भी मानों मतलब उसमें और इस वाली कंडिशन में प्रस ने कहे रहा है बिभिण धनात्माइक लिए थ्सक्राइब निचाइएं में निकाले हैं लिखेक हैं लेकिन अगर वह कहा जाएगा इसीahl ङेवाइन इसी इक्वल लगाएगा इस리 में उख्या जाएगा इसमें कहlı लग जाएगा कब जब कोई भी मान ले लिया जाए या equal या distinct है ना, equal और distinct दोनों ले लिया जाए तो फिर क्या होगा, am और ये gm और ये hm, ठीक है, ये क्या होँगे greater than equal to, greater than equal to, है ना चलेगा यानि कि am greater than equal to gm, gm greater than equal to hm से होगा, चलेगा, आगे चलेंगे question number 83 देखेंगे किया कि कीमत आधारित जीवन सूचकांक, CLI को प्रदर्शित किया जाता है, है ना अब देखें, कीमत आधारित जीवन सूचकांक यानि कि CLI को किस से प्रजेंट किया जाता है तो CLI पर निकालने का formula क्या है हमारा, sigma pn q0 है ना, sigma pn q0 divided by sigma p0 q0 pn क्या है, n क्या दिखा रहा है, वो 30 year दिखा रहा है और 0 क्या दिखा रहा है, base year दिखा रहा है यानि कि अगर हम बात करते हैं याँपे, क्या क्या है हमारे पास pn क्या है qn क्या है और p0 क्या है q0 क्या है ये सब भी जान लेते हैं देखे गए याँ पर शियलाई निकालने के लिए भाई ये क्या है ये हमारा है प्राइस प्राइस आफ करेंट एर करेंट एर मतलब कि उस एर में कितना प्राइस था क्यू एन का मतलब हो गया कि क्वांटिटी की बात कर रहा है है ना क्वांटिटी क्वांटिटी आफ करेंट एर और पी नॉट की बात करें तो ये क्या कह रहा है ये बेस एर की बात कर रहा है ना प्राइस आफ बेस एर प्राइस आफ बेस एर बेस एर और Q naught क्या कर रहा है quantity of base year quantity of base year ठीक है तो कौन सो अप्षन सही होगा CLI निकालने का फार्मूला क्या sigma P and Q naught divided by sigma P naught Q naught into 100 इससे CLI को calculate किया जाता है कीमा ताधारित जीवन सुचकांग को calculate करते है revolution 84 देखेगा question 84 में कहिराई कि 30 applause 20 30 वा 20 आकार के दो नमूनों का माध दिक्रम्षा इतना और इतना है मान भीचलन इतना और इतना है तब शभी 50 आकार के 30 वीज पचास आकार के नमूनों के साथ मान भीचलन निकालना है तो देखेगा यहाँ पे हम कुछ चीज़ें है नोड करवा देते हैं हैना calculation नहीं करवाएंगे calculation आप करोगे हैना वरना बहुत time लग जाएगा तो देखेगा हम यहाँ पे लिख रहे हैं यह है n1 यह है यहाँ पे n1 n1 का value दिया गया है 30 और n2 का value दिया गया है 20 फिर इसके ब माननक विचलन की ओ गया मतलब हो गया यह नुव वन हैना मानक विचलन कीतना होगया एक का सोला दिया है और 1 का दिया गया है पचीछ दिया गया है तो आब हमसे कहना क्या चाहरा है वह कह रहा है कि आप इनका एक साथ पचास नमूनों का standard deviation ग्याद कीजिए तो standard deviation हम ग्याद करें उससे पहले standard deviation का formula हम आपके बीच में रख देते हैं इन दोनों का 1 और 2 का दोनों का standard deviation एक साथ निकालना है इसके लिए formula होता है root new 1 square n1 plus new 2 square n2 plus plus फिर होता d1 square n1 plus d2 square n2 divided by root के अंदर ही रहेगा divided by n1 plus n2 n1 plus n2 अब देखेंगा हमें सब कुछ पता है n1 पता लेकिन d क्या है d1 d2 क्या है वो नहीं पता तो हम आपको यहाँ पे d1 d2 बता देते हैं तो d1 क्या होगा यहाँ पे हमारे पास वो हो जाएगा x1 bar minus x1 bar minus x12 x12 मतलब क्या है x12 क्या है दोनों का combined जो होता है उसे x12 बोलते है ठीक है अभी x12 का क्या formula होगा वो बताते हैं आपको d2 is equal to क्या हो जाएगा x bar 2 minus x12 चलेगा अब इस formula में बाद में रखेंगे उससे पहले हमें जरूरत है किसकी x12 की x12 का जो formula होता है वो होता है n1 x bar 1 plus n2 x bar 2 divided by n1 plus n2 divided by n1 plus n2 सारी values रखेंगे यहाँ पर value रखेंगे जब भी तो सारी value रखेंगे calculate करिएगा जो x12 की value आएगी ना x12 की value जो आएगी वो आएगी 57 कितनी आएगी शत्तामन आएगी तो यहाँ पर रख देंगे यह हो जाएगी हमारे पास x bar कितना दिया गया है यह दिया गया है x1 bar दिया गया 55 55 minus 57 आजाएगा minus का 2 और यह आजाएगा कितना 60 minus का 57 यह आजाएगा 3 div 1 d2 आगया x12 हमारा 57 आगया सारी values को क्या करना रख देना यहाँ पर है ना calculate आप करोगे रख में देता हूं इसे है ना यह value यहाँ पर रखेंगे रखेंगे तो कितना हो जाएगा यह तो 256 हो जाएगा 16 का square हो जाएगा भाई है ना new1 square 16 का square कितना हो जाएगा 256 गुड़े n1 n1 का value कितना है 30 प्लस new2 कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 625 गुड़े n2 n2 का value दिया गया है 20 प्लस d1 square दोका square यानि कि 4 4 गुडे n1 n1 कितना है 30 प्लस d2 square थिंतरी ग 9 गुडे n2 n2 का value क Griff forecasts की एगा यह 20 दिया गया है ना divided by n1 plus n2 divided by n1 plus n2 n1 और n1 2 की value कितनी यह 30, 20, 50 हो जाएंगे है ना अब इन्हें आप calculate करिएगा जब आप इन्हें calculate करेंगे multiply करेंगे तो यह multiply करके जो भी divided यहाँ पर यह नंबर आएगी वो आ जाएगी आप calculate करिएगा इससे यह आगई मालो आ जाएगी calculate करने पर 2048 बटा 5 20.23 20.23 है ना तो यहाँ पर डी option correct हो जाएगा कौनसा option से हो जाएगा डी option correct हो जाएगा चलिएगा next question देखेंगे question number 85 question number 85 में यह वाली जो भी ने दी गई है इसको equal है दोनों के है ना हमें value पी की निकालनी है तो पहले हम क्या करें इसको rationalize कर लेते हैं देखेंगा फिर दोनों के equal कर देंगे तो यह वान अपान दिया गया one प्लस में कितना है root 3 प्लस में दिया है root 5 क्या करेंगे भाई किशे हम multiply करेंगे उपर और निच्चे हम target लेके चल रहे हैं कि पहले root 5 को बिदा कर दिया जाए तो यह कितना हो जाएगा one plus root 3 को एक bracket बना दो है ना और बीच वाले का sign बदल दो यह कितना हो जाएगा minus का हो जाएगा root 5 divided by यह कितना हो जाएगा one plus का root 3 का holy square a plus b a minus b यह कितना हो जाएगा root 5 का square यह कितना आ जाएगा इसे चुप चाप रहने दीजिए यह हो जाएगा one plus under root 3 minus का under root 5 divided by नीचे कितना हो जाएगा one plus three one plus three हो जाएगा यह 4 बन जाएगा one plus का under root 3 minus का under root 5 divided by 2 under root 3 minus 1 उपर multiply करो फिर से अभी क्या करो रेसलाइज करना है फिर से करना पड़ेगा क्योंकि root 3 आ गया है ना साथ तो 6 बन जाएगा फिर इसके साथ multiply करेंगे तो कितना जाएगा दो अंडरोट 3 का multiply होगा तो यह जाएगा दो अंडरोट 15 दो अंडरोट कितना हो जाएगा 15 फिर एक का multiply कर दो एक one plus अंडरोट 3 minus का अंडरोट 5 divided by a plus b a minus b 2 अंडरोट 3 का square या निकी चारती है 12 minus 11 बचेगा है अब देखो हमें मतलब क्या है इस से बराबर करना यह क्या दिया गया प्लस अंडरोट 3 क्यू प्लस अंडरोट 5 आर प्लस अंडरोट 15 s is equal to कितना हो जाएगा यह देखेगा equal to कितना हो जाएगा देखो यहाँ पर 6 1 7 हो जाएगे 6 1 7 7 7 बटा 11 हमने कर लिया फिर क्या है देखो 2 अंडरोट 3 यह है एक अंडरोट 3 यह है तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगे 3 अंडरोट3 ना बटा 11 ठीक है और इसके बाद देखो यहाँ पे अंडर रूट 5 कितना है माइनस का अंडर रूट 5 बटा 11 माइनस कितना हो जाएगा 2 अंडर रूट 15 बटा 11 इतना हो जाएगा अब compare करेंगे तो P का value 7 बटे 11 आएगा Q का value कितना आजाएगा 3 बटे 11 आजाएगा और R का value आजाएगा माइनस का 1 बटे 11 और S का value कितना आजाएगा वो आजाएगा माइनस का 2 बटा 11 फिराल हमें question पीम पूचा गया तो हम यह जिसके साथ कुछ भी नहीं free है उसे माल लेते हैं P कितना हो जाएगा उसे निकाल देंगा 7 बटा 11 कौन साफ्षन सही हो जाएगा 7 बटा 11 पहला option 85 में correct हो जाएगा चलेगा 86 देखेंगे क्यारा एक बिश्यम सम्मित आविू का करम नहीं हो सकता दोखो यह भी हो सकता है यह भी हो सकता है और यह भी हो सकता है जो बिश्यम सम्मित आविू होगा बिशम शम्मित आवियू का जो क्रम होगा वो 2 हो सकता है, 6 हो सकता है 3 हो सकता है, लेकिन यहाँ पे कभी भी एक नहीं होता है ना किसी भी बिशम शम्मित आवियू का क्रम एक नहीं होता, ठीक है चलेगा आगे, 87 तेरा 2 आवियू A और B विप्रीत क्रम में होंगे, देखो दोनों विप्रीत क्रम में तब होते हैं, जब कभी भी AB वराबर आजाए, माइनस का BA आजाए, तो दोनों आभी विप्रीत क्रम में माने जाते हैं, ठीक है, चलेगा, 88, करा 88 निम्न में से सत्य कथन है, करा कौन सा सत्य कथन है, तो देखें यहाँ पर पहले दूसरा देखो आप करा यादि ए कोई भी आवी हूँ एड़ॉइंट-A आप एड़ॉइंट-A तो एक रा उसके एक्कोल होगा है एसा तो होता नहीं तो यह भी क्या है अश्रत्यकतन है फिर क्या करा एड़ॉइंट-A एड़ॉइंट-A ड्योंड-B जो होत और यह एक त्रेवुजाकर मैट्रिक्स है ना एक त्रेवुजाकाराभी यह का मतलब क्या हुआ 1시 1 और यह मतलब खोता है की सारे लिमने इसका मतलब की होता है कि सारे एलिमेंट्स एना मैंसारे ऐलिमेंट्स डापनारे दीद notor और उपर साइड कि नीचे साइड कि साथे सारे कुछ होंगे डिजिट डा ये कैसा है हमारे पास ये ट्रेंगूलर मैंत्रिक्स है या नहीं को सका मौट वो निकाल लिजे ये स्लोधिक स्राडिक कितना जाएगा, वन आ जाएगा, अब देखेगा, अब स्राडिक वन आ गया, इसका एडजॉइन टे निकाल लो, एडजॉइन टे कैसे निकालते हैं, इन दोनों का क्रम बदल देते हैं, तो यह वन वन ही रहेगा, फिर इन में माइनस लगा देते हैं, माइनस लगा वन माइनस वन जीरो वन डिवाइड़ बाई ये दिया गया वन यानि कि अब देखिए आप ये आ गया वन माइनस वन जीरो और वन यानि कि हम ये देख रहे हैं कि ये भी क्या है एक त्रभुजाकार मैट्रिक्स मिली है हमें एक ट्रेंगुलर मैट्रिक्स मिली है यानि कि ए अगर त्रिभुजा कार मैट्रिक्स है तो A inverse भी एक त्रिभुजा कार आवियू ही होगी चलेगा, question number हम देखेंगे 89, question number 89 कह रहा है, माल लीजिए कि हमारे पास कोई 3 cross 3 की मैट्राइसेस है A है, B है, C है E, F, G है, H, I, J है ना, कहारा प्रतेक को अगर हम 3 से multiply कर दें, रो को भी प्रतेक अवयो को, है ना, चलो इसे 3 से multiply किया, इसे किया इसे किया, इसे किया, इसको किया, इसको किया, 3 से multiply सबसे अब हम क्या करेंगे, तो कोष़ determinant हमारे पास क्या थी, यह पहले वाली थी, जो कहा जाए है ना कितना 3 से multiply किया गया है किसमें ए में तो यह जब भी 3 क्रॉस 3 की होगी जितनी क्रॉस इतनी क्रीक होगी उत्व पावर उपार आ जाएगी और वो चुप चाप determinant A हमारे साथ रहेगी यह कितनी हो जाएगी 27 27 इन्टू determinant A हो जाएगा यह ठीक है चलिएगा कौन साफ्षन से हो जाएगा यह सी ओप्सन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा 90 देखेंगे question number 90 में कह रहा है कि यह समी करणों का हल है तो के कामान देखो समी करणों का हल जिकालने के लिए में क्या करना होगा x, xy, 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 3 एकोल टू 0 होगा पहले वाली को अब ले लो 1 2-3 और यहां से देखो क्या आ जाएगा X तो है नहीं यह 0 है और यह दी गई है 2K प्लस 1 और यह दी गई है 1 चलेगा इसे कैलकुलेट कर यह भाई इसे कलकुलेट करेंगे तो देखो यह 0 है यह 0 अब K प्लस 1 लास्ट में जाएंगे K प्लस 3 इंटू कितना आ जाएगा यह चोड़ जाएगा यह चोड़ जाएगा यह यह आजाएगा 2K प्लस 1 माइनस 0 जीरो इस इकोल टू 0 कि यह आ जाएगा के is equal to minus three और आएगा के इक उक्वाल टू उक्वाल टू-3 को सैटिसफ़ाइट करवा लोगे हैं ना, cage equal to minus 3 रखो गे तो देखो यहाँ पर यहाँ पर satisfied cage-to minus 3 नहीं कर रहा, नहीं कर रहा ना, इसका मतलब cage-to minus 3 को हम reject कर लेंगे, यह reject हो गया, यह वाण नहीं हो सकता, क्याएक value minus 3 नहीं हो सकती, अब एक बटे sympathetic कर लिजेगा आराम सेटिस्काइड हो जाएगा यानि कि option यहाँ पे बी क्या होगा correct होगा चलिएगा देखो यह 91 में दिया गया है कि अगर हम देखो यहाँ पे एक काम करते हैं इसका हम सिर्फ अगर एक पद ले लें है ना एक पद का जोड़ कितना आना चाहिए उतना है आने एक बटे एंडरूट 7 पड़स औरूट 3 निलब ये आ रहा है और ये आ रहा है लेकिन ये दोनों option नहीं आ रहे है도 साथ प्लस अंडरूट 3 यानि कि option नहीं हो सकता और ये भी नहीं हो सकता क्योंकि बटे में तो हैं यहाँ नहीं आपके कुछ यानि कि पहला और दूसरा य यहां पे भी क्या करना है हमें 2 पद लेना है तो पहले इसे हल कर लेते हैं दो connects लेते हैं इसके ऊपर वाले के देखते हैं कितना आता है फिर एंद बराबर दो एंध। से किसी दोनों में जो सटिस्फाइट कर जाएगा वह एंसर हो जाएगा तो कितना हो जाएगा देखो यहां पर रूट 3 और प्लस का रूट सेवन लिखा मल्टिप्लाई करो इसका यह रूट सेवन मल्टिप्लाई रूट आ जाएगा अगला वाला root 11 माइनस का root 7 divided by हो जाएगा 4 है ना अब इन दोनों को add कर लेते हैं वो कह क्या रहा है अब दोनों को add कर लो यहाँ पे add करेंगे इसका value कितना आया यह आ गया हमारे पास 4 LCM ले ले लें दोनों में चार ले लो LCM तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा root 7 माइनस का root 3 plus root 11 माइनस का root 7 यह और यह cancel हो गए कितना बचा भाई यह बचा root 11 माइनस का root 3 divided by 4 multiply कर दो इसका उपर नीचे 11 माइनस का root 3 plus का root 3 है ना conjugate का multiply किया हमने अब क्या हो जाएगा उपर कितना हो जाएगा 11 माइनस 3 8 8 बचे 4 into root 11 plus root 3 काड़ दीजिए 4 दुनिया 8 यानि कि आ जाना चाहिए 2 बचे root 11 plus root 3 वो option तलासना है जहाँ के n बराबर 2 रखने पर देखो यहाँ पर उपर तो 2 आएगा नहीं तो यह option खतम option B बचा है बस option B को try कर लेंगे वैसे अब try करने के जरूरत नहीं है एन बराबर 2 रखो भी में तो 2 बटे under root कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 3 plus 4 दुनिया 8 plus under root 3 2 बटे यह आजाएगा under root 11 plus under root 3 कौन से option से देखो यह दोनों match-match कर रहे है कौन से option से होगा यहाँ पर option 91 में option B correct होगा 92 92 में करा एक शमीती के 5 पुरूस ना कितने पुरूस है 5 पुरूस है जिने बिठाना है तो यह लो यह M1 है और यह है M2 यह है M3 चलो M3 को बिठाते है M3 और यह है M4 और यह है M5 है ना अब एक आदमी को हम रखेंगे fix कोई एक आदमी fix करो उसके हिसाब से 4 तरफ बिठा दो मालो हमने इस बेक्ति को fix कर दिया ठीक है तो अब इनको कितने प्रकार से arrange किया जा सकता है 4 factorial प्रकार से एक आदमी तो fix रखने पड़ेगा अच्छा इसके बाद देखो इनकी बीच में कहरा है कि कभी एक साथ ना आये कभी भी दो महिला एक साथ ना बैठे कितने प्रकार से महिलाओं को बिठा जा सकता है एक महिला दो महिला तीन महिला चार महिला पांच महिला पांच में से कितनी महिला हैं हमारे पास कितनी हैं दो पांच प्रकार से बिठाया जा सकता है तो पांच महिलाओं को सोरी पांच प्रकार से बिठाने की जगा है कितने महिलाओं को बिठाना है दो महिलाओं को तो 5P2 प्रकार से इन्हें बिठाया जा सकता है और 4 फैक्टोरियल प्रकार से मनुस्यों को बिठाया जा सकता है अब दोनों क्या है? सोतंत्र घटना है यानि कि 4 फैक्टोरियल और यह हो जाएगा 5P2 है ना दोनों सोतंत्र घटना है बटा में कितना तीन परकार से नहीं बिठाया जा सकता है कौन सा अप्सन सही हो जाएगा 92 में ऑप्सन सही हो जाएगा आएगा 93 देखेंगे प्रस्षरंख्या 93 देखें कि प्रसेशन क्या 93 में कह रहा है कि a n is equal to इतना दिया गया है अब एक काम हम यह करेंगे यहां पर हम ले रहे हैं सिर्फ n is equal to 1 ले रहे हैं एक पद पर हम काम कर रहे हैं n is equal to 1 रखो और देखो इसकी value कितनी आएगी तो भाई यहां पर रखेंगे a n a1 कितना आजाएगा a1 is equal to आजाएगा शिग्मा है ना कहां से r is equal to 0 शुरू हो रही हम n की value कितने ले रहे हैं 1 ले रहे हैं एक ही पद ले रहे हैं 1 by n c 0 अब इसे r का value कितना है r का value अभी में decide नहीं किया ना अब इस r तो रखेंगे ना कहां से 0 से एक तक शुरू हो रहा है ठीक है तो कितना हो जाएगा भाई अ से निकाल लीजिए इसकी value देखो कितनी आ जाएगी अगर हम क्या लेंगे हमें निकालना इसकी value यह कह रहा किसके बराबर होगा a1 is equal to 2 आ गया है हमें पता है a1 is equal to कितना गया 2 अब हमें निकालना यहां पर भी हम उतने ही पद लेंगे जितने वहां पे लिए है r is equal to 0 से हम कहां तक ले रहे हैं 1 तक ले रहे हैं न की value हम कहां तक ले रहे हैं 1 ले रहे हैं ठीक है कितना हो जाएगा r बटा में 1cr चलिएगा पहले r की value 0 0 बटे 1c0 फिर r की value 1 तो 1 बटा में आ जाएगा 1c1 यह कितना आ जाएगा भाई इसकी value आ गई हमारे पास यह तो 0 हो जाएगी और 1C1 की value कितनी हो जाएगी 1 हो जाएगी कितनी हो जाएगी 1 अब देख लेते हैं कहाँ पे n बराबर 1 रखने पर n बराबर 1 रखने पर 1 आ जाएगा तो देखो यहाँ पे n बराबर 1 रखेंगे यह 0 आ जाएगा यह तो हो नहीं सकता यहाँ पे n बराबर 1 रखेंगे देखो यह 1 गुड़े 2 भई A1 की वैलू यह कितना हो जाएगा 1 into A1 यानि कि 1 into 2 बराबर 2 आ जाएगा यानि कि यह option भी नहीं हो सकता आना क्या चाहिए किसके बराबर 1 आना चाहिए तो यहाँ पे देखो 1 into A1 बटा 2 A1 का वैलू कितना दिया गया है यह दिया गया है 2 2 by 2 is equal to 1 2 by 2 is equal to 1 यानि कौन सा option सही है C option यहाँ पे correct हो जाएगा ठीक है चलेगा आगे चलेंगे 94 पे है 94 में कह रहा है इसका योगफल ग्याद कीजिए इससे हम लिख सकते हैं कि 1 factorial अब देखो इसका इसका sum क्या आ जाएगा इसका अगर हम sum निकालने चाहें यानि कि SN निकालना चाहें तो कितना आ जाएगा वो आ जाएगा उपर कितना आ जाएगा भाई sigma sigma n cube बटा में नीचे कितना आ जाएगा n factorial sigma n cube बटा कहां तक शुरू हो रहा भाई यह n is equal to 1 से कहां तक जा रहा infinite तक जा रहा है और इसकी direct value होती है 5e कितनी होती है 5e यह value आपको याद होनी चाहिए नहीं याद है तो आप इसे फिर से तोड़ना शुरू करेंगे n cube क्या करोगे n minus 1 नीचे n minus 1 लिखोगे n into n minus 1 फिर n n कटेगा n square फिर convert करते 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 है ना कर लीजेगा ठीक है चलिएगा आगे चलेगे वैसे करना काओ कहो तो करके बता दें हैना कैसे आएगा 5 ही आएगा तो यहाँ पर 5 ही कोई option नहीं दिया गया है यह आजाएगा n square बते n minus का 1 factorial अब एक काम करना हम चाह रहे हैं यह कि एक यहाँ पर घटा दें और एक जोड़ दे हैना उपर से n को खतम करना हमारा लच्छ है तो यह देखो n minus का 1 हो जाएगा और यह n plus 1 हो जाएगा और divided by हो जाएगा n minus 1 और आगे इसे पीछे ले जाओ यह n minus 2 factorial हो जाएगा भाई plus 1 बते n minus 1 factorial हो गया चलिएगा अब यह दोनों cancel हो जाएगे cancel हो जाएगे हना अब हमें चाहिए उपर n plus 1 है हमें minus का 2 चाहिए minus का 2 कर लिए तो plus का 2 भी करना पड़ेगा यह लोग पर क्या लिखा हुआ n plus 1 ही लिखा हुआ है नीचे divided by कितना हो जाएगा n minus 2 factorial और यह हो जाएगा चुपचाप लिखा है plus 1 by n minus r factorial है ना यह कितना हो जाएगा उपर देखो इसे वेक करेंगे और तो n by 1 by n minus 3 है ना n minus 2 है तो 3 factorial बन जाएगा अच्छा तीन बटे यह पहले से हमारे पास तीन बटा n minus 2 factorial है ना n minus 2 factorial और उसके बाद plus का एक बटा n minus n minus 1 है r नहीं है यहाँ पे है ना 1 है 1 factorial अब बताइए 1 e यह बन जाएगा plus 3 e यह बन जाएगे जो n बराबर 1, 2, 3 रखना शुरू करोगे तो यह बन जाएगे हमारे पास 5 e है ना वैसे आपको उपर याद रखना direct याद रखना कौन सा अफ़र सही होगा d चलेगा 95 पर चलेगा किरा किसी समस्या को हल करने का अनुपात के पक्ष में अनुपात यानि कि समस्या हल हो जाती है pa है ना समस्या हल हो जाती तब pa इस गुलटू कितना हो जाएगा तो को हल होने कि 3 है 3 बटा 7 अच्छा हल ना हो तो pa ड़ाइस बराबर कितनी हो जाएगी 4 बटा 7 इसके बाद हमसे कह रहा है b के विपक्ष में बिपक्ष में यानि कि अगर समस्या को हल करवाना है हमें तो 7 बटे 12 होगी समस्या को नहीं हल करवाना है तो 5 बटे 12 होगी यानि कि समस्या को हल करवाना है विपक्ष की बात हो रही है तो हल करवाना है तो 7 बटे 12 होगी और नहीं हल करवाना है समस्या को तो यह हो जाएगी क पांच बटा बारा कितनी हो जाएगी है पांच बटा बारा अच्छ अब समश्या के कह रहा है हल हो जाने की प्राइकता क्या होगी अब देखें समश्या के हल हो जाने की प्राइकता अगर हमें निकालनी है है ना कैसे निकालेंगे शमश्या के हल हो जाने की प्राइकता एक न बराबर ये क्या होता हम मान के चल रहे हैं कि ये इसके दोरा भी हल नहीं होगी और इसके दोरा भी हल नहीं होगी दोनों के दोरा ना हल किये जाने की प्राइकता हमने निकाल ली उसमें घटा दें तो समस्या को हल हो जाने की प्राइकता निकल जाएगी तो जाएगा वन माइ जाएगा इक्वल टू वन माइनस का पांच वटा एकाइस एकाइस में पांच घटा दीजिये कितना आ जाएगा शोलह 16 बटा 21 16 बटे 21 कौन सा option से हो जाएगा B option correct हो जाएगा कराई यदि किसी आभी हुशमी के रड़ में A B बराबर A C से हम क्या निक्सकर्ष निकाल सकते हैं कि B बराबर C ये दिया गया है माली जे हमें क्या A B is equal to A C दोनों तरफ A inverse से multiply कर दो A inverse A B is equal to A inverse A C देखो ये तो दोनों I हो जाएगे यानि कि I B is equal to कितना हो जाएगा I C यानि कि ये आगया B बराबर C हैना तो क्या कहरा है यदि यदि मोडुलस दिया गया है A यानि सोरी मोडुलस देटर्मिनेंट A is equal to कर रहा है अगर 0 हो तो यहाँ पर एक बात हमें याद रखनी है अगर ऐसा है और A inverse exist कर रहा है A inverse क्या कर रहा है exist करेगा if क्या हो determinant की value क्या हो does not equal to 0 हो क्या हो 0 हो तो कौन सो आफ़न सही होगा B हैना इससे ये निसकर्स निकाला जा सकता है कि A inverse यहाँ पर exist करेगा कब जब या independent matrix है या अधिश आभियू है अब दिखेगा हमें क्या निकालना है अगर यहाँ पर पहले निकालेंगे हम A square का value क्या निकालेंगे A square का value अगर A square 0 आ जाए या A cube 0 आ जाए हैना तो हमें क्या करेंगे multiply करेंगे multiply करेंगे कितना दिया है 1 दिया 1 दिया 3 दिया 5 दिया 2 दिया 6 दिया minus 2 minus 1 minus 3 1 1 3 और 5 2 6 है ना minus 2 minus 1 minus 3 हम क्या करेंगे multiply करेंगे भाई इसका multiply इसके साथ होगा कितना हो जाएगा यह 1 हो जाएगा 5 या निकिए 0 आ जाएगा कितना जाएगा जीरो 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 सारे आ जाएगे जीरो और यह माली जी आ गया थ्री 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 और यह आ गया माइनस वन आएगा माइनस वन आएगा माइनस वन आएगा है ना अब देख रहे हो ना आप यहां पर कि ए स्क्वेर कितना आ गया जीरो जब भी ए स्क्वेर प निल्पोटेंट मैंट्रिक्स हो जाएगा जब भी A square की value के आ जाए जीरो की आ जाए तो निल्पोटेंट मैंट्रिक्स हो गया चलेगा यहाँ पर कह रहा है कि का वर गंतराल क्या होगा 98 देखिएगा एक काम करेंगे हम इस डेल्टा को पहले थोड़ा सा स्वाल्व करेंगे डेल्टा इस उकोल टू अब क्या करें भाई R1 में R3 को एड़ कर दें R1 में R3 को एड़ करोगे तो यह आएगा माइनस का 1 और यह आजाएगा माइनस का साइन थीटा और यह आजाएगा 1 अब देखो सारे 0 दिये गए हैं डेल्टा अगर हम निकालना चाहना तो कितना निकल के आएगा यह आएगा 2 इंटो यह छूटेगा यह छूटेगा साइन स्कूर थीटा प्लस 1 कितना आजाएगा यह आजाएगा साइन स्कूर थीटा प्लस 1 यह आएगा डेल्टा क्या आगए हमारा साइन स्कूर थीटा प्लस 1 अब रेंज निकालनी है अब हमें पता है यहाँ पे की साइन स्क्वार थीटा की जो रेंज होती है वो क्या होती जीरो से वन होती है है ना हमें क्या लाना है यहाँ पहले तो हम दोनों तरफ प्लस वन कर दें इधर वन प्लस करेंगे इधर यह हो जाएगा और यह हो जाएगा साइन स्क्वार थीटा प्लस वन और इधर वन हमारे पास डेल्टा आ गया न तो जो डेल्टा गवरगंतराल इंपर जीरो से दो से चार तक कहां तक 2 से चार तक कौनस ऊप्शन से यह हो जाएगा उप्शन B98 में करेक्ट हो जाएगा चलेगा 99 देखेगा जैके 99 जो रोल है कि इसका करहा x y z समानतर शेड़ी में गुड़ प्में है रात्मक में या फिर समानतर शेड़ी है किस चीज में आमें यह नहीं पता लेकिन हम देखते हैं कि x y y z retail समानतर शेड़ी में एक काम ये कए हम पर हम पी का कोईRISE in P y बराबर 0 rther देते हैं तु रखोंगे यहां पर P बराबर 0 लग दिया वना कितना अएगा यह Y और यह X और यह Y और यह हो जाएगा Z और यह हो जाएगा Y और यह हो जाएगा Z यह है 0 और यह है Y और यह है Z E saal to 0 दियागा, MP की value अपने से 0 रख रहे हैं, कोई जरूरत नहीं है, उसकी फिराल, ठीक है, काम कर जाएगा, ऐसे, देखेंगा यहां पर, Y, यह चुट जाएगा, यह चुट जाएगा, YZ-YZ, YZ-YZ, यह तो पूरा 0 हो गया, माइनस का X, इंटू यह चुटेगा, यह चुटेगा, कितना हो जाएगा, Z-square, माइनस का 0 आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, प्लस का Y इंटू, यह और यह, कितना हो जाएगा, Z-Y, यह हो जाएगा, Z-Y, माइनस का 0, इकॉल टू, 0, यह देखो, यह भी 0 हो गया, माइनस का X X Z square plus Z Y square is equal to 0 एक काम करो Z यहां से common ले लो Z common ले लो एक Z को 0 की उधर भेज दो यह कह सकते हैं Z Y square is equal to Z X Z square एक Z से यह Z कट जाएगा यह जाएगा Y square बराबर X Z यह क्या दिखा रहा है कि X Y Z जो है वो किसमे है GP में है X Y Z किसमे है GP में 99 में कौन सा फुस जाएगा B option सा युजएगा 100 देखियेगा 100 में कहरा कि 7 आएतों की संख्या कितनी होगी दो को यहां पे horizontal line कितनी हो जाएगी 9 होती है vertical line कितनी होती है 9 तो number of आयतों की जो संख्या हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी हमें 2 vertical line horizontal line लेना है 9c2 दो vertical line लेना और किसी को भी हम ले सकते हैं है ना भाई किसी को भी हम ले सकते हैं आयद बनाने के लिए और यह दोनों क्या होंगे सुतंत्र घटनाएं होंगी और प्रशन, आपको याद होना चाहिए, तो आयतों की संख्या होगी यहां पे 1295 यानि की बी करेक्ट हो जाएगा चलेगा आज का लेक्टर यहीं तक कल मिलेंगे हम लोग इस 2011 के बचे हुए पार्ट्स के साथ यानि की क्वेस्चन नंबर 101 से लेके क्वेस्चन नंबर 125 तक चलेगा शुक्रिया आपका आपसे बहुत ही और सपोर्ट मिल रहा है लगातार आप अच्छा कर रहे हो मैं मुझे सपोर्ट कर रहे हो थैंक्यू जहीं लक्ष कोई भी बड़ा नहीं हारा वही जो लड़ा नहीं करते हैं क्वेस्चन नंबर 101 क्राय यदि बी कॉस्ट देखो यहां पे हमें कुछ नहीं करना बस थोड़ प्लस फिर लिखा हुआ है सी प्लस ए कॉस्ट बी प्लस ए प्लस बी कॉस्ट यह लिखा हुआ है है ना देखते हैं यहां पर काम ये करेंगे बी कॉस्ट ए प्लस ए कॉस्ट बी निकालो यहां से देखो ए कॉस्ट बी निकल आएगा यहां से ए कॉस्ट बी प्लस फिर यहां क्या बचा C COS है C COS A इसके साथ चाहिए हमें A COS C है ना A COS C तो यह वाला चला जाएगा प्लेस अब कौन बचा यहां पर C COS B C C COS B प्लस यहां पर B COS C मिल जाएगा B COS C अब देखो यहां पर यह किसके बराबर होता है यह होता हमारा C के बराबर और यह किसके बराबर होता है यह हमारा B के बराबर हो जाएगा और यह किसके बराबर होगा यह A के बराबर हो जाएगा यह किसकी जगह पे हम डिक सकते हैं क्य या एक्वल होगा यह एक्वल होगा यह प्रस्ट जानदार है ना लोग लिखा हुआ है तो लोग लिखा हुआ है तो इधर कर देंगे इसे तो यह कितना जाएगा यहां पर बेस में होगा है ना एकी पावर यू इसकोल टू यह नंबर आ जाएगी एकी पावर यू इसकोल टू आ जाएगा हमारे पास 10 45 प्लस थीटा बाई 2 करेंगे इसमें फॉर्मूला रखेंगे कितना जाएगा 1-1 प्लस 10 थीटा बाई 2 divided by 1-10 थीटा बाई 2 अच्छा साथ में ही हमें निकाल लेना यहां पर यू निकाल लेंगे तो यह उपर पहुंच जाएगा यह कितना जाएगा इसकी वैलू आ जाएगी 1-10 थीटा बाई 2 divided by 1-10 थीटा बाई 2 निकाल आया अब हमें निकालना है कॉस हाइपरबोलिक है ना क्या निकालना है कॉस हाइपरबोलिक यू अब देखेगा कॉस हाइप परबोलिक यू क्या होता है यह हो जाएगा एकी पावर यू है ना यू है तो यू हो जाएगा एकी पावर यू प्लस एकी पावर माइनस यू बटा में कितना है दो है ना बटे में दो हो जाएगा चलेगा रख लीजे यहां पर यह कितना हो जाएगा बाई यह हो जाएग थीटा वाई टू प्लश कर दो और यह जाए गा को तैन थीटा वाई टू डिवाइड बाई 있고 और यह we One-10 थीटा-Y2 एक कोस्ठख मेँ और One-10 थीटा-Y2 एक कोस्ठख मेँ ऑपर क्या होजाए गोल स्कूर ओपन करेंगे तो क्या बचेगा यहां पर देखो ट्व square theta by 2 divided by 2 तो यह रहेगा देखो यहाँ पर 1 minus 10 theta by 2 1 plus 10 theta by 2 यह क्या हो जाएगा 1 minus 10 square theta by 2 1 minus 10 square theta by 2 को हम open कर देंगे क्या करेंगे sin cos में change कर देंगे तो यह कितना जाएगा cos square theta by 2 2 नीचे minus sin square theta by 2 divided by कितना cos square theta by 2 1 plus 10 square theta by 2 देखो 2 से 2 काट दो कट गया यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 6 square theta by 2 और यह देखो cos square theta by 2 minus sin square theta by 2 यह किसके बराबर होता है यह होता है बराबर cos theta का formula हो जाएगा cos theta 1 by 1 by दिया गया क्या cos square इसे यहीं ले लो तो कितना हो जाएगा 6 square theta by 2 तो यह दोनों cancel हो जाएगे 1 by cos theta किसके बरावर हो जाएगा sec theta किसके बरावर हो जाएगा sec theta कौन सा option सही होगा यहाँ पे a option क्या होगा correct हो जाएगा चलेगा question number देखेंगे 103 question number 103 के लिए मैं आप से थोड़ी सी बात करनू इससे पहले हैना इस question को करें उससे पहले छोटी सी थोड़ी सी बात है देखेंगे यहाँ पे हमें formula पता होना चाहिए एक तो पहले हमें पता होना चाहिए कि इसका tan hyperbolic inverse x tan hyperbolic inverse x का formula होता है 1 by 2 log log 1 plus x divided by 1 minus x कभी कभी यह formula ही direct पूछ लिए जाते हैं ठीक है अच्छा इसके बाद cos hyperbolic inverse x का क्या होता है वो होता है log log x plus root x square minus 1 फिर होता है sin hyperbolic inverse x sin hyperbolic inverse x किसके बराबर होगा यह हो जाएगा log x plus root x square plus 1 अब इसमें इसे use कर लिजे यहाँ पे है न sin x की जगा पे कितना दिया गया है तीन दिया गया है इस formula का यहाँ पे use करना है हमने क्या बताया आपको shine hyperbolic inverse x shine hyperbolic inverse x is equal to क्या होता है यह होता है log x plus root में x square plus 1 रख देते हैं यहाँ पे कितना रखना है x की जगा पे 3 रखना है तो यह हो जाएगा shine hyperbolic inverse 3 shine hyperbolic inverse 3 shine hyperbolic inverse 3 रख दीजे भाई यह हो जाएगा log यह हो जाएगा 3 plus root 3 का square plus 1 है न यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा log 3 plus 9 10 हो जाएगा है न लॉग 3 plus root 10 log 3 plus root 10 कौन सा option से हो जाएगा a option correct हो जाएगा 104 104 देखेगा 104 भी मतलब है तो छोटा question लेकिन बहुत बड़ी बात है देखेगा बहुत लोग गलत कर देते हैं इसके अंदर root में क्या करते हैं दोनों को multiply करके 36 यह वाला option tick कर देंगे जबकि ऐसा नहीं है है न देखेगा यहाँ पर यह दिया गया है minus का root 6 और यह दिया गया है minus का root 6 है ना बहुत से लोग क्या करेंगे दोनों का square कर देंगे 36 निकाल देंगे है ना अब देखे मैं इसकी value निकाल ली है है ना इसके value निकाल ली हम क्या करेंगे इसे अलग करेंगे root 6 को अलग करेंगे और इससे लेख सकते है minus 1 अलग कर देंगे फिर अगले वाले को इसी तरस करेंगे root 6 और root minus 1 अलग कर देंगे root 6 और root 6 दोनों से मिला के कितना निकल जाएगा 6 और ये कितना होता है ये i होता है और ये वाला कितना होता है i ठीक है ये root 6 और root 6 मिला के 6 बन जाएगे है ना root हट जाएगा दोनों का ये i square ये 6 i square i square का value कितना होता माइनस वन यह कितना हो गया माइनस का 6 कौन से हो जाएगा यहां पे बी ओप्सन करेक्ट हो जाएगा modulus 1 आना चाहिए दिया है तो देखें यहाँ पे इसका modulus कितना हो जाएगा भाई इसका modulus हो जाएगा modulus modulus beta is equal to कितना हो जाएगा यह हो जाएगा minus i का modulus और minus i का modulus क्या हो जाएगा एक ही हो जाएगा है ना कितना हो जाएगा एक हो जाएगा चलेख अब यहां पर रख दीजिये यह रखेंगे यहां पर तो कितना जाएगा बीटा माइनस का अलफा डिवाइड़ बाई अच्छा इसमें हमें निकालना क्या है अलफा बार भी चाहिए हमें तो अलफा बार का मतलब कि अलफा के कंजूगेट क्या हो जाएगी माइनस की के लोग हो जाएगी कांजूगेट में क्या करते हैं रिपीट कर देते क्या करते हैं जब भी कंजूगेट हमें निकालनी होती है तो हमें क्या करना होता भाई हम आई की जगा पे माइनस i replace कर देते हैं यह लोग अगए कर दिया तो यह आ गई हमारे पास alpha बार इसके conjugate आ गई alpha minus beta 1 minus alpha बार और कितना beta चलो b की beta की value रखें यहापे minus का i है alpha कितना है वो भी i है divided by 1 minus alpha कितना है minus का i और beta कितना है beta भी दिया गया है minus का i modulus उपर कितना हो जाएगा minus का 2i बटे नीचे कितना हो जाएगा 1 minus देखो दोनो प्लस के हो जाएगे और यह हो जाएगा i square यह हो जाएगा minus का 2i divided by देखो i square की value minus 1 रखोगे तो यह plus का 2 हो जाएगा नीचे 2 से 2 कंसील हो जाएगा modulus के अंदर क्या पचा minus का i कि-I का modulus क्या हो जाएगा ? रप्लस का one मौडूलोश ड़ेगा ? क्या होगा ? आरे वही तो होता है A square plus B square होता है root के अंदर है न आ A वाला तो 0 है, plus ये हो जाएगा one का square, यानि कि one तो ही आएगा minorities बनका square कितने हो जाएगा ? वही आ जाएगा वन आ जाएगा इसका मॉडूलेश है ना कौन सा अप्षन से हो जाएगा यहाँ पर C option करेक्ट हो जाएगा कौन सा अप्षन से हो जाएगा C option करेक्ट हो जाएगा चलिएगा इसके बाद देखें question number 106 question number 106 में कह रहा है कि Z X हमिश्च संख्या है और दिया गया हमें देखो यहाँ पर यह दिया गया है क्या दिया गया है कि Z square plus Z plus 1 is equal to 0 को संतुष्ट करता है यदि N का गुलक जो N है 3 का गुलक नहीं है मिश्च 3 का गुलक नहीं है N तो करा इसका मान गयात करो है न किसका निकालना हमें Z की पावर N plus Z की पावर 2N अच्छा N का गुलक नहीं है तो यह काम करते हैं यहां से हम ले लेते हैं N बराबर 1 रख दें N के गुलक की हम बात ही नहीं कर रहे है N जो 3 का गुलक थोड़ी है N बराबर हमने 1 रख दिया तो देखिए कितना आ जाएगा यह आ जाएगा Z plus Z की पावर 2 है ना यानि कि हमसे मान किसका पूछा है Z plus Z की पावर 2 यहां से निकाल दो यह मान तो यह Z plus Z की पावर 2 इस गुलकर कितना हो जाएगा M इनस का वन हो जाएगा कितना हो जाएगा M इनस का वन अच्छा इसमें Options नहीं दिये गएं ए risking यहां दिये गए हैं कौने Offense हो जाएगा ।You Option यह आ पर करेक्ठ हो जाएगा आगे चलेंगे कह रहा है कि z minus i और z plus i से प्राप्त बिंदुपत क्या होगा एक काम करते हैं ऐसे प्रश्णों में तुरंती क्या करना है z की जगा पे रख देना x plus i y रखो यहाँ पे तियो हो जाएगा modulus x plus i y तो x minus 1 को एक तरफ रख लो plus i y real part एक तरफ रख लो imaginary part यहाँ पे कितना हो जाएगा x plus i ले लो common y plus 1 अलग हो गया x minus 1 अलग कर लिया हमने i y हो गया x plus i into y plus 1 अलग हो गया है ना दोनों तरफ क्या करो अब दोनों तरफ आप ले लो mod mod ले लो mod कितना आ जाएगा real part का square plus imaginary part का square is equal to root इधर कितना हो जाएगा real part का work है ना यह real part का work हो जाएगा plus imaginary part का work हो जाएगा root दोनों तरफ आप हटा सकते हैं work कर देंगे तो हट जाएगा यह क्या हो जाएगा x square minus का 2x plus का 1 plus y square is equal to x square plus y square plus का 2y plus का 1 cancel कर दें x square x square कर जाएगा y square से y square कर जाएगा है ना y square से y square कर गया 1 से 1 कर गया है ना कितना हो जाएगा minus का 2x is equal to 2y यह कह सकते हैं x plus y is equal to 0 x plus y is equal to 0 यानि कि y बराबर minus x और y बराबर mx की प्रकार की जितनी भी रेखाएं होती हैं कर जाती है origin से होके जाती है origin से यानि मोल बिंदू से जाने वाली शरल रेखा का शमी करण हो जाएगा समझ गये ठीक है आगे चलेंगे question number 108 प्रस्ण संख्या 108 वो एक बहुत ही बहतरिन question है देखते हैं यह लिखा हुआ x square minus 2x cos theta देखे यहां से अगर हम x निकालना चाहें वैसे तो answer इसका याद होता है x is equal to कितना हो जाएगा minus b तो minus minus तो plus हो जाएगा minus already है क्योंकि यहां पे तो यह हो जाएगा 2 cos theta plus minus under root b square कितना हो जाएगा 4 cos square theta minus 4ac तो यह 4 हो जाएगा और divided by 2a तो 2 आ जाएगा कितना हो जाएगा अब 2 उपर से common ले लो तो कितना जाएगा भाई यह cos theta आ जाएगा plus minus देखो यहां पे 4 common लेंगे तो cos square theta minus बनाएगा minus भी common ले लेना तो minus की जो common लोगे तो root i बन जाएगी root minus 1 i बन जाएगा और 1 minus sin square theta बनेगा 1 minus cos square theta बन जाएगा फिर वो sin square theta हो जाएगा तो उस से root के बाहर sin theta निकल आएगा divided by कितना है 2 है 2 से 2 को cancel कर देना यहां पे सिर्फ एक ले लो x को यह ले लो x की power में कितना हो जाएगा यह x की power में यह हो गया भाई cos theta plus i sin theta प्लस वाला ले लो ठीक है तो x की power n कितना हो जाएगा अब x की power n निकाल लो x की power n बराबर कितना हो जाएगा demivers theorem यहां पे apply कर देंगे demivers theorem apply करेंगे है ना power n है यह n कहां आ जाती है angle में आ जाती है तो cos n theta plus i sin n theta हो जाएगा अच्छा इसी तरह तो 1 by n है 1 by x की power n तो कितना हो जाएगा 1 by x की power n का मतलब हो गया x की power minus n is equal to तो minus n रख देना तो यह cos n theta minus का i sin n theta बच जाएगा है ना बन जाएगा अब दोनों को add करतो दोनों को हम add करेंगे कितना x की power n plus 1 by x की power n is equal to कितना हो जाएगा भाई दोनों add करोगे देखो यह और यह cancel हो जाएगे बचेगा कितना यह जुड़ जाएगे दोनो 2 cos n theta कौन साफ़न सही हो जाएगा 2 cos n theta के लिए c option यहाँ पर correct हो जाएगा चलिएगा question number 109 कराएगा इकाई के 90 मूल होंगे इकाई के 90 मूल यानि कि यहाँ पर बात हो रही है cube root of unity की बात नहीं किसकी बात कर रहा है इकाई के 90 मूल माल लेते हैं कि 3 मूल हो गया हमारे पास क्यूब वाली बात कर लेते हैं एक one हो गया एक omega हो गया एक omega square हो गया देखो यहाँ पर यह तीनों किसमे होते हैं GP तो इकाई के 90 मूल किसमे होते हैं GP में होंगे यानि कि गुड़ोत्तर स्रेडी में होंगे हमेशा याद रखेंगे भीने हैं इस एक सुद 10 देखेंगे देकर एक सुद 10 का रहा है कि त्रभुज क सेअध ट्रभुज आप देखिया है को है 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 यहां पर इस दो निरुपईर कर देते हैं सैंध कि है यह आई जेट हो जाएगा तो यह परिमार यहां से प्रेजेंट हो जाएगा आई जेट अच्छा इसका चेत्रफल क्या हो जाएगा एक बटे दो आधार आधार कितना है modulus mod of z into iz is equal to 50 तो यह कितना हो जाएगा modulus z into i का तो 1 हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा modulus z हो जाएगा 52 कितना हो जाएगा 100 हो जाएगा और z square is equal to हो जाएगा 100 और z is equal to कितना हो जाएगा 10 कौन सा अफ़न सही हो जाएगा शी option यहाँ पर correct हो जाएगा है ना दूसरा तरीका यह हो सकता है कि यहां से हम लोग x plus x plus i y में माल लें फिर निकालें है ना तो आराम से निकल जाएगा अब देखेगा किरा x square minus y square यह दिया गया है इसके बड़ी आसानी से किये जा सकते हैं बहुत इसमें कुछ है नहीं factor भी किया जा सकता है trick भी लगाई जा सकती है ना x y और z सभी को one रखके देख लो तीसरा option आ जाएगा है ना जितना यहां से आ है वहीं यहां से आना चाहिए बस लेकिन चलो इसके हम कर लेते हैं देखो बहुत आसान है क्योंकि x square minus का common लेलो यह कितना हो जाएगा y square और यह plus का बन जाएगा 9z square और minus का 6yz है ना यह कितना बन गया x square minus का और यह y square plus का देखो यह 3z का स्कौयर हो जाएगा माइनस का 2 into y into 3z यहनि कि यह बन गया x square minus का y minus 3z का whole square समझ आया ना चलेगा तो यानि कि y minus 3z का whole square बन गया 1a square minus b square बन गया एक bracket में रग दो पलस में इन्हें सभी को हको है ना दूसरे bracket में रग दो माइनस में x minus का y और पलस का 3z कौन सा option सही हो जाएगा c option correct हो जाएगा और जल्दी करना है आपको तो यहाँ पर put कर दो x is equal to 1, y is equal to 1 और z is equal to 1 रख दो, यहाँ पर रखेंगे तो कितना आ जाएगा, इसकी value कितनी आ जाएगी 1, minus 1, minus 9, plus 6, कितना आ जाएगा यह 10 हो जाएगे और यह 7, minus 10, कितना आ जाएगा minus 3, ऐसा option जिसमें x बरावर 1, y बरावर 1 और z बरावर 1 रखने पर minus 3 आ जाएगा वही सही होगा, c वाले में रखेंगे देख लो तो कितना हो जाएगा भाई, यह 1, plus 1, minus 3 और यह 1, minus 1, plus 3 calculate कर लीजे देखो यहां पर minus 1 आ जाएगा और यह दोनों cancel हो जाएगा minus 3, minus 3 minus 3, ना कौन सफन सफन सही हो जाएगा нам correct बोनों equal आ रहे हैं यहां पर यह और यह दोनों equal आ रहे हैं तो इसलिए कौन सफन सही हो जाएगा ठिक है, चलिए गा question number देखेंगे अगला, 112 112 भी आसान है यहां पे अनुपाते बी अनुपाते सी निकालना है देखो यहां पे अनुपाते बी साथ अनुपाते नौ दिया गया है और यह दिया गया है पांच अनुपाते चार जब भी ऐसी सिच्वेशन आएगी तो देखो हमें कैसे निकालना है यह अनुपाते बी अनुपात आएगा और अगर आप इन तीनों का मुल्टिपलाई करते हैं इसका मुल्टिपलाई करते हैं तो सी आ जाएगा समझ गए तो कितना आ जाएगा हाँ तो याद रखेंगे इसे एक बार और बढ़े हां से बता देता हूं समझेगा वैसे आसान होता सभी लोगों को लबगाता है शाथ अनुपाते 9 और क्या है हमारे पास ये है 5 अनुपाते 4 इन दोनों का मुल्टिपलाई करेंगे कितना आएगा 35 फिर क्या करना ये एक आ गया फिर इन दोनों को मुल्टिपलाई करेंगे ये आ जाएगा 45 है ना फिर क्या करना है आपको मुल्टिपलाई क करना इन दोनों को तो यह कितना जाए गए नचोक 36 कितना जाएगा यह यह आ जाएगा भाई 36 ना मुल्टिवलाई करेंगे यानि कि 35 अनुपाते 45 अनुपाते 36 कौन साफ़न से हो जाएगा बी ओप्सन यहां पर करेक्ट हो जाएगा 113 देखें का 113 में कह रहा है 113 जो प्रिभासित है यदि हैना तो देखें ज्यांक पेहमारा एफंट एफ है इसे हम फ्रस्ट पार्ट माल लेते हैं और यह एफ फ्रस्ट पार्ट पर इसे सेकंड पार्ट है सब moment दिये गए है X के है ना हम फर्स्ट पार्ट के लिए पहले काम करेंगे दोखों यहां पर फर्स्ट पार्ट में अच्छा फर्स्ट पार्ट में क्या दिया गया है हमारे पास root cos sin x root cos sin x अब देखें root के अंदर कोई भी संख्या लिखी होती हूँ हमेंसा क्या होती है greater than equal to 0 होती है यानि कि cos sin x क्या होगी greater than equal to 0 होगी है ना for domain for domain are satisfied satisfied for value of x है ना आर जो होगी वो क्या होगी इसका जो domain होगा और होगा कोई भी x की weilu यानि कि आर जो होगी satisfied करेंगी किसी भी R की x की value के लिए है ना यानि कि हमारे पास x है उसका कोई भी real number क्या करेंगी इसे satisfied करेंगी है ना यानि कि इसे domain जो हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, यानि कि पहले वाले जो domain हो गया, वो कितना हो गया, real numbers हो जाएगा, यानि कि R हो जाएगा, शेकेंड वाले को देखेंगे, शेकेंड वाला दिया गया, sine inverse, sine inverse, 1 plus x square, बटा 2x, यह 2 है, z नहीं है, यह क्या है, 2x है, अब देखेंगा, यहाँ पर हमारे पास यह angle होगा, यानि कि 1 minus x square by 2x, और इसका modulus होगा, हमेशा क्या होगा, less than 1 होगा, less than equal to 1 होगा, less than equal to 1 होगा, तो यह कितना हो जाएगा, 1 minus x square, और यह हो जाएगा modulus 2x के, है न, modulus, 2x के हो जाएगा, इधर ले आओ, इधर ले आएगे, तो यह क्या बन जाएगा, यहाँ पर 1 plus है, तो हमने 1 minus कैसे रख दिया, 1 plus है, तो यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, modulus x का square, plus का 1, minus का modulus 2x, 2 को बाहर निकाला जा सकता है, 2, और यह हो जाएगा, modulus x हो जाएगा, less than equal to 0 हो जाएगा, फिर इसके बाद, इसे हम लिख सकते हैं, क्या, modulus x minus 1 का whole square, less than equal to 0, कितना हो जाएगा यह, modulus x हो जाएगा, और यह कितना आजाएगा, modulus x is equal to क्या आजाएगा भाई, यह square आजाएगा, equal to 1 ले लो, तो modulus x कितना आजाएगा यहां से, यहां से आजाएगा, modulus x जो आएगा, वो आजाएगा, क्या, plus minus 1, मॉडुलस x तो 1 आएगा मॉडुलस x कितना आजाएगा 1 आएगा लेकिन जो x आएगा वो क्या आजाएगा plus minus 1 यहाँ पर जो domain निकल के आया d2 domain आया वो कितना आगया 1, minus 1 आगया फिर क्या करना है दोनों का देखो दोनों क्या है plus में है थो हमें क्या करना है अंटरसेक्षण है ना दोनों को क्या करना इंटरसेक्ष निकालना टी टू तो इसके साथ 1 की मिनस 1 के साथ तो निकल के आ जाएगा मिनस 1 कौं आप क्वस्टा से ही हो जाएगा यह और पर इसके से अगलना एक चलेगा आ चोश्य थे अगला iv встр कॉस्टिन नमर 114 देखेंगे जेड़ दिया गया है 5 प्लस 2i बटे 2-5i और दिया माइनस ये दिया गया हमें इसका रियाल पार्ट नेकालना है हमें काम करते हैं इनको पार्ट प्लस 2i बटे 2-5i में क्या किया उपर से हमने i common ले लिया उपर से i common लेंगे जहां पे i होगा जहां पे नहीं होगा डिवाइड में चला जाएगा तो भाई 2 से तो निकल गया चुपचाप रख दिया गया देखें 5 बटे i आएगा 1 by i जो होता माइनस i के बराबर होता तो ये 2 माइनस का 5 i उपर बन गया अच्छा नीचे कुछ नहीं किया चुपचाप रखा वह दोन से i commonly है ना तो यहां 3 आएगा यहां पर क्या आएगा 3 अब देखें यहां पर चार के बटे में आई जाएगा भाग जाएगा यहां आई नहीं तो ऐसे डिवाइड होगा 1 by i minus i के बराबर होता है यह हो जाएगा दोनों cancel out हो जाएगे किसके बराबर हो गया 1 by i आप देख i के बराबर होते हो भी minus की है ना तो यह i हो जाएगा minus i यहां रखेंगे तो plus का i वो बन जाएगा 1 by i minus i के बराबर होता plus का i हो जाएगा है ना कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 3i 3i के मतलब क्या हुआ कि यहां पर सिर्फ imaginary part है है ना तो real part real part of z real part आप जो z होगा real part आप कि देखेंगे कि देखो एक्सुप पंद्रा में करना कुछ नहीं है यहां पर थेटा पर आपर 90 उठाके रख दो साइन एक्स इंटू साइन नब्बे तो वन हो जाएगा यह तो इक्वल टू वाई इंटू देखो यहां पर हो जाएगा 90 प्लस थीटा sin 90 plus theta किसके बराबर होता है sin 90 plus theta cos theta के बराबर होता है है ना कितना हो जाएगा cos theta तो cos 2 pi y 3 equal to यह है z sin 90 plus theta यहाँ पर भी आ जाएगा cos कितना 4 pi y 3 है ना कोई दिक्त नहीं अब देखेगा यहाँ पर है x is equal to y this value निकालियेगा minus का 1 बटा 2 आएगी और इसकी भी value निकालियेगा आप ये भी आएगी minus का 1 बटा 2 अब यहाँ पर proportional value निकाल लीजेए proportional value निकालिये देखेगा यह हो जाएगा x by 1 is equal to y by minus 2 is equal to z by minus 2 proportional value रख दिया x की value 1 रखना है y की value minus 2 रखना है Z की value minus 2 रखना है है ना दोनों की value Y Z minus minus है यहां पर इसकी value निकालना है में रखते हैं मान सारे put करिए पहले मान सारे रखिए है ना मान रखते हैं X की जगह पे 1 1 into Y की जगह पे minus का 2 plus minus का 2 minus का 2 plus Z की जगह पे minus का 2 तो X की जगा पे 1, कितना हो जाएगा? माइनस का 2 हो जाएगा, प्लस का 4 हो जाएगा, माइनस का 2 हो जाएगा, दोनों cancel हो जाएगे, 0 आ जाएगा, कितना आएगा यहाँ पे? C वाला option क्या हो जाएगा? Correct हो जाएगा, ठीक है? चलेगा 116 देखेंगे 116 में इनके वास्तिवी ख़लों की संख्याज होगी वो कितनी होगी 0 होगी 170 पर आएंगे 117 कुस्चिन नमर 117 कह रहा है अब देखो इसमें यह कॉस फाई पाई बाई 3 है लेकिन जो कॉस होता हमारा कहा होता है 0 से पाई के बीच में होता है साइन क्या होता है माइनस पाई बाई 2 से पाई बाई 2 के बीच में होता है तो हम क्या करेंगे पहले इसे कैल्कुलेट करेंगे 0 से पाई के बीच में लाएंगे माइनस माइनस का πाई भाई 3 तो ये कितना बन जाएगा ये बन जाएगा gas 360 माइनस ता cosplay भी होता है तो five भाई थि हो जाएगा इसी तरह से sine five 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 three को करते हैं sine five five three ये कितना हो जाएगा इसे भी हम रख लेंगे तो यह हो जाएगा sine two P-P minus P-Py3 यह हो जाएगा minus Sin P-Py3 minus का Sin P-Py3 हो गया अब यहाँ पे रख लीजे यहाँ पे रख लीजे भई QA every कि इसकी जगह पे आ गया है कि इसकी जगह पे आ गया कितना KOS P-Py3 रख देना है QA-Py3 PLUS यह है Sin Inverse और यह है sin pi by 3 minus का cos से cos अठा दिजे भाई ये pi by 3 हो गया और देखो यहाँ पर sin inverse minus theta minus sin inverse theta के बराबर होता है तो यह minus निकाल देगा यहाँ पर यह हो जाएगा sin inverse sin pi by 3 sin inverse अठा दो यह आजाएगा 5 by 3 minus pi by 3 कितना आजाएगा 0 कौन सा option से हो जाएगा d option यहाँ पर correct हो जाएगा 118 118 में थोड़ा सा तुटी है यहना इस तुटी को पहले सही करेंगे देखेगा यहाँ पर यह 2 नहीं होना चाहिए था यह 2 नहीं होना चाहिए यहाँ पर अब आराम से hello जाएगा अब हमें यहाँ पर निकालना code a कामान देखेगा हल करेंगे इसे ठीक है हल करना सुरू करते हैं देखेगा यहाँ पर 2 कोश ए रखा हुआ है 2 कोश A 2 कोश A 2 कोश A कोश का value रख दो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा B square plus C square minus A square बटे में कितना 2 B C into A हो जाएगा प्लस यह दिया गया है कोश B कोश B की जगह पर भी रख दीजिए कितना हो जाएगा A square होता है plus C square यह angle minus में चला जाएगा जो angle होता वही side minus में जाती है यह हो जाएगा 2 A C B वहाँ पहले से है plus यह हो जाएगा 2 into cos C A square plus का B square minus का C square divided by 2 A B और यह C is equal to यहाँ पर कितना आजाएगा A square plus B square बटे A, B, C अब देखे cancel कर लेते हैं जो कट रहा होगा उसे काट देते हैं जो बच रहा होगा उसे बचा लेंगे 2 से 2 काट देंगे कट जाएगा A, B, C नीचे बच गया कोई बात नहीं यहाँ पर कुछ नहीं कट रहा और यह 2 से 2 काट दो ना काटते तो अच्छा था लेकिन कोई बात नहीं काट लो अब एक काम यह करेंगे यहाँ पर हम लोग LCM लेंगे 2 A, B, C 2 A, B, C लेंगे LCM लशक लीजिए 2 A, B, C यह कितना हो जाएगा भई अब यहाँ पर multiply हो जाएगा यह 2 B square plus 2 C square माइनश का 2 A square ना 2 A square प्लस यहाँ तो कुछ होगा नहीं A square plus का C square माइनस का B square और यहाँ पर भी multiply होगा plus 2 A square 2 A square और प्लस का 2 B square माइनस का 2 C square is equal to आ जाएगा A square प्लस B square बटा में 2 बटे में कितना ABC है इस ABC से यह ABC कड़ गई अब कितना आ गया अब यहां पर देख लो कुछ cancel हो रहा होगा जो cancel हो रहा होगा उसे काट दो 2C square minus के हैं 2C square plus के हैं cancel हो जाएंगे 2A square 2A square कड़ जाएंगे यह B square minus के हैं और यहां पर B square चलो और आगे देखते हैं यहां पर 2B square और देखो B square में घट जाएंगे एक तो 1B square हमारे पास बच जाएगा B square एक बच गया यहां पर 2B square यह थे और minus का B square यह है तो कितने हो जाएंगे और 2B square यह है 4B square में 1B square घट जाएंगे तो कितना बचेगा 3B square बच जाएंगे प्लस यहाँ पे कितना है यहाँ पे दिया गया है A square A square plus का C square और तो कुछ बचा नहीं E is equal to यहाँ पे दिया गया है यह 2 से multiply होगा 2A square 2B square आप क्या करेंगे हमें यहाँ घटा देंगे तो एक ही B square बचेगा B square एक बचेगा यहाँ पे प्लस यहाँ पे क्या बचा हमारे पास 1B square बच जाएगा 2B square को 3B square घटा होगा 1B square बचेगा अब यहाँ पे हम A square को अगर घटा देंगे एक तो हमारे पास उधर बच जाएगा एक 2A square है ना यहां पर घटालो इससे 2B square हो जाएगा तो यह B square plus यहां पर बचेगा C square is equal to A square है ना अब देखो दो भुजाओं के वर्गों का योग तिसरी भुजा के वर्ग के बराबर है मतलब कि यह करण होगा यानि कि जो A का मान होगा वो क्या होगा A का मान जो होगा भुजा A जो है हमारी है ना उसका मान क्या होगा 90 अंस होगा क्या होगा 90 अंस होगा यहां पर है ना यही तो होता है हमारे पास समकोड दरभुज में ठीक है चले question number x19 x19 में हम sign rule apply करेंगे कितना हो जाएगा यह होता है sign A but A is equal to sign B but B value put करेंगे value रखेंगे तो कितना आ जाएगा sign A का मान हो जाएगा दिया गया है 3 बटा 4 बटा A का मान 5 है बराबर sign B नहीं पता B का मान लेकिन 7 दिया गया है अब देखो यहां पर 3 बटा 4 था 5 था है ना multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा 3 बटा 20 3 बटा 20 is equal to sign B बटा 7 7 को भी धर बेज़ दो तो कुल मिला के sign B बराबर आ जाएगा 21 बटा 20 और जो क्या होगा greater than 1 होगा और sign का कभी भी मान जो होता एक से बड़ा नहीं होता maximum value ही sign की कितनी होती है 1 तक होती है इस condition में कोई भी त्रभुष संभव नहीं होगा है ना sign क्या होगा sign जो होता हमारे पास minus 1 से प्रस वन के बीच में होता है लेकिन यहाँ पर क्या होगा यह क्या कहरा greater than 1 है एक से बड़ा एक से बड़ा तो कभी नहीं हो सकता है कि बराबर तो हो सकता है लेकिन एक से बड़ा कभी नहीं हो सकता है तो इसका मतलब क्या होगा कि कोई भी त्रभुष नहीं होगा चलेगा यहाँ पे proportional value लग देनी है बस A की जगह पे 3, B की जगह पे 4, C की जगह पे 7 रखो यह हो जाएगा 3 plus 4 plus 7 बटे कितना है? 7 कितना हो जाएगा? 7 दुनी 14 बटा 7 2 दुनी 14, 2 कितना आ गया? 2 आ गया कौन सा अफ़न सही हो गया? B option correct हो गया यह दिया गया है यहाँ पे हमारे पास कह रहा है कि प्रोडांकों के शमूँ में A star B is equal to A plus B plus 1 तो कह रहा है माइनस 2 का योज़ प्रतिलोम क्या होगा? इसे करना है हमें देखेगा यहाँ पे given here, यहाँ पे दिया गया है हमें क्या दिया गया है? A star B is equal to दिया गया है A plus B plus 1 है ना? इसके बाद देखो identity के लिए क्या करेंगे? A star identity ढूढ़ते हैं यहाँ पे is equal to कितना हो जाएगा? B की जगा पे इसे रख देंगे A plus E plus 1 is equal to किसके हो जाएगा? A के हो जाएगा? A से A कट जाएगी तो E पराबर कितना हो जाएगा? Minus 1 identity कितनी आ जाएगी यहाँ पे? Minus का WN आ जाएगी अब हमें क्या निकालना है? now हमें निकालना किया? minus 2 का हैना? तो minus 2 star B is equal to E हैना? यह कितना हो जाएगा? यह minus का 2 हो जाएगा plus का B हो जाएगा plus का 1 हो जाएगा is equal to किसके होगा e के यानि की minus के 1 के है ना फिर कितना हो जाएगा ये minus का 2 ये कटेगा ये minus का 1 plus का b is equal to minus 1 तो b is equal to कितना आ जाएगा 0 आ जाएगा कितना हो जाएगा ये 0 हो जाएगा ठीक चलेगा next question देखेंगे question number 122 222 222 में क्खे रहा है कि यदी समूम हो है ना, भी बिलांग करें ह से और A और P, इन्वर्स क्या हो भी बिलांग करें से तो क्या होगा इसका एक उप्समूम होगा इसका एक उपसमून होगा लेक्स कोशन देखे एक सुटेश देखेंगे किरा इन अ ग्रूप नंबर आप इंप्रॉपर सब ग्रूप इज किरा कि किसी ग्रूप में नंबर आप इंप्रॉपर सब ग्रूप कितना होता है है ना देखें हम बात करते हैं improper subgroup या improper subgroup या इसे ही बोलते है trivial subgroup trivial subgroup होता क्या है ये समझना है दिखिए कोई भी subgroup जो होगा है अब प्रतेव group का जिसको order क्या है एक से ज़्यादा हो उसके दो subgroup होते है पहला क्या होता है वो group स्वयम होता है itself सोयाम होता है और दूसरा का उन होता है दूसरा उस group की identity है ना उस group की identity तो प्रते group जिसका order एक से ज़ादा होगा उसके दो सब गुरूप होते हैं एक क्या होता है जी यानिक itself नहीं को सोयाम होता है और क्या होता है identity तो इन दोनों को ही बोलते हैं improper subgroup, इनको क्या बोलते हैं, improper, improper subgroup, है ना, और इसके अलावा, इनके अलावा, यानि कि G और identity के अलावा, जितने भी होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग, जितने subgroup होते हैं, उन्हें proper subgroup के नाम से जानते हैं, तुमसे यहाँ पे पूछा नंबर आफ इंप्रॉपर सब ग्रूप तो कितनी होगी 2 हो जाएगी नंबर आफ इंप्रॉपर सब ग्रूप कितनी हो जाएगी 2 आगे बढ़ेंगे 124 किरा how many number of generators in a finite cyclic group of order 28 order 28 कह रहा है order 28 finite cyclic group of order 28 हमें इसमें बताने number of generator तो number of generator के लिए क्या करते हैं और 2 और गुड़े 7 है ना तो number आप generator निकालने के लिए क्या करते हैं पहले तो इसको चुप चाप रख लिया जाए 28 अच्छा पहला factor लिया जाए इंटो में 1 by 2 पहला prime factorization रख दिया फिर दूसरा क्या है 1 minus 1 बटे 7 बस calculate कर लिया जाए 28 गुड़े 1 बटे 2 6 बटे 7 7 दूसरा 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 कर जाएगा 2 गुड़े 6 6 दूसरा दूसरा कितने हो जाएंगे भी या 12 जनरेटर हो जाएंगे यहांपे है ना तो 124 में C वाला option करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्या कि किसी समुच्चे A में R सम्मंद इस प्रकार है करा R बराबर R inverse गिवन है R बराबर R inverse 2011 में आया था इसके बाद GIC प्रवक्ता 2015 में भी यह question आया था वहल कफ़ important question है आता रहता है चलिएगा R का मतलब यह हो गया कि relation है तो A,B belong करेगा किसमे R में A,B belong करेगा किसमे R में है और B,A चुकि और inverse है R बराबर R inverse है तो यह भी क्या होगा R inverse का मतलब क्या होगा कि B belong से होगा कहने का मतलब यह है कि A relation B and B relation A दोनो यहाँ पे है A relation B, B relation A और कब होता है, symmetric वाली condition में कब होता है A relation B और B relation A होता है तो क्या होता है, symmetric होता है तो 125 में कौन साफ़फन से हो जाएगा B Thank you जै हिंद वन दे मात्रम